Hello students, welcome to the official YouTube channel of Origin Coaching. स्वागत है आप सभी का आज के लाइव क्लास में। और आज हम पढ़ेंगे Class 11 Physics Hindi medium. हमने इससे पहले फिजिकल वर्ल्ड, भौतिक जगत, इसके ठीक पहले वाले क्लास में आपसे डिस्कस किया, जिसमें कंप्लीटली हमने Physics का इंट्रोडक्शन, Physics क्या है, Physics में क्या पढ़ा जाता है, ये Physics का बेसिक कॉन्सेप्ट हमने कंप्लीट आपको क्लियर किया। That means Physics का इंट्रोडक्शन दिया। आज एक्चुअल में हमारा Physics का फर्स्ट चैप्टर है, आप कह सकते हैं, वो तो इंट्रोडक्शन चैप्टर था, और वो है मात्रक एवं मापन, units and measurement. एक्चुअल में यहाँ से Physics का हमारा सिस्टमेटिक स्टडी स्टार्ट होता है और यह चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं आपको बता दूं पढ़ाने से पहले कि यह Physics का कंप्लीट बेस है, क्योंकि जब तक आपको फिजिकल क्वांटिटीज़ के मात्रक नहीं पता रहेंगे, आपको उसका Measurement पता नहीं रहेगा, तो उसको पढ़ने का कोई मतलब ही नहीं होता है। और NEET आईआईटी जैसे एग्जाम में भी इस चैप्टर से 100% क्वेश्चन आता है, कम से कम दो क्वेश्चन इससे पूछे जाते हैं। मैं लास्ट में या बीच-बीच में आपसे डिस्कस करते रहूँगा कि कॉम्पिटिटिव में क्वेश्चन कैसे आते हैं। तो स्वागत है आप सभी का। Good evening, good evening, good evening to all of you, good evening. तो अब धीरे-धीरे आपका टेंथ क्लास के बाद Physics का बेस तैयार होता जाएगा। बहुत रिलैक्स आपको स्टडी करना है, कोई हड़बड़ी में आपको पढ़ाई नहीं करना है कि बहुत सारा चीज़ एक दिन में पढ़ लिए फटाफट फटाफट। एक्चुअल में Class 11th complete knowledge oriented होना चाहिए। एक बार ट्वेल्थ क्लास में बोर्ड एग्जाम का थोड़ा प्रेशर रहता है, इलेवेंथ क्लास में तो आप जितना एक्सपांड होकर पढ़ाई कर लो उतना ही आपके फ्यूचर के लिए अच्छा है, खासकर कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए अच्छा है। तो बहुत डेप्थ में, बहुत सूक्ष्मता से हर चीज़ों पर हम डिस्कस करते हुए चलेंगे, आपको पूरे पेशेंस के साथ, आपको पूरा पेशेंस के साथ हर चीज़ को ध्यान से समझना है और Physics पर इंटरेस्ट क्रिएट करना है। सबसे बड़ा मैटर यह है कि हमको Physics पर एक इंटरेस्ट डेवलप करना है ताकि हमको आगे वो मज़ा आए पढ़ने में। चलिए तो हम डिस्कस करें आप आज के अपने टॉपिक पर। Units and Measurement का बेसिक कॉन्सेप्ट, बेसिक फंडामेंटल ये है कि देखो, मैं आपको सीधा एक लाइन में आपको ये बता दूं, Physics सिर्फ उन्हीं चीज़ों का अध्ययन करता है जिनका मापन संभव है। यदि किसी चीज़ का मापन संभव नहीं है तो वह Physics के स्टडी का मैटर नहीं हो सकता। मतलब Physics बोलता है how much, कितना। यदि आप यह नहीं बता सकते कि इसकी क्वांटिटी कितनी है, उसको आप माप नहीं सकते, उसके बारे में कोई सिस्टमेटिक स्टडी नहीं कर सकते, तो अब Physics का मैटर होता ही नहीं। इसीलिए हम यहाँ पर यह कह सकते हैं कि Physics को पढ़ने से पहले सबसे पहले हमको यही समझना होता है कि वास्तव में हमको मापन से कैसे उसको समझना है, ठीक है। तो यूनिट एंड Measurement में सबसे पहले तो मैं आपसे यही डिस्कस करूं कि भौतिक राशियां क्या है, जिन राशियों का मापन यथार्थपूर्वक किया जा सके उन्हें भौतिक राशियां कहते हैं। फिजिकल क्वांटिटीज क्या है? फिजिकल क्वांटिटीज का ही मतलब है कि जिनको क्या है यथार्थता पूर्वक मापा जा सके, मतलब जिनका परफेक्ट क्या किया जा सके, Measurement किया जा सके। अब आप देखो फिजिकल क्वांटिटीज, फिजिकल क्वांटिटीज का क्या शर्त है कि उनको मापा जा सके। मान लो मैं आपको बोलूं कि मैं बहुत दुखी हूं, मैं बहुत खुश हूं, मुझे बहुत भूख लग रही है, मुझे बहुत नींद आ रही है, इनको Physics में नहीं पढ़ा जा सकता। क्यों? क्योंकि मैं बोलूं कि मैं बहुत खुश हूं तो कोई बोलेगा how much sir, आप कितना खुश हैं, तो मैं कितना अमाउंट बताऊंगा उसका, उसकी कितनी क्वांटिटी बताऊंगा। पॉसिबल है क्या? नहीं पॉसिबल है। That means physics सीधा कहता है कि भाई मैं सिर्फ उन्हीं चीज़ों को स्टडी करूंगा जिनका मापन संभव है, जिनका Measurement किया जा सके। तो आप सीधी सी बात है, आप समझ सकते हैं कि विदाउट, uh, Measurement हम इमेजिन नहीं कर सकते Physics का स्टडी। तो यहाँ पर देखो, जिन राशियों का मापन यथार्थपूर्वक किया जा सके उन्हें हम भौतिक राशियां कहते हैं। अब भौतिक राशियों में क्या क्या होगा, आपको तो बहुत सारे एग्जाम्पल ऐसे ही पता होंगे। भौतिक राशि में क्या है, बल है, दूरी है, विस्थापन है, कितना नाम लें जो अभी आप पढ़ने वाले हो, त्वरण है, एंड सो ऑन। ये सब क्या है, भौतिक राशियां हैं, क्योंकि हम इनको माप सकते हैं, इनका हम Measurement कर सकते हैं, इसलिए क्या है ये फिजिकल क्वांटिटीज है। अब यहां पर हम देखें कि मापन के मात्रक, थोड़ा सा मैं आपको डिस्कस करूं, थोड़ा सा मैं आपको यहां पर डिस्कस करूं कि हमको Measurement का जरूरत क्यों पड़ा। थोड़ा सा मैं हिस्ट्री पर जाके डिस्कस कर रहा हूं उसका। हमको Measurement का जरूरत क्यों पड़ा, नीड क्यों है, नीड फॉर Measurement। तो आप सोचो कि जब हमको, जैसे मैं आपसे बात करूं कि जब हम आदि मानव युग में थे तो उस टाइम में क्या था कि साइंस ने डेवलपमेंट नहीं किया था, तो हम चीज़ों के बारे में वैज्ञानिक तरीके से नहीं जानते थे। लेकिन जैसे जैसे क्या हुआ, जैसे जैसे सभ्यता ने विकास, जैसे जैसे सभ्यता डेवलप हुआ, जैसे जैसे क्या हुआ, हमने डेवलपमेंट किया, साइंटिफिक डेवलपमेंट हमारे लाइफ में आया, तो चीज़ों को Measurement करने का हमको ज़रूरत पड़ा कि भाई मान लो अपने को किसी लैंड को Measurement करना है, ज़मीन को अपने को मापना है, किसी फूड क्वांटिटी, किसी के खाने के सामग्री को मापना है, क्लाथ को मापना है, टाइम का Measurement स्टार्ट हुआ। तो धीरे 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 क्या हुआ, चीज़ों के मात्रा को बताने के लिए Measurement का ज़रूरत पड़ा। और जब Measurement का ज़रूरत पड़ा, मापन का जब हमको ज़रूरत पड़ा, तो मापन के मात्रक जो डेवलप किए गए वो क्या-क्या किए गए।
तो इसके लिए सबसे पहले मूल मात्रक डेवलप किया गया। मूल मात्रक क्या है ये, और उसके बाद फिर मैं एक एक करके आपको समझाते जा रहा हूं। उसके बाद फिर व्युत्पन्न मात्रक किया गया और उसके बाद फिर पूरक मात्रक आया। ये तीन मात्रक, और मैं वन बाय वन आपको इसको एक्सप्लेन करते जाऊंगा। देखिए इसके बाद हम मात्रकों की पद्धति देखेंगे, फिर डायमेंशन फार्मूला। ठीक है, तो मापन के जो प्रकार है, मूल मात्रक, मूल मात्रक क्या हुए कि ऐसी भौतिक राशियां जो किसी दूसरे पर आश्रित नहीं होती, ऐसी भौतिक राशियां जो किसी और भौतिक राशि पर आश्रित नहीं होती, उनको हम क्या कहते हैं, मूल मात्रक कहते हैं। कहने का मतलब वो किसी पर डिपेंड नहीं करते, उनको हम क्या कहते हैं, मूल मात्रक कहते हैं। तो मूल मात्रकों में सबसे पहले सात मूल मात्रक बनाए। वैसे तो बेसिकली स्टार्टिंग में तीन मूल मात्रक ही आए, लंबाई, द्रव्यमान और समय। यहाँ पर आप चार्ट में देख रहे हो कि सबसे पहले जो मूल मात्रक हम स्टडी करते हैं वो क्या है, लंबाई। और लंबाई का मात्रक मीटर लिया गया। अभी मैं मात्रकों की पद्धति पर और आपसे डिस्कस करूंगा। इसके बाद द्रव्यमान लिया गया, फिर समय लिया गया। तो तीन ये मूल मात्रक सबसे पहले स्टार्टिंग में आया, क्योंकि हमको लंबाई मेजरमेंट करने की जरूरत पड़ता था। अभी मैंने आपको बोला कि मान लो हमको कहीं पर ज़मीन मापना है कि इतना ज़मीन मेरा है तो लेंथ का ज़रूरत पड़ा, या कई चीज़ों को मापने के लिए ज़रूरत पड़ा। तो सबसे पहले जो मूल मात्रक आए, मूल मात्रक का मतलब मैंने क्या बताया, फंडामेंटल Units. तो फंडामेंटल Units का मतलब होता है जो किसी और पर डिपेंड नहीं होते, उनको हम क्या कहते हैं, मूल मात्रक कहते हैं। तो सात मूल मात्रक हैं अपने पास आज के डेट में, और इसके बाद हमको और मात्रकों की जरूरत नहीं पड़ी, केवल हम ये सात मात्रक की सहायता से बाकी सब मात्रकों को हमने उत्पन्न कर लिया, इसलिए उनको व्युत्पन्न कहा जाता है। तो साल सात जो मूल मात्रक है उनमें कौन कौन से है, लंबाई है, द्रव्यमान है, समय है, ताप है, विद्युत धारा है, ज्योति तीव्रता है, पदार्थ की मात्रा। इसको आपको याद करना है कि सात मूल मात्रक होते हैं। और मैंने इसकी क्या प्रॉपर्टी बताई कि इनको मेजरमेंट करने के लिए किसी और की आवश्यकता नहीं होती, ये सेल्फ डिपेंड होते हैं, अपने पर निर्भर होते हैं, इसलिए इनको मूल मात्रक कहा जाता है। क्लियर? अब यहां पर देखो, लंबाई का मात्रक मीटर है, द्रव्यमान का मात्रक किलोग्राम है, समय का मात्रक सेकंड लिया गया, विद्युत धारा का मात्रक, ताप का मात्रक केल्विन लिया गया, विद्युत धारा का मात्रक एम्पियर लिया गया, ज्योति तीव्रता का मात्रक कैंडेला लिया गया और पदार्थ की मात्रा का मोल लिया गया। और ये इसके संकेत हैं, मीटर को एम से, किलोग्राम को केजी से, सेकंड को एस से, ताप को के से, एम्पियर को ए से, कैंडेला को सी डी से और मोल को एम ओ एल से रिप्रेजेंट किया गया। ये है इसका संकेत। तो सबसे पहले आपको ये चार्ट लर्न रहना चाहिए कि सात मूल मात्रक होते हैं और इनके ये नाम हैं और ये इनके संकेत हैं। ओके, आपको नोट्स प्रोवाइड कराया जाएगा हमारे एप्लीकेशन पर, लेकिन आप साथ में स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है, ऐप पर मिलेगा, कुछ दिन बाद आपको ऐप पर नोट्स मिलेगा और उसके साथ साथ आप नोट्स साथ में बनाते चलो तो ज़्यादा बेटर है। ठीक है, तो इस प्रकार से मापन के जो मात्रक हैं वो सबसे पहले मूल मात्रक। अब हम देखते हैं यहाँ पर व्युत्पन्न मात्रक, डिराइव्ड यूनिट। नाम से स्पष्ट है, व्युत्पन्न मतलब जो दूसरे से उत्पन्न होता है। डिराइव्ड का मतलब होता है जो दूसरे से डिराइव होता है, दूसरे पर आश्रित होता है, वो क्या कहा जाता है, व्युत्पन्न मात्रक। देखिए कितना आश्चर्यजनक बात है Physics में कि आज के डेट में हमारे पास हजारों फिजिकल क्वांटिटीज हैं, लेकिन केवल सात ही, केवल सात ही मूल मात्रक हैं और बाकी जितने भी आप सुनते हैं नाम वो सब इन्हीं सातों से ही बने हैं। बहुत आश्चर्य की बात है, केवल ये सात पर ही आधारित है। देखो इनका रिलेशन कैसा है। देखो अभी आपको कंप्लीट Physics पढ़ना है तो चीजों को आप उस हिसाब से समझते जाओ। मैं क्या बता रहा हूं आपको, जितनी फिजिकल क्वांटिटीज पढ़ेंगे कहीं ना कहीं से वो इन्हीं सातों से रिलेटेड होते हैं। इतना आश्चर्यजनक बात है। कुछ भी पढ़ो, एनीवन, ये सात छोड़ के आप कुछ भी पढ़ोगे वो इन्हीं सात से ही उत्पन्न होंगे, किसी न किसी प्रकार से सातों से रिलेटेड होंगे। तो वो क्या कहलाता है, व्युत्पन्न मात्रक। जैसे उदाहरण के लिए हम देखें, कुछ छोटे छोटे एग्जाम्पल हम देखते हैं। मान लो हमको वेग का, हमको वेग का मात्रक निकालना है, तो वेग का मात्रक निकालने के लिए सबसे पहले हम देखेंगे कि वेग का फार्मूला क्या होता है। तो वेग का फार्मूला क्या होता है, विस्थापन बटे समय। वेग का मात्रक होता है विस्थापन बटे समय, ये होता है। अब देखो विस्थापन मतलब क्या हो गया, लंबाई। विस्थापन लंबाई हो गया, और लंबाई को हम क्या कहेंगे, मीटर कहेंगे। तो ये मीटर हो गया और अपान में समय मतलब ये सेकंड हो गया। That means इसको मीटर सेकंड इनवर्स कहा जा सकता है। तो देखो वेग का अपना कोई मात्रक नहीं था, वो आश्रित है। किस पर आश्रित है, विस्थापन और समय पर, मतलब लंबाई और समय पर। इसलिए क्या हो गया, ये व्युत्पन्न मात्रक हो गया। ठीक है, बहुत जीरो लेवल से बहुत डेप्थ में डिस्कस कर रहा हूं, बात को ध्यान से सुनते जाना, उसके बाद आपको आगे कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगा। जनरली हम छोटी छोटी चीज़ों पर डिस्कस नहीं करते, इसलिए आगे वो बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट करता है। तो एक बार मैं रिपीट करता हूँ, ध्यान से सुनो। मूल मात्रक फंडामेंटल यूनिट का मतलब होता है ऐसे मात्रक जो किसी और पर निर्भर नहीं करते, स्वयं पर बस निर्भर करते हैं, वो क्या कहलाते हैं, मूल मात्रक कहलाते हैं। इसके बाद हमने देखा डिराइव्ड यूनिट, व्युत्पन्न मात्रक, ऐसे मात्रक जो मूल मात्रक पर निर्भर करते हैं वो व्युत्पन्न मात्रक कहलाते हैं। इनकी कोई निश्चित संख्या नहीं है। Physics में जितने भी हैं ये सातों को छोड़ के और दो आगे मैं पूरक मात्रक पर बात करूंगा, इनको छोड़ के सब के सब क्या कहलाते हैं, व्युत्पन्न मात्रक कहलाते हैं। कुछ और एग्जाम्पल हम देख लें चाहें तो, मान लो हम यहाँ पर एग्जाम्पल देखना चाहते हैं, कुछ भी अपन निकाल लेते हैं, त्वरण का निकालते हैं। मान लो अपन त्वरण का निकालते हैं तो त्वरण बराबर क्या होता है, वेग परिवर्तन बटे समय या वेग बटे समय ये होता है। और वेग तो स्वयं देखो, वेग तो स्वयं इससे निकला है, मतलब ये निकला है किससे, मीटर सेकंड इनवर्स, जो कि मूल मात्रक है, मीटर सेकंड दोनों मूल मात्रक है, और बटे हम समय का भाग देंगे तो और समय ये जाके ऊपर हो जाएगा m into S to the power minus two, तो मीटर सेकंड इनवर्स स्क्वायर या मीटर पर सेकंड स्क्वायर ये भी हो गया व्युत्पन्न मात्रक। ठीक है, आगे चल के हम इनको और डिटेल में पढ़ते जाएंगे। अभी तो वो शुरुआत में दो दो चार चार एग्जाम्पल हम आपको बता रहे हैं, बाद में तो हमको इसको पूरा डिटेल में पढ़ना ही है। क्लियर यहाँ तक? तो ये हो गया मूल मात्रक और व्युत्पन्न मात्रक। अब तीसरा मात्रक जो हमको पढ़ना है वो है पूरक मात्रक, सप्लीमेंट्री यूनिट। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। जनरली कई बार स्टूडेंट समझ नहीं पाते हैं कि ये पूरक मात्रक क्या होता है या इनको पूरक मात्रक क्यों कहा जाता है। ऐसा क्या वजह है कि इनको ना तो मूल मात्रक में रखा गया ना तो व्युत्पन्न मात्रक में रखा गया। भाई मैंने जैसे बार बार डिस्कस किया कि मूल मात्रक होते हैं और व्युत्पन्न मात्रक, मूल मात्रक जो दूसरे पर निर्भर नहीं करते और व्युत्पन्न मात्रक जो दूसरे पर या मूल मात्रक पर निर्भर करते हैं। तो पूरक क्या हुए, सप्लीमेंट्री क्या हुए? तो सप्लीमेंट्री का हमेशा से आप सेंस समझते होगे, सेंस की सप्लीमेंट्री में लटका हुआ। जैसे कोई स्टूडेंट किसी क्लास में सप्लीमेंट्री आ जाता है तो ना तो पास है ना तो फेल है, वो बीच के कंडीशन में है। एग्जैक्टली यहाँ पर जो सप्लीमेंट्री यूनिट है वो ना तो पूर्णतः मूल मात्रक है और ना तो पूर्णतः वो व्युत्पन्न मात्रक है। तो अपनी किस क्वालिटी के कारण ये पूरक मात्रक है उसको थोड़ा ध्यान समझना। नाम तो हर कोई जानता है बट रीजन बहुत लोग को पता नहीं रहता कि भाई इनको सप्लीमेंट्री यूनिट क्यों कहा गया। चलिए पहले तो हम इनका नाम सुन लें, उसके बाद फिर इस पर हम डिस्कस करेंगे। तो ये दो हैं पूरक मात्रक, दो हैं। एक है प्लेन एंगल जिसको बोलते हैं समतल कोण, इंग्लिश में बोलते हैं प्लेन एंगल, और दूसरा है घन कोण जिसको बोलते हैं solid angle. Plane angle and solid angle, ये दो पूरक मात्रक हैं। तो अब यहां पर हम देखें कि क्यों हम इन दोनों को पूरक मात्रक कहते हैं। कोण का मतलब होता है, देखो किसी भी समतल कोण का मतलब होता है दो रेखाओं के बीच का झुकाव, या दो रेखाओं के बीच का जो कोण है वही कोण कहलाता है। मतलब सीधा कहें एक लाइन का दूसरे लाइन के साथ में इंक्लिनेशन, उसका झुकाव ही क्या कहलाता है, ये एंगल, समतल एंगल कहलाता है। जैसे आपको पता है, एक मैं छोटा सा फिगर बना के आपको समझा दूं कि ये एक लाइन है, ये एक लाइन है और ये क्या है, ये दूसरी लाइन है, और इसका जो झुकाव है एक लाइन का दूसरे लाइन के साथ में जो झुकाव है थीटा, यही क्या है यहाँ पर कोण है, ये आपको मालूम है। ठीक है, तो इस प्रकार से ये कोण कहलाता है। अब कोण का फार्मूला भी हम सबको पता है, कोण बराबर होता है चाप बटे त्रिज्या। कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या, ये होता है कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या। अब यहां पर आप देखो, चाप मतलब क्या होता है, ये चाप होता है, जो कि वास्तव में चाप भी क्या है, लंबाई है, और ये क्या है, इसकी त्रिज्या है। तो चाप भी लंबाई है और त्रिज्या भी लंबाई है। तो चाप का यदि मैं मात्रक लिखूं तो चाप का मात्रक क्या लिखूंगा, मीटर। त्रिज्या भी लंबाई है तो त्रिज्या का भी मात्रक क्या लिखूं, मीटर। अब मीटर मीटर कैंसिल आउट हो जाएंगे तो यूनिट ही खत्म। मतलब इसका मतलब यह हुआ कि कोण का कोई मात्रक नहीं होना चाहिए। कॉन्सेप्ट तो यही कहता है ना भाई, बेसिक कॉन्सेप्ट यही कहता है कि कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या होता है, और यदि दोनों को हम मीटर अपान मीटर कर दें तो यहाँ पर क्या होगा, उसमें कोई मात्रक उसका नहीं होना चाहिए। अब मात्रक नहीं होने के कारण इसको मात्रकहीन राशि होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है। आपको मालूम है कि इसका मात्रक होता है, यह गलत है। इसका मात्रक क्या होता है, रेडियन। कोण का मात्रक रेडियन होता है। तो यहां पर कोण को मापा, कोण को मापना तो पड़ेगा, कोण को मापे बिना तो संभव है नहीं, और कोण का कोई मात्रक हो नहीं रहा है तो फिर कैसे मापा जाता है उसको। तो वैज्ञानिकों ने कोण का जो मात्रक है वो रेडियन रखा, जबकि कॉन्सेप्ट के हिसाब से मीटर आप अपान मीटर को मात्रकहीन होना चाहिए, इसलिए इसको पूरक मात्रक कहा जाता है। That means इसका जो मान है चाप बटे त्रिज्या, वो कहता है कि मात्रक इसका नहीं होना चाहिए, लेकिन फिर भी इसका मात्रक होता है, या इसका फिर भी मात्रक माना गया, इसलिए इसको क्या बोला गया, पूरक मात्रक। अब आपको समझ में आ गया होगा कि पूरक मात्रक का मतलब होता है कि ऐसी भौतिक राशि जो वास्तव में मात्रकहीन हो जाता है, सूत्र के हिसाब से मात्रकहीन होता है, लेकिन उसका मात्रक होता है, मात्रक माना गया है उसको, उसको हम पूरक मात्रक कहते हैं। और ऐसा सिर्फ दो हैं, कोण है और घन कोण है। अब यहाँ पर थोड़ा हम घन कोण के बारे में पढ़ लें कि भाई सॉलिड एंगल क्या होता है। ये तो कोण आपको पता है, तो सॉलिड एंगल थोड़ा सा मैं यहाँ पर डिटेल में बता रहा हूँ, क्योंकि सॉलिड एंगल को ध्यान रखना, ये आपको ट्वेल्थ क्लास में बहुत यूज होगा। ट्वेल्थ क्लास में जब आप पढ़ोगे गास का प्रमेय, देखो मेरा एक हैबिट है कि जनरली जब मैं इलेवेंथ क्लास पढ़ाते रहता हूँ तो जिस कॉन्सेप्ट का ट्वेल्थ में यूज़ होगा उसको मैं बराबर बताते रहता हूँ, ताकि स्टूडेंट समय से पहले अलर्ट रहे और उसको पता रहे कि हमको फ्यूचर में इसका कैसे यूज़ करना है। ये सब चीज़ आप जानते रहोगे तो थोड़ा आपके अंदर एक अलर्टनेस आता है कि भाई इसको मेरे को अभी से ध्यान रखना है, ट्वेल्थ में इसका यूज़ होगा। ठीक है, तो ये सॉलिड एंगल का आपका बारहवीं क्लास में यूज़ होगा और टॉपिक का नाम है गास का थ्योरम।
गास के प्रमेय में इसको आप यूज करोगे, इसलिए आप अभी से इसको समझ लिए रहो। तो सॉलिड एंगल होता क्या है, देखो सॉलिड एंगल समझने के लिए मैं एक आपको छोटा सा एग्जांपल बता रहा हूं। आपने कभी ध्यान दिया होगा या आपने ध्यान क्या दिया होगा, ऐसा किया ही होगा। आप जब बाजार में तरबूज खरीदने जाते हो, ये मेरा सबसे बेहतर एग्जाम्पल है जिसको स्टूडेंट बहुत अच्छे समझता है। बाजार में आप तरबूज तो खरीदे होगे कभी, जब आप तरबूज खरीदते हो तो तरबूज वाले से बोलते हो कि भाई तरबूज अच्छा है, ठीक है, पका है, अच्छा है। तो अब कौन जाने तरबूज के अंदर क्या है, तो क्या करता है वो एक छोटा सा टुकड़ा निकाल के आपको देता है, लगभग इस तरह का। ये सिंबॉलिक फिगर मैं बना रहा हूं और ऐसा एक छोटा सा टुकड़ा आपको वो निकाल के देता है। यदि इसको मैं मैग्नीफाइंग करूं, बड़ा करूं, तो इस तरह से वो टुकड़ा होता है, ऐसा वो टुकड़ा होता है। इस तरह से थ्री डायमेंशन होता है। अब याद करो आप, मैं आपको कल का क्लास आपने मेरा ध्यान से सुना होगा, समझा होगा, तो मैं एक बात आपको बोला था, याद होगा कि physics इमेजिनेशन पर बेस्ड सब्जेक्ट है। स्टूडेंट किसी एग्जाम्पल को जितना अच्छा इमेजिन कर लेता है या टीचर के एग्जाम्पल को जितना अच्छा वो कोरिलेट कर लेता है, उतना ही अच्छा वो physics को समझ पाता है। तो आपके ध्यान में अब आ गया होगा कि मैं, हाँ बिल्कुल टाका कहते हैं, ठीक है, किड्स कोचिंग सेंटर, इसको टाका बोलते हैं। अच्छा, टाका मार के दो बोलते हैं कैसा पका है तरबूज। <laughs> ठीक, तो उस टुकड़े को आप याद करो, पिरामिडिकल शेप का होता है वो। तो यहाँ पर मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ, देखो कि इस कॉर्नर पर, इस कॉर्नर पर, इस कोने पर जो एंगल बनता है, यहाँ पर जो एंगल बन रहा है, यही क्या कहलाता है, सॉलिड एंगल कहलाता है, घन कोण कहलाता है। मतलब एक्चुअल में वो, जैसे मैं अपने तीन उंगली को बना रहा हूँ, देखो थ्री फिंगर्स को आप देखो, ये, ये और ये, वास्तव में ये जो दो कोण है वो दो लाइन के बीच में बनता है, ये दो लाइन के बीच में बनता है, लेकिन तीनों के बीच में जो एंगल बनता है वो क्या है, सॉलिड एंगल कहलाता है। जनरली ये क्या है, थ्री डायमेंशन बॉडी में सॉलिड स्फीयर में ये होता है, ठोस गोला में ये होता है, ठीक है। <laughs> ठीक है, तो यहाँ पर देखो ये सॉलिड एंगल बनता है और इसको हम प्रदर्शित करते हैं डी ओमेगा से, छोटा पार्ट है तो डी ओमेगा से। ये जो सरफेस आप देख रहे हो, ये जो सरफेस हमने बनाया है, ये, ये टोटल सरफेस को हमने डी एस लिया। डी एस मतलब छोटा सरफेस। आपको मालूम है कि physics में कहीं पर भी किसी फिजिकल क्वांटिटी के सामने डी लगा दें तो उसका मतलब होता है small part, differentiate part. Differentiate part मतलब छोटा भाग उसका।
तो डी एस मतलब एक स्मॉल सरफेस है, पूरा सरफेस तो मान लो अपने को एस है। तो यहाँ पर ये जो डी एस आप देख रहे हो ये इसके लिए, तो यहाँ पर यदि हम सॉलिड एंगल निकालना चाहें, यहाँ पर मैं आपको सॉलिड एंगल का फार्मूला भी बताऊंगा, क्योंकि आपको नेक्स्ट ईयर के लिए, नेक्स्ट ईयर क्या कहीं पर भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये। ये लाइन को मैं कंटिन्यूअस आगे कर दिया और यहाँ पर एक मैं परपेंडिकुलर ड्रा कर दिया। यहाँ पर मैं एक लंब खींच रहा हूँ, ये व्हाइट कलर की लाइन से आप यहाँ पर एक लंब देख रहे हो। तो यहाँ पर घन कोण का जो वैल्यू होता है, यहाँ पर हमने सेंटर में ये बनाया हुआ है डी ओमेगा, और मान लो यहाँ सेंटर से इसके बीच की दूरी जिसको हम रेडियस कह दिए वो आर है, और इसका पृष्ठ डी एस है। तो डी ओमेगा का जो फार्मूला होता है, यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ, ध्यान देना, डी ओमेगा का जो फार्मूला है वो होता है D S cos theta upon R square. ये आप कभी नहीं भूलना, D omega equal to D S cos theta upon R square होता है। ये फार्मूला डिराइव करके निकाला गया है, जो कि आपको सीधा सीधा याद रखना है। और D S cos theta upon R square, और टोटल ओमेगा निकाले हम तो omega equal to integration of D omega होगा, मतलब ऐसे छोटे छोटे घन कोण का योग। देखो यहाँ पर मैं पूरे पृष्ठ का कोण निकालना चाहूँ तो यहाँ पर क्या करेंगे, इसको पूरे को हम जोड़ेंगे, और इंटीग्रेशन मतलब होता है जोड़ना। देखो भाई, आप लोग बेसिक मैथमेटिकल टूल्स को पढ़ना स्टार्ट कर दो। आप लोग बेसिक मैथमेटिकल टूल्स को पढ़ने के आप लोग को जिम्मेदारी दिया था मैं, तो बेसिक मैथमेटिकल टूल्स को आप पढ़ना स्टार्ट कर दो। हमारे प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, क्योंकि वहाँ पर आपको अवकलन समाकलन सब जानना है और उसके बिना फिर काम नहीं चलेगा। बिल्कुल बहुत इंपॉर्टेंट मैटर है, कल मैं पूरे डिस्कस आपके साथ कर चुका हूँ कि इसको पढ़ना क्यों जरूरी है। तो आज से ही <clears throat> आप इमीडिएट ये काम शुरू कर दो, अदरवाइज फिर हमारा प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाएगा शुरू से ही। तो इंटीग्रेशन ऑफ डी ओमेगा होगा, और इंटीग्रेशन ऑफ डी ओमेगा का वैल्यू होता है फोर पाई, फोर पाई, और इसका मात्रक होता है स्टेरेडियन, स्टेरेडियन। इसके मात्रक को भी याद रखना, इसका मात्रक होता है स्टेरेडियन। जैसे इसका मतलब कोण का मात्रक मैंने रेडियन बताया और इसका घन कोण का मात्रक मैंने स्टेरेडियन बताया, तो यह सब चीज़ आप याद कर लेना। तो D S cos theta upon R square आपको याद रहना चाहिए फार्मूला, और ये इसका ये वाला फार्मूला भी याद रखना चाहिए, four pi, omega equal to four pi होता है। क्लियर? चलिए, तो इतना आप <clears throat> हाँ, ये डायमेंशनलेस क्वांटिटी है, अभी हम इस पर आगे और डिस्कस करेंगे, अभी हम इस पर आगे और डिस्कस करेंगे। तो समतल कोण, प्लेन एंगल और सॉलिड एंगल, ये दो हमारे क्या होते हैं, पूरक मात्रक। तो इनको पूरक मात्रक होने का मैं जो कारण बताया आपको समझ में आया। इनको पूरक मात्रक मानने का क्या कारण है, क्योंकि वास्तव में इनका कोई मात्रक नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये मीटर अपान मीटर हो गया, लेकिन उसके बाद भी इसका मात्रक होता है।
इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं, पूरक मात्रक बोलते हैं। तो तीन तरह के मात्रक हम पढ़े, मूल मात्रक जो किसी और पर निर्भर नहीं करते, व्युत्पन्न मात्रक जो पूर्णतः मूल मात्रक पर निर्भर करते हैं, और पूरक मात्रक जो न तो मूल मात्रक हैं न व्युत्पन्न मात्रक हैं, इनका मात्रक माना गया है, ये कहलाते हैं पूरक मात्रक। और ये सिर्फ दो ही हैं, कोण और घन कोण। क्लियर? तो कोई प्रॉब्लम यहां तक किसी को? कोई प्रॉब्लम यहां तक किसी को? ओके, चलिए अब हम आगे डिस्कस करें मात्रकों की पद्धतियां। देखो क्या हुआ, जब मात्रक डेवलपमेंट हुआ, जब मात्रक का डेवलपमेंट हुआ मतलब जब मात्रक बनाए गए तो इसके अलग-अलग सिस्टम बने और इसके तीन सिस्टम बने। ठीक है, तीन सिस्टम कौन-कौन से बने ये थोड़ा सा उसका आप हिस्ट्री जान लो। पहला सिस्टम जो बना वो बना सीजीएस, सीजीएस। दूसरा बना एफपीएस, ये सब आप और लोअर क्लास में भी पढ़े हो मुझे मालूम है। और तीसरा बना एमकेएस, एमकेएस। और चौथा जो आज के डेट में हम मानते हैं वो है इंटरनेशनल स्टैंडर्ड यूनिट या एसआई यूनिट इसको अपन बोलते हैं। ये हमारे पास मात्रकों की चार प्रणालियों का डेवलपमेंट हुआ। One by one by one हमने एक एक प्रणाली को डेवलप किया, जिसमें क्या है, कौन किसको मेजरमेंट करता है। देखो सेंटीमीटर ग्राम सेकंड, सीजीएस का मतलब होता है सेंटीमीटर ग्राम सेकंड, तो ये लेंथ का है, ये लंबाई का मात्रक है, और ये द्रव्यमान का, ये द्रव्यमान का मात्रक है, और तीसरा वाला किसका मात्रक है, समय का मात्रक है, जो कि तीनों मूल मात्रक है। अभी मैंने आपको बताया कि तीनों मूल मात्रक है। तो सेंटीमीटर ग्राम सेकंड, तो तीन मूल मात्रक हमारे पास जो शुरुआत में हुआ, जैसे मैंने आपको बेसिकली बताया कि होते तो सात मूल मात्रक हैं, लेकिन जो सबसे पहले डेवलप हुआ वो लंबाई, द्रव्यमान और समय है। और मालूम इनका डेवलपमेंट सबसे पहले क्यों हुआ? क्योंकि ये हमारे लाइफ के बेसिक रिक्वायरमेंट थे, हमारे जीवन के मूलभूत आवश्यकता थे ये। करंट हमारे जीवन का मूलभूत आवश्यकता नहीं था। करंट नहीं होता, इलेक्ट्रिसिटी नहीं होता, तब भी हम इस दुनिया में जी रहे होते हैं, हमारा काम चलते रहता है। मूलभूत आवश्यकता में रोटी, कपड़ा और मकान। आप समझ सकते हैं कि रोटी, कपड़ा और मकान हमारे जीवन की मूलभूत आवश्यकता है। और रोटी को, कपड़े को, मकान को, इसके लिए हमको मेजरमेंट करने के लिए तीन चीज का तो जरूरत है ही है। लंबाई का हमको जरूरत है, कपड़े मेजरमेंट करने के लिए हमको लंबाई का जरूरत है।
द्रव्यमान का जरूरत है रोटी मेजरमेंट करने के लिए, खाने पीने के सामान को जब एक्सचेंज करते थे एक दूसरे के साथ में, तो उसके लिए हमको द्रव्यमान का जरूरत है। और समय तो हमारे लिए सबसे बड़ा रिक्वायरमेंट है, क्योंकि हमारे सारे वर्क, दिन होना रात होना, अलग अलग टाइम में अलग अलग वर्क करना, ये समय। तो ये जो सबसे इंपॉर्टेंट बात था वो था कि लंबाई, द्रव्यमान, समय का हमको सबसे पहले ज़रूरत पड़ा, इसलिए इन तीनों का डेवलपमेंट भी सबसे पहले हुआ, इनको मापना सबसे पहले स्टार्ट हुआ। उसके बाद फिर हमको विद्युत धारा का जरूरत पड़ा, जैसे जैसे साइंस ने डेवलपमेंट किया। उसके बाद हमको प्रकाश की तीव्रता का जरूरत पड़ा, उसके बाद पदार्थ की मात्रा का पता चला, फिर हमको ताप का पता चला। ऐसे करके सात मूल मात्रक हुए, लेकिन सात में ये तीन सबसे पहले डेवलप हुए, लंबाई, द्रव्यमान और समय। तो इनको मेजरमेंट करने के लिए तीन प्रणाली डेवलप हुआ। एक हुआ सेंटीमीटर ग्राम सेकंड। पहला जो हमारे पास प्रणाली था सेंटीमीटर ग्राम और सेकंड, सीजीएस सिस्टम। तो लंबाई को सेंटीमीटर से मापा गया, द्रव्यमान को ग्राम से मापा गया और समय को सेकंड से मापा गया। इसके बाद जो पद्धति आया वो आया एफ पी एस, मतलब फुट पाउंड सेकंड। तीसरा जो पद्धति है, दूसरा जो पद्धति है वो क्या है, फुट पाउंड सेकंड, मतलब लंबाई को फुट से, आज भी हम लोग लंबाई को फुट से मेजरमेंट करते हैं। जमीन वगैरह का जो मेजरमेंट होता है, अपनी खुद की लंबाई होती है तो कोई भी पूछोगा लंबाई कितनी है तो पाँच फुट इतना इंच, छः फुट इतना इंच बोलते हैं। मतलब आज भी हम अपनी लंबाई को फुट से मेजरमेंट करते हैं। और पाउंड किसका हुआ, द्रव्यमान का हुआ। आज भी हम कई मामले में पाउंड का, ठीक है, जैसे बच्चा पैदा होता है तो कितने पाउंड का बच्चा था। केक खरीदना होता है अपने को बाजार से तो कितने पाउंड का केक ले, ऊन खरीदना होता है बाजार से तो कितने पाउंड का ऊन ले। मतलब आज भी ये प्रणालियां किसी न किसी प्रकार से चलन में हैं किसी किसी विशेष परिस्थिति में। और समय तो सेकंड ही लिया गया सभी में। इसके बाद मीटर, किलोग्राम और सेकंड। एक्चुअल में जो दूसरा सिस्टम है इसको ब्रिटिश प्रणाली भी बोला जाता है, क्योंकि इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के समय जब औद्योगिक क्रांति हो रही थी दुनिया में, जो कि ब्रिटेन से स्टार्ट हुआ था, तो जो ये इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन था, जो ब्रिटिश उस समय जो औद्योगिक विकास हुआ, क्रांति हुआ, औद्योगिक क्रांति, वो ब्रिटेन से स्टार्ट हुआ। और आपको मालूम है कि ब्रिटिशर लोग का पूरे कंट्री में, पूरे दुनिया में बहुत से कंट्री पर उनका शासन था। तो उन लोगों ने अपने मेजरमेंट के लिए एक अलग सिस्टम बनाया था जो कि एफपीएस सिस्टम था। और जहाँ जहाँ उनका शासन रहा, हमारे देश में भी उनका शासन रहा, इसलिए हम लोगों ने भी उस पर उसको अपनाया। आज भी उसमें बहुत सारी चीज़ों पर हम काम कर रहे हैं। ऐसा होना नहीं चाहिए, लेकिन चल रहा है वो। अब आज के डेट में ये सब यूनिट रिजेक्ट हो चुके हैं। तो फुट पॉइंट सेकंड पर वर्क हुआ। इसके बाद फिर क्या देखा गया कि सीजीएस सिस्टम बहुत लेंदी हो रहा था। कैसे लेंदी हो रहा था? अब सेंटीमीटर, पहले छोटे छोटे चीज़ों को मापा जाता था, उतना हमारा रिक्वायरमेंट नहीं था तो सेंटीमीटर से काम चल गया। लेकिन हम लंबी लंबी दूरियों को मापने लगे। हम जब लंबी लंबी दूरियों को मापने लगे, हमको पृथ्वी से सूर्य के बीच की दूरी को भी मापने का हमको जरूरत पड़ने लगा। तो ऐसा धीरे धीरे क्या हुआ, सेंटीमीटर में बहुत बड़े बड़े डिजिट आते थे, तो उसको क्या किया गया, हंड्रेड सेंटीमीटर को कॉम्पैक्ट करके वन मीटर कहा गया कि बोलो चलो भाई हंड्रेड सेंटीमीटर को वन मीटर कहेंगे, और वो फिर मीटर बन गया। फिर ग्राम, ग्राम में मेजरमेंट करते थे तो डिजिट बड़े बड़े आते थे, तो थाउजेंड ग्राम को वन किलोग्राम मान लिया, मतलब छोटे यूनिट को बड़ा यूनिट बनाया गया, उसका जो बड़ा डिजिट था छोटा करके उसको किलोग्राम बनाया गया, और सेकंड में कोई आवश्यकता थी ही नहीं, तो सेकंड सेकंड, तो तीन प्रणाली डेवलप हुए। सबसे पहले बेसिकली ये तीन प्रणाली डेवलप हुए, ये तीनों चले भी, आज भी चलन में है, लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम आया। इसमें क्या प्रॉब्लम आया? इसमें प्रॉब्लम ये आया कि मान लो कोई देश फुट पाउंड सेकंड पर काम कर रहा है, पहले तो हम अपना इंटरनल काम चला लेते थे, लेकिन जब एक्सपोर्ट इंपोर्ट होने लगा, वस्तुओं का विनिमय होने लगा एक दूसरे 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 देश, तो वहां पर जो प्रणाली थी अलग अलग थी। मान लो जिन लोग एफपीएस प्रणाली को मानते हैं उनसे हमको कोई एक्सपोर्ट इंपोर्ट करना पड़ा और हम मान लो एमकेएस मानते हैं, तो यहाँ प्रॉब्लम आता था। फिर उसके यूनिट को कन्वर्ट करो, या मान लो मेरे को Physics का बुक पढ़ना है, मैंने ब्रिटेन का बुक खरीद लिया और उसमें सारे न्यूमेरिकल्स और सारे उसमें कैलकुलेशन एफपीएस में दिए हुए हैं और मुझे आता है एमकेएस। तो इस तरह से बहुत तरह का प्रॉब्लम इसमें आया। तो चूंकि अब दुनिया बहुत आगे बढ़ रही थी, तेज़ी से विकास हो रहा था, वैज्ञानिक विकास हो रहा था, तो पूरी दुनिया के वैज्ञानिकों ने एक मीटिंग किया कि बोला कि भाई चलो अब हम लोग ऐसी प्रणाली माने जो सबके सब पूरी दुनिया के लोग उसको माने, उसको फॉलो करना पड़े, और इस तरह से क्या हो जाए, हमारा जो प्रणाली है उसमें वो एकीकृत हो जाए, कहना चाहिए यूनिफाइड हो जाए कि सबके सब भाई उसी को मानेंगे, ऐसा कंप्रोमाइज़ किया। और इसके लिए एक मीटिंग हुआ। वो कहाँ मीटिंग हुआ मैं आपको थोड़ा सा ऐसा यूनिट के बारे में बता रहा हूँ। फ्रांस के, फ्रांस में पेरिस के पास एक जगह है जिसका नाम है सेवरस। फ्रांस की राजधानी है पेरिस, और पेरिस के पास एक जगह है जिसका नाम है सेवरस। तो फ्रांस के सेवरस नामक जगह में एक इंटरनेशनल मीटिंग हुआ, अंतर्राष्ट्रीय वैज्ञानिकों का एक मीटिंग हुआ, और उस मीटिंग में यह डिसाइड किया गया कि हमको अब जो सात मूल मात्रक हैं उन सात मूल मात्रकों को इस तरह से मानना होगा कि पूरी दुनिया के लोग उसी पर वर्क करेंगे, उसी पर चलेगा, ताकि हमको ये जो असुविधा हो रही है वो ना हो। और इस तरह से उसमें क्या किया गया, एम के सिस्टम को पूर्णतः स्वीकार किया गया, इसको पूर्णतः स्वीकार किया गया, that means metre kilogram second. तो आज के डेट में जो ऐसा यूनिट है एसआई यूनिट है उसमें लंबाई का मात्रक क्या है, मीटर ही लिया गया, ठीक है, और द्रव्यमान का मात्रक किलोग्राम लिया गया, समय का मात्रक सेकंड लिया गया। और स्टार्टिंग में मैंने आपको जो डिस्कस किया था, मैं बोला इस पर पुनः मैं डिस्कस करूंगा, तो ये जो मूल मात्रक है वास्तव में ये एसआई यूनिट है, ये एसआई यूनिट है, यही एसआई यूनिट है जो मूल मात्रक के सात मूल मात्रक को उस जगह में मान, माना गया। क्लियर। अब यहां पर देखो, अब यहां पर एक महत्वपूर्ण बात पर मैं आपसे डिस्कस करता हूं, वो है कि अब लंबाई मान लो वन मीटर, लंबाई का मात्रक वन मीटर, कुछ एग्जांपल आपको दे रहा हूं। लंबाई का मात्रक माना गया मीटर। अब आपके दिमाग में ये क्वेश्चन आना चाहिए कि वन मीटर, एक मीटर, भाई हमारे दिमाग में क्वेश्चन आना चाहिए कि वन मीटर, तो अभी हमारे पास वन मीटर है। आज के डेट में हम बोले कहीं भी अपन कुछ खरीदने जाएं, वन मीटर का हमको कोई चीज़ खरीदना है, कपड़ा खरीदना है अपने वन मीटर का, तो दुकान वाला एक मीटर इसके लेके माप के दे देगा, ये एक मीटर है बोलेगा। अब आप उस दुकानदार को ये नहीं बोल सकते कि एक मीटर इतना ही बड़ा क्यों हुआ। आपके दिमाग में क्वेश्चन आना चाहिए कि एक मीटर की लंबाई उससे बड़ी भी तो हो सकती थी, एक मीटर की लंबाई उससे छोटी भी हो सकती थी, तो भाई किसने बोला कि यही एक मीटर होगा और क्यों यही एक मीटर होगा, ये सोचने की बात है। तो इसका आंसर यह है कि फ्रांस के जो सेवरस नामक जगह में मीटिंग हुआ, वहां वैज्ञानिकों ने डिसाइड किया कि भाई हम इसको एक मीटर लेंगे। मतलब एक तरह से ये सब एक कन्वेंशन है, परिपाटी है, उसको माना गया और उसको फिर स्टैंडर्ड माना गया कि भाई अब पूरी दुनिया के लोग इसी को एक मीटर मानेंगे, अब किसी का एक मीटर इससे बड़ा नहीं हो सकता, किसी का एक मीटर इससे छोटा नहीं हो सकता। उसके लिए स्पेशली क्या किया गया, प्लेटिनम इरिडियम मिश्र धातु का। थोड़ा चीजों को ध्यान से समझना है, सब नॉलेज आपको जनरल नॉलेज की तरह होना चाहिए। मान लो एक मीटर है, यहां पर एक मीटर नहीं दिख रहा है लेकिन मान लो एक मीटर है, तो यहां किसका था, प्लेटिनम इरिडियम का, यह था प्लेटिनम और इरिडियम एलाइज, प्लेटिनम इरिडियम मिश्र धातु का एक राड लिया और प्लेटिनम इरिडियम मिश्र धातु का एक राड लिया उन्होंने और इसी को एक मीटर माना। आज भी वहां पर म्यूजियम है, आज भी उस जगह में अंतर्राष्ट्रीय मानक ब्यूरो, ब्यूरो प्रणाली का जो स्थान है वो आज भी एक म्यूजियम बना हुआ है और आज भी वो राड वहाँ पर रखा हुआ है जो पूरी दुनिया के वन मीटर का स्टैंडर्ड है। तो ये प्लेटिनम इरिडियम मिश्र धातु का एक राड था, इसको वन मीटर माना गया और इसको सौ बराबर भाग में बांटा गया। इसके बाद इसको क्या किया गया, सौ छोटे छोटे भाग में बांटा गया और एक भाग को इसका एक सेंटीमीटर कहा गया, इसीलिए सौ सेंटीमीटर बराबर एक मीटर हुआ। तो उन्होंने उस दिन उसको बराबर बांटा कि इस चलो भाई हमारे पास एक राड है, इसको एक मीटर मानेंगे और इसको सौ बराबर बराबर भाग में बांट देते हैं और इसके एक पार्ट को हम वन सेंटीमीटर मापेंगे। इस तरह से इसका डेवलपमेंट हुआ। वास्तव में इस चैप्टर में आपको थोड़ा इसका हिस्ट्री जानना जरूरी है, जो आपके साथ में मैं शेयर कर रहा हूँ कि किस किस तरह से मात्रक की प्रणाली का विकास हुआ। अब यहाँ पर क्वेश्चन ये उठता है कि प्लेटिनम इरिडियम प्लेटिनम इरिडियम मिश्र धातु का ही क्यों मापा माना गया इसको, प्लेटिनम इरिडियम मिश्र धातु का ही इसको क्यों बनाया गया? कोई और धातु ले सकते थे या कोई सिंगल एलिमेंट वाला धातु ले सकते थे, खाली गोल्ड का बना सकते थे, खाली अपन सिल्वर का बना सकते थे, खाली एल्यूमिनियम का बना सकते थे, तो प्लेटिनम इरिडियम का क्यों बनाया गया? वास्तव में प्लेटिनम इरिडियम मिश्र धातु की विशेषता, सबसे बड़ी विशेषता यह है कि इस पर एटमॉस्फेयर का कोई रिएक्शन नहीं होता, मतलब इस पर जंग नहीं लगता। जैसे लोहे का बना देते तो जंग लगता, धीरे धीरे अभी तक वो जंग लग के नष्ट हो गया होता। फिर आप सोचोगे सर गोल्ड का बना देना था, गोल्ड पे तो एटमॉस्फेयर का कोई फर्क नहीं पड़ता। तो गोल्ड का नेचर क्या है कि बहुत कम ताप पर वो फैल जाता है, ठंड में सिकुड़ जाता है। तो फिर गर्मी का मीटर लंबा होता है, ठंड का मीटर छोटा होता है, बड़ा दिक्कत हो जाता। सीजन के हिसाब से मीटर की लंबाई चेंज हो जाती। तो वैज्ञानिकों ने प्लेटिनम इरिडियम मिश्र धातु एक ऐसा मिश्र धातु बनाया जिस पर एटमॉस्फेयर का, ताप का, दाब का, आयतन का, नेचर के ह्यूमिडिटी का, इन सब चीज़ों का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। वह गर्मी में भी नहीं फैलता, ठंड में नहीं सिकुड़ता। इस प्रकार से यह स्टैंडर्ड हुआ और इसको फिर प्लेटिनम इरिडियम मिश्र धातु का माना गया। इसी तरह से वन के जी, वन के जी भी क्या है, वहां पर प्लेटिनम इरिडियम का ही एक आ, पीस रखा हुआ, एक टुकड़ा रखा हुआ है। उसी टुकड़े को वैज्ञानिकों ने बोला कि भैया चलो इसको वन किलोग्राम मानेंगे, ये है, ठीक है। और वन सेकंड का डेफिनेशन इसी तरह से सीजियम वहां से फिर परमाणु घड़ी की सहायता से। तो ये पूरे डेफिनेशन को आपको याद कर लेना है। सामान्य रूप से आपको बुक में भी इसका डेफिनेशन दिए होंगे, वो डेफिनेशन आप उसको एक बार याद कर लेना। और मैं आपको अभी Application पर जो नोट्स प्रोवाइड कराऊंगा उसमें प्रॉपर डेफिनेशन के साथ आपको उसका नोट्स प्रोवाइड करा दूंगा। तो ये मैंने आपको इसका इंट्रोडक्शन बताया कि किस प्रकार से मात्रकों की पद्धतियों का विकास हुआ, कौन-कौन से मात्रक हमारे पास आए और कितने मूल मात्रक हुए, कितने व्युत्पन्न मात्रक हुए, ये सभी मात्रकों को हमने यहाँ पर देखा।
इसके बाद देखो हमारा जो मेन टॉपिक है, इस चैप्टर का जो सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक है उसको बोलते हैं हम डायमेंशन फार्मूला, विमी सूत्र, उसको हम डायमेंशन फार्मूला बोलते हैं। तो डायमेंशन फार्मूला को जब हम स्टार्ट करेंगे तो उसके साथ में हमको उसके बहुत डिटेल में स्टडी करना है कि डायमेंशन फार्मूला क्या होता है, डायमेंशन फार्मूला को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, फिर डायमेंशन फार्मूला के क्या-क्या एप्लीकेशन होते हैं, मतलब क्या-क्या उसके उपयोग होते हैं। तो मैं चाहता हूं कि डायमेंशन फार्मूला पर एक क्लास इंडिपेंडेंट रहे, तो इस क्लास के साथ में उसको मिक्सअप नहीं कर रहा हूं। आज के क्लास में मैंने आपको सिर्फ मात्रक, मात्रकों, मात्रकों की प्रणालियां, मात्रकों की प्रणालियां कैसे विकसित हुए, कितने मूल मात्रक हुए, कितने व्युत्पन्न मात्रक हुए, किसका क्या-क्या रिलेशन है, मैं आपको बताया। अब हम डायमेंशन फार्मूला को, विमी सूत्र को नेक्स्ट क्लास में ही स्टार्ट करेंगे, क्योंकि आज मैं स्टार्ट करूं तो ओनली उसका इंट्रोडक्शन हो पाएगा और उसका मेन टॉपिक नेक्स्ट क्लास के लिए चला जाएगा। तो कई बार स्टूडेंट उसको कोरिलेट करने में थोड़ा सा प्रॉब्लम फेस करते हैं। तो नेक्स्ट क्लास हमारा डायमेंशन फार्मूला से स्टार्ट होगा। Units and Measurement में डायमेंशनल फार्मूला से विमी सूत्र। देखो प्रीवियस क्लास में हमने आपके साथ में डिस्कस किया कि जो भौतिक राशियां होती हैं, भौतिक राशियों को तीन पार्ट में क्लासिफाई किया गया। एक होता है मूल मात्रक, मतलब मात्रकों को थ्री पार्ट में क्लासिफाई किया गया। एक होता है मूल मात्रक, दूसरा होता है व्युत्पन्न मात्रक और तीसरा हमने पूरक मात्रक। ये तीन मात्रक की सिस्टम हमने पढ़ा। अब यहाँ पर क्या होता है, जो सात मूल मात्रक होते हैं, इन सात मूल मात्रकों को कुछ विशेष संकेतों के द्वारा, इन सात मूल मात्रकों को किसी विशेष संकेतों के द्वारा जब प्रदर्शित किया जाता है वो कहलाता है डायमेंशनल फार्मूला। मतलब डायमेंशनल फार्मूला क्या है, एक स्पेशल, अ, संकेत है कहना चाहिए, रिप्रेजेंटेशन है, एक विशेष तरीके से उसको रिप्रेजेंट करने का तरीका है। तो जो बेसिक जो फंडामेंटल Units होते हैं जिसमें तीन, द्रव्यमान, लंबाई और समय, एम, एल और टी, इनको इस तरह से प्रदर्शित करना, M to the power A, L to the power B और T to the power C, इस तरह से इस फॉर्म में इसको रिप्रेजेंट करना। और इसमें हम इस तरह से एक स्क्वायर ब्रैकेट भी लगा देते हैं। ये इस तरीके से किसी भौतिक राशि को प्रदर्शित करना क्या कहलाता है, विमी सूत्र कहलाता है, डायमेंशनल फार्मूला कहलाता है। अब ऐसा नहीं कि एम, एल और टी बस को हम इसमें प्रदर्शित करते हैं, इसमें चार और मूल मात्रक हैं, जिसमें विद्युत धारा जिसको कैपिटल एस है या उसको चार्ज के फॉर्म में भी कर देते हैं, और ताप जिसको के से, केल्विन से, मोल को एम ओ एल से और कैंडला सी डी, उनका ज़रूरत कम पड़ता है और उसको जब हम आगे के टॉपिक पर जाएंगे तो ज़रूरत पड़ेगा। तो फिलहाल हम आपको एम, एल और टी ये तीन मूल मात्रक की सहायता से सबसे पहले हम आपको डायमेंशन फार्मूला पढ़ा रहे हैं। ओके, तो यहाँ पर एम, एल और टी, तो सबसे पहले हम देखें द्रव्यमान। द्रव्यमान का, यदि हम द्रव्यमान का यदि हम द्रव्यमान का विमीय सूत्र देखें तो द्रव्यमान को हम इंग्लिश में कहते हैं मास, और यहीं से ये एम का संकेत को लिया गया है। यहाँ पर जो एम का संकेत लिया गया है, एम फॉर मास होता है, और इसलिए द्रव्यमान का विमीय सूत्र जब हम लिखेंगे तो वहाँ पर लिखेंगे एम और इसके पावर में वन होगा, मतलब उसको रिप्रेजेंट करने का जरूरत नहीं है। और चूंकि यहाँ पर एल और टी नहीं होता मास में, तो एल का पावर को जीरो नॉट और टी नॉट इस तरह से प्रदर्शित करते हैं, और इस तरह से हम इसमें स्क्वायर ब्रैकेट लगा देते हैं। ये मास का <clears throat> द्रव्यमान का क्या हो जाएगा, विमीय सूत्र हो जाएगा। इसके बाद यदि हम क्या करें, मान लो लंबाई का लिखना चाहें तो लंबाई को हम इंग्लिश में क्या कहते हैं, लेंथ, इंग्लिश में लेंथ कहते हैं, और इसी एल से ये सिंबल लिया गया है, एल फॉर लेंथ, और इसका जब विमीय सूत्र लिखेंगे तो इसमें मास नहीं होता तो M to the power zero, L होता है और T to the power zero, इस तरह से लिखा जाएगा। ये हो जाएगा लंबाई का। वैसे जिसका पावर नॉट होता है, जिसका पावर जीरो होता है, उसको रिप्रेजेंट करने का जरूरत नहीं होता, उसको हम छोड़ भी सकते हैं। लेकिन अभी आपको मैं इनिशियल स्टेज पर समझा रहा हूँ, शुरुआत में समझा रहा हूँ, तो बहुत ज़्यादा उसको मैं उस तरह से नहीं बता रहा हूँ, मतलब बिल्कुल बेसिक जीरो से मैं आपको इसको बता रहा हूँ। क्लियर, ये हो जाएगा। इसके बाद देखो समय का, तीसरा जो होता है वह किसका होता है, समय का होता है। तो समय को हम टाइम कहते हैं, समय को हम टाइम, इंग्लिश में टाइम कहते हैं, और इसका विमीय सूत्र जो लिखेंगे वो m to the power zero, L to the power zero और टी। तो इस प्रकार से द्रव्यमान, लंबाई और समय, द्रव्यमान, लंबाई और समय, ये तीनों के विमीय सूत्र को इस प्रकार से लिखा जाता है। ओके, क्लियर यहां तक आपको सबको? ये तो हो गया मूल मात्रक की बात। लेकिन जब हम व्युत्पन्न मात्रक को निकालते हैं तो आपको पता है कि व्युत्पन्न मात्रकों को हम क्या है, सूत्र की सहायता से ज्ञात करते हैं, और वो कंप्लीटली मूल मात्रक पर डिपेंड करता है। तो पहले अभी स्टार्टिंग में हम ये जो तीन मूल मात्रक हैं, द्रव्यमान, लंबाई, समय, इस पर जो आश्रित विमीय सूत्र हैं, इनका हम सबसे पहले स्टडी करते हैं। देखो बहुत ध्यान से धीरे धीरे इन बातों को समझना, क्योंकि बार बार मैं आपको ये बात रिपीट कर रहा हूँ कि विमीय सूत्र बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। इनको याद तो करना पड़ता है, लेकिन समझने के बाद, पहले आपको समझना है, उसके बाद धीरे धीरे ये याद हो जाते हैं। बिना समझे यदि आप याद करोगे तो फिर वो प्रॉब्लम है।
विमी सूत्र क्यों पढ़ते हैं मैं आगे बताऊंगा आप लोग को विमी सूत्र का अनुप्रयोग में कि विमी सूत्र क्यों पढ़ते हैं, ठीक है। अभी आप पहले पढ़ो, फिर बाद में हम इसके एप्लीकेशन को देखेंगे। अब देखो व्युत्पन्न मात्रकों के यदि हम विमी सूत्र निकालना चाहें, जैसे मान लो हम यहाँ पर निकालते हैं वेग का, सपोज हमको वेग का विमी सूत्र निकालना है। अभी तो मैं मूल मात्रक का लिखा था, तो अब मैं आपको विमी सूत्र निकालना सिखा रहा हूं छोटे छोटे एग्जाम्पल के हेल्प से। तो जब भी आपको किसी भौतिक राशि का विमी सूत्र निकालना होगा तो सबसे पहले उस भौतिक राशि का आपको सूत्र पता होना चाहिए, उसका फार्मूला पता होना चाहिए। तो वेग बराबर हमको पता है विस्थापन बटे समय। वेग होता है विस्थापन और बटे समय, तो वेग विस्थापन बटे समय होता है। अब यदि हम इसका विमी सूत्र निकालना चाहें वेग का, तो क्या लिखेंगे? देखो विस्थापन मतलब क्या है, लंबाई। विस्थापन क्या है, लेंथ है, लंबाई है। तो विस्थापन को हम क्या लिख सकते हैं, एल, ये एल लिख लिया, और बटे समय, तो समय को हम क्या लिख लेंगे, टी। इस तरह से टी का पावर ऊपर चला जाएगा तो L T to the power minus one होगा। तो वेग का विमा L T to the power minus one होगा, ऐसा भी हम लिख सकते हैं। लेकिन यदि हम तीनों को रिप्रेजेंट करें यहाँ पर तो कैसे लिखेंगे, एम नहीं है तो M to the power zero, L और T to the power minus one, इस तरीके से इसको रिप्रेजेंट किया जाता है। ये है वेग, m to the power zero, L T to the power minus one. तो वेग की विमा को हम इस प्रकार से लिखेंगे, ठीक है। ऐसे इसको निकाला जाता है। तो बहुत आसान है, मैं कुछ इजी एग्जाम्पल आपको सबसे पहले निकाल के समझा देता हूं ताकि आपको इसको निकालने का हैबिट हो जाए। मान लो वेग के बाद हमको निकालना है त्वरण का। मान लो हम त्वरण का विमी सूत्र निकालना चाहते हैं तो हमको त्वरण का फार्मूला पता होना चाहिए कि भाई त्वरण का physics में फार्मूला क्या है। देखो यहाँ पर विमी सूत्र में स्टूडेंट्स को स्टार्टिंग में एक प्रॉब्लम आता है। क्या प्रॉब्लम आता है कि वो ऐसे भौतिक राशियों का भी विमी सूत्र यहाँ पर निकालता है जिसका उसने भी नाम भी नहीं सुना है। तो उसका बड़ा अजीब लगता है कि सर ये क्या होता है। मैं बोलूँगा प्रतिबल, विकृति, यंग प्रत्यास्थता गुणांक, तो बोलोगे सर ये क्या होता है। तो परेशान होने का जरूरत नहीं है अभी, अभी सिर्फ आपको समझना है कि विमी सूत्र निकालते कैसे हैं। उसके बाद जैसे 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 physics में हम आगे बढ़ते जाएंगे, जब वो टॉपिक आप पढ़ते जाओगे, इवन फिर ट्वेल्थ क्लास में पहुंचोगे, ट्वेल्थ क्लास में भी नई नई भौतिक राशियों के बारे में पढ़ोगे, तो आपको धीरे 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 सब अपने आप पता चलते जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आपको वो पहले निकालना सीखना है और निकालना सीखने के बाद आप धीरे धीरे उसको समझ जाएंगे कि कैसे निकालना होता है। तो जैसे त्वरण का निकालना है अपने को, तो त्वरण का हमको फार्मूला पता है, त्वरण बराबर होता है वेग परिवर्तन या वेग बटे समय।
हमको मालूम है कि वेग परिवर्तन की दर को समय कहते हैं, मतलब त्वरण बराबर वेग बटे समय होता है। अब इसका विमीय सूत्र निकालना है तो देखो वेग का हम पहले से निकाल चुके हैं, वेग का विमीय सूत्र हम निकाल चुके हैं यहाँ पर L T to the power minus one, तो उसको हम यहाँ पर पुटअप कर देते हैं, तो दैट इक्वल हो जाएगा L T to the power minus one और टाइम क्या हो जाएगा, टी होगा। दैट इक्वल टी का पावर ऊपर चला जाएगा तो कितना हो जाएगा L T to the power minus two. इस तरह से हम विमीय फॉर्म में इसको M naught L T to the power minus two ऐसा लिख सकते हैं और ये कहलाता है क्या, त्वरण के लिए विमीय सूत्र। इस प्रकार से देखो M L T to the power minus two त्वरण का हो जाएगा। माने आप समझते जा रहे हो कि कैसे हम एक के बाद एक उसको निकाल सकते हैं एक, दू, एक, दूसरे, एक दूसरे की सहायता से। और कुछ हम निकाल के देखें, कुछ प्रैक्टिस तो मैं आपको यहाँ पर प्रॉपर करा दूं चैन की तरह कि एक की सहायता से दूसरा कैसे निकलता है। त्वरण के बाद मान लो हम निकाल लेते हैं बल का। मान लो हमको बल का निकालना है, यदि हमको बल का विमीय सूत्र निकालना है तो बल का हमको सूत्र पता होना चाहिए। तो बल बराबर होता है द्रव्यमान गुणित त्वरण, बल बराबर द्रव्यमान गुणित त्वरण। ये हम जानते हैं कि बल का फार्मूला होता है द्रव्यमान गुणित त्वरण। इस प्रकार से ये जो द्रव्यमान है, द्रव्यमान है इसको हम प्रदर्शित करेंगे m से, और त्वरण हमने निकाला है, त्वरण ये निकाल के रखा है देखो, इसीलिए मैं इस तरह से आपको निकाल के बता रहा हूँ वन बाई वन कि एक निकाल रहा हूँ वो दूसरे में काम आ रहा है, ठीक है। तो त्वरण का क्या हो जाएगा, ये ये हो जाएगा M naught L T to the power minus two. दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो m का पावर यहाँ पर वन है, यहाँ पर जीरो है, ऐड होगा तो जीरो प्लस वन वन होगा, तो M L T to the power minus two ये हो जाएगा बल का। तो बल निकल गया, क्लियर। मान लो हम कार्य निकालना चाहते हैं, मान लो हमको कार्य निकालना है तो कार्य बराबर होता है बल गुणित विस्थापन, कार्य बराबर बल गुणित विस्थापन, ऐसा होता है। अब बल गुणित विस्थापन यदि हमको निकालना है तो बल का हमको पता है, यहां से हमने निकाल के रखा हुआ है M L T to the power minus two, और विस्थापन मतलब होता है लंबाई, तो ये एल हो गया और बराबर हो जाएगा ये एम एल का घात एक है, यहाँ पर एक है, तो एल एल एड होके L square T to the power minus two ये हो जाएगा। यहाँ पर एक बात आप मेरे एग्जाम्पल में आप गौर कर रहे होगे, Application भाई इसके बाद में पढ़ेंगे, पहले आप विमीय सूत्र को पढ़ लोगे उसके बाद तो उसका उपयोग समझ में आएगा ना। पहले उपयोग पढ़ेंगे बाद में विमीय सूत्र पढ़ेंगे, ऐसा थोड़ी होगा। पहले आप विमीय सूत्र को अच्छे से समझ लो, फिर आपको पता चलेगा कि इसका प्रयोग कहाँ करते हैं और क्यों करते हैं। तो कार्य बराबर होता है बल गुणित विस्थापन, और इस तरह से वो निकलेगा।
तो ये जो मैं कुछ एग्जाम्पल आपको एक फ्लो में दिया, वहाँ से आप एक बात समझ रहे होगे। क्या देखो, जब हमको वेग का पता था, अब ध्यान से सुनना मेरी बात, जब हमको वेग का पता था, वेग का, तो हमने वेग की सहायता से त्वरण निकाला। जब हमको त्वरण पता था तो त्वरण की सहायता से हमने बल का निकाला। जब हमको बल का पता था तो बल की सहायता से हमने कार्य का निकाला। इसका मतलब यह है कि किसी भी भौतिक राशि के जो विमा हैं वो हमको यदि याद रहे तभी हम आगे के किसी बड़े फिजिकल क्वांटिटी का विमा आसानी से निकाल सकते हैं। आप इमेजिन करो कि मेरे को कार्य का विमा निकालने के लिए बोला गया है। मान लीजिए मुझे कार्य का विमा निकालने के लिए बोला गया, लेकिन मुझे बल का नहीं पता है, तो पहले क्या करूंगा, मैं बल का निकालूंगा। पहले मैं बल का निकालूंगा। अब बल का निकालने जाऊंगा तो द्रव्यमान गुणित त्वरण, अब मेरे को त्वरण का नहीं पता है, तो मैं बोलूंगा भाई पहले त्वरण निकाल लेता हूं। अब त्वरण निकालना चाहूंगा तो वेग का जरूरत है, तो मेरे को वेग नहीं पता है तो मैं वेग निकालने जाऊंगा। कितनी परेशानी होगी। That means मैं आपको ये बताना चाह रहा हूं कि कई बार मैं स्टूडेंट्स को बोलता हूं कि आपको स्टार्टिंग के कम से कम 15-20 डायमेंशन फार्मूला एकदम रटा हुआ रहना चाहिए। तो सर याद करना पड़ेगा, ऐसा बोलते हैं। याद मत करो, काम चल जाएगा, लेकिन आपको उतना टाइम देना पड़ेगा। फिर, फिर आपको कार्य निकालना है तो वेग से निकालना शुरू करो। माने कार्य निकालना है तो इतना निकालते निकालते यहाँ पहुंचोगे तब तो हो गया। इसलिए मेरा आपको सजेशन है कि आपको निकालना तो आना चाहिए, ऐसा नहीं कि आपको निकालना नहीं आना चाहिए, ठीक है, लेकिन आपको याद भी रहना चाहिए। तो मैं खासकर जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम का फ्यूचर में जो स्टूडेंट्स प्रिपेयर करेंगे उनको अभी से मैं ये बात बोल देना चाहता हूँ कि आप डायमेंशन फार्मूला को समझने के साथ-साथ थोड़ा याद करने की भी कोशिश अभी से करिए, क्योंकि बाद में जब हम नीट का क्लास लेते हैं, आई I T JEE का क्लास लेते हैं, तो वहाँ पर जब हम स्टूडेंट्स को बोलते हैं कि इतने डायमेंशन फार्मूला आपको याद रखना पड़ेगा, तो एकाएक वो चौंक जाता है, सर इतना कैसे याद होगा। तो उस समय आपको बर्डन लगता है, वो उस समय आपको लगता है कि अरे तो बहुत बर्डन है। तो उस बर्डन से बचना है तो अभी इलेवेंथ क्लास से ही आप धीरे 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 डायमेंशन फार्मूला को दो दो चार चार याद करना शुरू करो। एक टाइम ऐसा होगा, ठीक है, कि आपका वो याद हो जाएगा। तो इस तरीके से डायमेंशन फार्मूला निकाला जाता है। अब यहाँ पर देखो, अभी और जैसे कार्य निकाला, कुछ और एग्जांपल बताई देता हूं मैं आपको। कार्य निकाला, अब मान लो मेरे को दाब का निकालना है, मान लो मेरे को दाब का निकालना है, तो दाब बराबर होता है बल बटे क्षेत्रफल, बल बटे क्षेत्रफल। आपको सूत्र पता है तो किसी का निकाल सकते हो आप। तो बल बटे क्षेत्रफल, अब बल का हमको पता है M L T to the power minus two. देखो हम ये याद कर लिए रहेंगे कि हम बल का निकालें M L T to the power minus two, और उसके बाद क्षेत्रफल, तो क्षेत्रफल होता है लंबाई का वर्ग, तो एल स्क्वायर हो जाएगा। अब आगे इसको हम सॉल्व करें तो एम एल का घात यहाँ पर एक है, उससे जाके माइनस होगा तो वन माइनस टू मतलब माइनस वन हो जाएगा, और T to the power minus two ये किसका हो जाएगा, दाब का हो जाएगा। कुल मिला के यह बहुत ही आसान काम है। थोड़ा आपको स्टार्टिंग से बेसिक क्लियर करके धीरे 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 इसको निकालना आना चाहिए, और निकालते निकालते फिर आपका वो हैबिट हो जाएगा और आप किसी भी फिजिकल क्वांटिटी का बहुत आसानी से निकाल पाओगे। ओके, अब कुछ मैं ऐसे भौतिक राशियों का विमा निकाल के आपको बता रहा हूं जो समान भौतिक राशियों का अनुपात होता है, जिसको हम विमाहीन राशि भी कहेंगे। जैसे मान लो मेरे को निकालना है यहाँ पर कोण का, मान लो मेरे को कोण का विमा निकालना है, तो मैं पिछले क्लास में आपसे डिस्कस किया था कि कोण क्या है, पूरक मात्रक है। ये कोण एक ऐसा चीज है जिसका विमा नहीं होता, विमाहीन राशि है, बट इसका मात्रक होता है जो कि रेडियन है। ये मैंने प्रीवियस क्लास में आपसे डिस्कस किया था, इसीलिए इसको हम क्या कहते हैं, पूरक मात्रक बोलते हैं, सप्लीमेंट्री यूनिट बोलते हैं। तो कोण बराबर क्या होता है, चाप बटे त्रिज्या। कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या, ये इसका फार्मूला है, कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या। इस तरह से देखो जब हम इसको निकालेंगे तो चाप मतलब क्या होगा, लंबाई। चाप माने लंबाई है, चाप हम वृत्त पर चाप लंबाई के रूप में Measurement करते हैं, तो वो हो जाएगा एल, और त्रिज्या भी क्या है, लंबाई एल है। दैट इक्वल इसको सॉल्व करें तो एल एल कैंसिल आउट होके L to the power zero हो जाएगा, और एम और टी तो है ही नहीं है, तो क्या लिख सकते हैं इसको, M power zero L to the power zero T to the power zero, ये, और इसको हम कहते हैं विमाहीन राशि। इस प्रकार से कोण क्या है, विमाहीन राशि है। कोण का कोई डायमेंशन नहीं होता, बट उसका मात्रक होता है। कोण एक ऐसा अद्भुत चीज है जो विमाहीन है, उसका कोई डायमेंशन नहीं होता, डायमेंशनल फार्मूला नहीं होता, लेकिन उसका मात्रक होता है, इसीलिए इसको पूरक मात्रक कहा जाता है। ये मैंने प्रीवियस क्लास में भी आपसे डिस्कस किया था। कुछ और एग्जाम्पल हम देख लेते हैं, जैसे, जैसे हम यहाँ पर देख लेते हैं, मान लो विकृति। हालांकि विकृति अभी आप लोग के लिए नया चीज सुनने को मिल रहा है, लेकिन आगे तो पढ़ना ही है, सुन लो। विकृति बराबर होता है लंबाई में परिवर्तन बटे प्रारंभिक लंबाई, लंबाई में परिवर्तन बटे प्रारंभिक लंबाई, लंबाई में परिवर्तन स्पेस थोड़ा छोटा हो गया। विकृति बराबर लंबाई में परिवर्तन, लंबाई में परिवर्तन बटे प्रारंभिक लंबाई। तो लंबाई में परिवर्तन बटे प्रारंभिक लंबाई मतलब दोनों एल हो गए, ये भी एल हो गया, ये भी एल हो गया, दोनों कैंसिल आउट हो गए, तो क्या हो गया, M naught L naught T naught, ये होता है विकृति का। तो विकृति भी क्या है, विमाहीन राशि है। इस प्रकार से, इस प्रकार से हम समझ सकते हैं, ठीक है। इस प्रकार से आप देख सकते हो कि जो विकृति है वह भी क्या है, एक विमाहीन राशि है। और विमाहीन राशि होने के कारण इसका देखो ये ऐसा है कि इसका कोई मात्रक भी नहीं होता, विकृति का कोई मात्रक भी नहीं होता। इन दोनों में वही अंतर है, कोण और विकृति में। कोण और विकृति में बेसिक डिफरेंस ये है कि कोण क्या है, विमाहीन राशि है लेकिन उसका मात्रक होता है, लेकिन विकृति क्या है, विमाहीन राशि है और मात्रक भी नहीं होता उसका, इसीलिए कोण को पूरक मात्रक कहा गया। देखो डायमेंशन फार्मूला जो जरूरी होता है वो ये है कि आपको कॉम्पिटिटिव के अकॉर्डिंग यदि आपको तैयार होना है तो सबसे पहले क्या करो, आप जितने भी तरह के, सबसे पहले जितने भी तरह के कांस्टेंट हैं वो सभी कांस्टेंट के डायमेंशन फार्मूला आप लोग याद कर लो, ठीक है। जितना भी कांस्टेंट है वो सभी कांस्टेंट का आप डायमेंशन फार्मूला आप याद कर लो। मैं आपको नेक्स्ट क्लास में कुछ इंपॉर्टेंट डायमेंशन फार्मूला प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में मैं आपको कुछ डायमेंशन फार्मूला प्रोवाइड करा दूंगा, वो आप याद कर लेना। कुछ इंपॉर्टेंट डायमेंशन फार्मूला का लिस्ट आप यहाँ पर देख रहे हो, तो ये आप लर्न कर लो। अभी तो फिलहाल आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, और स्क्रीनशॉट लेने के बाद, ठीक है, जिनके पास नहीं है, ये स्टार्टिंग में देखो सब मैं कल समझा दिया था, ये पूरा आपको निकाल के मैं बता दिया था ना, इसको और आपको एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है। मैंने आपको क्षेत्रफल का निकालना, आयतन, घनत्व, अपेक्षित घनत्व सब लिखा हुआ है। देखो वेग या चाल, त्वरण, रेखीय संवेग और बल, इसमें से मैंने बहुत से डायमेंशन फार्मूला को आपको प्रीवियस क्लास में निकाल के बताया था, तो आप ये स्क्रीनशॉट ले लो, कर लियो, बहुत अच्छी बात है। क्योंकि एक बात आप नोट कर लो, जब तक आपको डायमेंशन फार्मूला याद नहीं रहेगा तब तक आप उसके एप्लीकेशन कैसे पढ़ेंगे। जब तक आप लोग को डायमेंशन फार्मूला याद नहीं रहेगा तब तक आप अनुप्रयोग नहीं पढ़ सकते, इसलिए आपको सबसे पहले ये याद रहना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट स्लाइड में देखो, आवेग बल गुणित समय फार्मूला भी हमने लिख दिया है, M L T to the power minus one, कार्य बराबर बल गुणित विस्थापन, M L square T to the power minus two, ऊर्जा शक्ति, ठीक है, आवेग कार्य ऊर्जा शक्ति दाब प्रतिबल विकृति प्रत्यास्थता गुणांक, ये सब आप देख लो। एक्सप्लेन मैंने इसके पहले वाले क्लास में कर दिया था। कुछ स्टूडेंट यदि आज इस क्लास में न्यू आए होंगे तो वो इसके ठीक पहले वाले वीडियो को देख लेंगे, क्योंकि सबको निकालना मैंने आपको सिखा दिया था। आज मैं दे रहा हूं उसका कलेक्शन, सभी इंपॉर्टेंट मैंने लिख दिया है स्टार्टिंग का, जो भी आपको इलेवंथ में जरूरत पड़ेगा। पृष्ठ तनाव, पृष्ठ तनाव क्या है, पृष्ठ ऊर्जा, स्प्रिंग का बल नियतांक, कोण मैं निकाल के बताया था, कोणीय वेग, कोणीय त्वरण, जड़त्व आघूर्ण, कोणीय संवेग, ये आप धीरे धीरे याद कर लेना। ओके, एंड नेक्स्ट ये आवृत्ति बराबर एक बटे आवर्तकाल, M to the power zero, L to the power zero, T to the power minus one. गुरुत्वाकर्षण नियतांक G equal F D square upon M one into M two formula है, और ये है इसका डायमेंशन फार्मूला। ये तो कई बार नीट में पूछा जा चुका है, ये गुरुत्वाकर्षण का डायरेक्ट कई बार नीट में पूछा जा चुका है। ओके, तो ये हमारे डायमेंशन फार्मूला है, और ये डायमेंशन फार्मूला जब तक आपको याद नहीं रहेगा, जब तक ये डायमेंशन फार्मूला आप याद नहीं करोगे, तब तक आप इसके एप्लीकेशन का क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाओगे। इसलिए इसको आप लोग सबसे पहले याद कर लेना, और फिर हम स्टार्ट करते हैं इसके अनुप्रयोग। चलिए अब ध्यान दीजिए इधर, विमी विश्लेषण के अनुप्रयोग। तो वास्तव में होता क्या है कि हमारा जो विमी सूत्र हमने जो तैयार किया यहाँ पर, ये हमारे physics में किस काम आता है। कल मेरे पढ़ाते समय बहुत से स्टूडेंट लोग चैट में कमेंट्स कर रहे थे कि सर इसका उपयोग बता दो। तो उपयोग तो हमको इसको पढ़ना ही है, उपयोग इसका सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। लेकिन सबसे पहले जब आपको भौतिक राशि का डायमेंशनल फार्मूला याद नहीं रहेगा तो उपयोग कैसे आप करोगे उसका? याद रहेगा तभी आप उपयोग कर पाओगे। इसलिए सबसे पहले इसको आपको लर्न कर लेना है। कल मैं आपको वर्क दिया था, बाय the way आप कर पाए अच्छी बात है, नहीं कर पाए तो आज मैंने उसका लिस्ट दे दिया, अब कर लेना, ठीक है। चलिए तो हम स्टार्ट करें। इसका पहला एप्लीकेशन, भौतिक राशियों की शुद्धता की जांच करना। पहला एप्लीकेशन सबसे इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है। आपके स्कूल में एग्जाम में क्वेश्चन कैसे आएगा इस पर, इस पर क्वेश्चन पूछा जाएगा कि विमी समीकरण की सहायता से भौतिक समीकरणों की शुद्धता की जांच किस प्रकार की जाती है, ये आप समझाइए। या कोई आपको दे देगा एक फार्मूला और बोलेगा इसको चेक करके बताओ कि यह भौतिक राशियों के बीच में जो संबंध है, जिसको हम सूत्र भी कहते हैं, भौतिक राशियों का जो समीकरण है, भौतिक समीकरण ही फार्मूला कहलाते हैं, सूत्र कहलाते हैं, तो उसका हमको क्या करना है, चेक करना है, ठीक है। तो इसका हम एक एग्जाम्पल देखते हैं कि कैसे करता है, कैसे शुद्धता की जांच करता है। तो मान लो अपने पास कोई भी एक भौतिक राशियों पर संबंध है, समीकरण है, ठीक है, वो हम लिख लेते हैं। तो जैसे आपके अप्रोच का मैं फार्मूला लिखता हूं, मान लो अपने पास कोई समीकरण है S equal U T plus one upon two A T square. ये क्या है, एक भौतिक राशि में संबंध है जिसको हम गति के द्वितीय समीकरण के नाम से जानते हैं। अब मान लो हमको डाउट आ रहा है कि ये जो समीकरण है वो शुद्ध है कि नहीं, मतलब इसमें कोई मिस्टेक तो नहीं है।
ये हमको डाउट आ रहा है। तब हम क्या करेंगे, इसकी सहायता से इसकी जांच कर लेंगे। किस प्रकार से इसकी जांच कर लेंगे देखो, तो उसके लिए क्या किया जाता है, ध्यान से सुनो। इसमें जितनी भौतिक राशियों का उपयोग किया गया है, इसमें जितनी भी भौतिक राशियों का उपयोग किया गया है, सबसे पहले हम उन भौतिक राशियों के डायमेंशन फार्मूला लिखेंगे। तो सबसे पहले उसमें देखो क्या है, एस, एस पहला एस, नंबर देने की जरूरत नहीं है। एस क्या है यहाँ पर, विस्थापन, विस्थापन ब्रैकेट में लिख दिया एस की विमा। ये लिखने का तरीका है, मैं कंप्लीट आपको डिटेल लिख के बता रहा हूं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो भौतिक राशियों का इसमें उपयोग हुआ है उन भौतिक राशियों का हम विमा इसमें लिखते जाएंगे। तो सबसे पहले हमने लिख लिया क्या, विस्थापन एस की विमा, जो कि क्या होता है M naught L T naught, क्योंकि यह लंबाई है और लंबाई की विमा को हम क्या करेंगे, सीधे सीधे इस प्रकार से लिख सकते हैं। ओके, अब देखो दूसरा क्या है, यू। यू क्या है, वेग। वेग यहां पर यू वेग है की विमा, इसकी विमा लिखेंगे। इसका विमा कितना हो जाएगा, M naught L T to the power minus one. अब जैसे मैंने आपको यहां पर बोला कि यदि आपको विमी सूत्रों का पता नहीं है तो आप कैसे लिखोगे, मैं बोल रहा हूं कि इसकी शुद्धता की जांच करने के लिए इसमें जितनी भौतिक राशि का उपयोग हुआ है सभी भौतिक राशियों का विमा आपको लिखना पड़ेगा। और मान लो आपको याद नहीं है तो आपको जब वो याद नहीं रहेगा तो उसको आप लिख नहीं पाओगे, इसलिए इसको याद करना जरूरी है। उसके बाद टी, टी क्या है, समय। यहां पर समय जो कि स्मॉल टी से प्रदर्शित किया गया है की विमा, इसकी विमा लिख लो। तो समय की विमा क्या होता है, एम not L not और टी, ये हो जाएगा। इसके बाद ए क्या है, त्वरण। तो त्वरण है क्या, ए, त्वरण ए की विमा, त्वरण ए की विमा तो हो जाएगा M naught L T to the power minus two. तो सबसे पहले हमको क्या करना है कि जो भी सूत्र के शुद्धता की जांच करना है, जो भी सूत्र के शुद्धता की जांच करना है उसमें जितना भी भौतिक राशि आया हुआ है उसके सबके हमको क्या करना है, डायमेंशन फार्मूला को लिखना है। ठीक है, अब इसके बाद क्या करना है, देखो सबका सूची बनाने के बाद आपको जो संबंध दिया गया है चेक करने के लिए उसके लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड का अलग-अलग अपने को बीमा निकालना है। लेफ्ट हैंड साइड का डायमेंशन निकालना है और राइट हैंड साइड का डायमेंशन निकालना है। ठीक है, तो यहां पर देखो सबसे पहले हम निकाल लें लेफ्ट हैंड साइड की बीमा, लेफ्ट हैंड साइड की बीमा।
तो लेफ्ट हैंड साइड की विमा बराबर देखो, लेफ्ट हैंड साइड में क्या है, एस है, और एस की विमा हमने लिखा है ये, तो लेफ्ट हैंड साइड की विमा को यहाँ पर लिख देते हैं तो हो जाएगा M naught L T naught. ये हो गया लेफ्ट हैंड साइड की विमा। अब इसी तरह हमको निकालना है राइट हैंड साइड की विमा। तो अब हम निकालते हैं राइट हैंड साइड की विमा। जब हम राइट हैंड साइड की विमा निकालेंगे तो राइट हैंड साइड में बहुत से क्वांटिटी हैं, तो जो जो क्वांटिटी यहाँ पर है सभी क्वांटिटी के डायमेंशन फार्मूला को हम लिखेंगे। सबसे पहले u, तो u का विमा क्या है, M naught L to the power minus one, M naught L T to the power minus one, ये हो गया u। U के साथ फिर मल्टीप्लाई हुआ है t, तो समय t की विमा, t का विमा कितना होया लिखा है हमने M naught L naught T, ये हो गया, प्लस वन अपॉइंट टू को वन अपॉइंट टू लिख लेंगे। इसके बाद ए त्वरण है, तो त्वरण की विमा लिखा है M naught L T to the power minus one, M naught L T to the power minus two, sorry T to the power minus two, और उसके बाद टी का स्क्वायर, तो टी ये है, ये हो जाएगा M naught L naught T और इसका स्क्वायर। ये हो गया राइट हैंड साइड की विमा। अब आगे इसको सॉल्व किया जाए तो सॉल्व कैसे करेंगे, यहाँ पर इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन हो रहा है, तो मल्टीप्लिकेशन में घातांक नियम से क्या होता है कि आधार समान होता है तो घात आपस में जुड़ते हैं। तो घात को यहाँ पर हम जोड़ेंगे तो यहाँ पर m का घात शून्य है, यहाँ पर भी m का घात शून्य है, तो दोनों का योग भी शून्य हो जाएगा, तो m to the power zero होगा। इसके बाद इन टू देखो, L का घात यहाँ पर वन है और यहाँ पर जीरो है, तो L ही रहेगा वो। इसके बाद t का घात माइनस वन है और यहाँ पर प्लस वन है, तो minus one plus one, minus one plus one क्या हो जाएगा, जीरो, तो t to the power कितना हो जाएगा, जीरो, ये हो गया प्लस। अब आगे देखो वन अपॉइंट टू, अब इसका इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो एम नाट और यहाँ पर एम का जीरो, ये जीरो, तो एम तो जीरो ही रहेगा। अब एल के बारे में देखो, यहाँ पर एल का घात एक है और यहाँ पर एल का घात जीरो है, तो जीरो प्लस वन वन होगा, मतलब एल हो गया। और यहाँ पर देखो टी का पावर माइनस टू है, लेकिन यहाँ पर जब ब्रैकेट को ओपन करेंगे तो टी का पावर वहाँ पर प्लस टू आएगा, तो minus two plus two, minus two plus two zero होगा, तो इसका पावर कितना हो गया, जीरो। अब देखो दोनों चूंकि सेम चीज है, ये दोनों सेम चीज है, तो दोनों आपस में ऐड हो जाएंगे, तो ये है एक और ये है एक बटे दो, one plus one upon two three upon two होता है। तो यहाँ पर हम इसको क्या लिख सकते हैं फिर, that equal three upon two M naught L T naught, ये हो जाएगा। अब यहाँ पर एक महत्वपूर्ण बात ध्यान देना कि तीन बटे दो क्या है, कांस्टेंट है। तीन बटे दो एक न्यूमेरिक वैल्यू है, आंकिक मान है, एक नियतांक है, और उसकी कोई विमा नहीं होती, ठीक है, उसकी कोई विमा नहीं होती, इसलिए हम इसको क्या करेंगे, हटा देंगे और तब हमको क्या मिल जाएगा, बचा हुआ क्वांटिटी ये मिल जाएगा M naught L T naught. ये देखो सपोज ये रिलेशन नंबर फर्स्ट है और ये सपोज ये रिलेशन नंबर सेकंड है। अब आप रिलेशन फर्स्ट और सेकंड को देखो, रिलेशन फर्स्ट को देखो कि लेफ्ट हैंड साइड की जो विमा है, लेफ्ट हैंड साइड की विमा M naught L T naught, और यहाँ पर देखो राइट हैंड साइड की विमा, ये राइट हैंड साइड की विमा है जो कि M naught L T naught है, और देखो दोनों आपस में बराबर हैं, ये दोनों आपस में बराबर हैं। तो ये कॉन्सेप्ट ये कहता है कि किसी भी, किसी भी फिजिकल क्वांटिटीज में, किसी भी भौतिक राशियों में जो संबंध होता है उस संबंध में चूंकि वो समीकरण है तो समीकरण के दो पक्ष होंगे, लेफ्ट हैंड साइड होगा, राइट हैंड साइड होगा। तो आप लेफ्ट हैंड साइड का डायमेंशन निकालो और राइट हैंड साइड का डायमेंशन निकालो, यदि दोनों डायमेंशन आपस में बराबर हो जाते हैं तो वह समीकरण शुद्ध है, मतलब सही है, सत्य है। और यदि दोनों आपस में बराबर नहीं होंगे तो वह समीकरण गलत है, क्योंकि समीकरण को बैलेंस होना जरूरी है। जितना लेफ्ट हैंड साइड में वैल्यू होगा उतना वैल्यू राइट हैंड साइड में होगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं नेक्स्ट स्लाइड में, नेक्स्ट स्लाइड में लिख देते हैं चूंकि, चूंकि लेफ्ट हैंड साइड की विमा बराबर राइट हैंड साइड की विमा, ऐसा हमको बराबर लास्ट में लिखना जरूरी है। चूंकि लेफ्ट हैंड साइड की विमा बराबर राइट हैंड साइड की विमा, जो कि क्या निकला है, M naught L T naught, ये निकला है, और दोनों आपस में बराबर हैं। तो फिर लिख सकते हैं अतः दिया गया समीकरण, अतः दिया गया समीकरण क्या है, शुद्ध है या सत्य है भी लिख सकते हैं। ये हो गया, आ गया समझ में। तो ये बहुत आसान काम है। इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि सबसे महत्वपूर्ण बात इसमें आपका यह है कि आप को जो रिलेशन दिया गया है उस रिलेशन में जितनी भौतिक राशियों का उपयोग किया गया है उनका डायमेंशन फार्मूला पता है कि नहीं। इसीलिए मैं आपको डायमेंशन फार्मूला याद करने के लिए बोला। ओके, तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि डायमेंशन फार्मूला याद करना क्यों जरूरी है। फिर आप उसका एप्लीकेशन बना ही नहीं पाएंगे, काम तो बहुत आसान है। ओके, तो इस तरह से आप इसको चेक करोगे। आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लो। ओके, क्लियर यहां तक? चलिए नेक्स्ट हमारा एप्लीकेशन है, देखो to derive relations between physical quantities, विभिन्न भौतिक राशियों के मध्य संबंध स्थापित करना।
To derive relation between physical quantities, English में शॉर्ट में लिख दिया है। विभिन्न भौतिक राशियों के मध्य संबंध स्थापित करना, ये सेकंड एप्लीकेशन है। और इस एप्लीकेशन में हमको क्या करना है, फिजिकल क्वांटिटीज के बीच में हमको रिलेशन बनाना है। मतलब कुल मिला के आप क्या समझ सकते हो कि आपको यहाँ पर फार्मूला डिराइव करना है। ओके, तो विभिन्न भौतिक राशियों के मध्य हमको संबंध स्थापित करना है। उसके लिए हमने नीचे एक क्वेश्चन लिखा हुआ है, देखो पहले इसका कॉन्सेप्ट आप समझ लो। जितने भी फार्मूले physics में हैं, वैसे इसका लिमिटेशन है, आगे मैं डिस्कस करूंगा उस पर, पहले आपको समझा लूं। तो उन भौतिक राशियों में जो संबंध बनाया गया है, जिसको हम क्या कहते हैं, सूत्र कहते हैं, तो हम विमीय समीकरण की सहायता से हम सूत्र भी स्थापित कर सकते हैं। पहले हमने देखा कि हमारे पास जो भौतिक राशियों में संबंध है उसका हमने जांच किया कि सही है कि नहीं। अब हम भौतिक राशियों में संबंध भी स्थापित कर सकते हैं। तो उसके लिए हमने यहाँ पर एक क्वेश्चन लिखा हुआ है। यह क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनो। किसी सरल लोलक का आवर्तकाल, जिसको हम कैपिटल टी से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, उसकी प्रभावी, प्रभावी लंबाई जो कि एल से प्रदर्शित किया गया है, गुरुत्वीय त्वरण स्मॉल जी पर निर्भर करता है। तो विमीय विधि से सरल लोलक के आवर्तकाल का व्यंजक ज्ञात कीजिए। ये हमारा क्वेश्चन है। अब इसके क्वेश्चन के सॉल्यूशन को ध्यान से समझना। देखो हमको क्वेश्चन में क्या बोला है कि एक फिजिकल क्वांटिटी ऐसा है जो और फिजिकल क्वांटिटीज पर डिपेंड है, आश्रित है, उस पर निर्भर करता है। तो कौन निर्भर करता है? आवर्तकाल। किस किस पर निर्भर करता है? ये जो आवर्तकाल है यह निर्भर करता है किस पर? उसकी प्रभावकारी लंबाई पर और उसके गुरुत्वीय त्वरण पर। इस प्रकार से जो आवर्तकाल है वह दो चीजों पर निर्भर करता है। तो इसको लिखने का तरीका क्या होता है, जो निर्भर करता है वह लेफ्ट साइड में रहेगा और जिन जिन चीजों पर वह निर्भर करता है उसको राइट साइड में लिखा जाता है। मतलब यहां इसको कैसे लिखेंगे अपन, आवर्तकाल निर्भर करता है तो लेफ्ट में लिख दो उसको अकेले, फिर प्रोपोर्शनल का साइन लगाओ, प्रोपोर्शनल का अनुक्रमानुपाती का चिन्ह लगाओ। इसके बाद जो जो फिजिकल क्वांटिटीज आया है, जैसे लंबाई आया है तो एल, उसके बाद गुरुत्वीय त्वरण आया है जी, इसको लाइन से आप लिखते जाओ। बहुत ध्यान से समझना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ध्यान से समझना है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और मैं जानता हूँ ध्यान से नहीं समझोगे तो आगे चल के इसमें बड़ी परेशानी होने वाली है आपको। और एक समझ गए तो कोई भी क्वेश्चन आप बना लोगे। मान लो इसमें और फिजिकल क्वांटिटीज होता, तीसरा होता, चौथा होता, और भी होते, तो उनको इंटू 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 करके जितने भी हैं सबको लिखे जाते हैं। लेफ्ट साइड में अकेला वो रहेगा जिस पर निर्भर करता है और राइट साइड में वो सब रहेंगे जो उन पर निर्भर करते हैं। अब इसके बाद क्या करना है, इसके पावर में लिखना है ए।
इसके पावर में लिखना है बी, और कोई रहता तो उसके पावर में सी, और कोई रहता तो उसके पावर में डी, ऐसा हम लिखते जाते हैं। क्लियर? अब इसके बाद हम इसको सॉल्व कैसे करते हैं, दैट इंप्लाइज इसको हम सॉल्व कर लें तो t इक्वल टू एक कांस्टेंट का मल्टीप्लाई करेंगे, ये कांस्टेंट k हो गया और ये हो गया L to the power A और g to the power B, इसका दे दो रिलेशन नंबर फर्स्ट। आगे का काम क्या है, जैसे मैंने अभी आपको बताया कि इसमें जितने भी फिजिकल क्वांटिटीज, जितने भी भौतिक राशियों का उपयोग किया गया है, सभी भौतिक राशियों का हम वन बाय वन क्या लिखेंगे, डायमेंशन फार्मूला लिखेंगे। ठीक है, अब इसके आगे हमको क्या करना है, जैसे ही हम ये संबंध लिखेंगे तो इसमें जितनी भौतिक राशियों का उपयोग हुआ है उन सभी भौतिक राशियों का हम डायमेंशनल फार्मूला लिखेंगे, उसका विमीय सूत्र लिखेंगे जो कि जरूरी होता है। तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे यहाँ पर, टी समय है, जो कि क्या है, समय है, तो समय टी की विमा, समय टी की विमा जो कि हो जाएगा m to the power zero, L to the power zero और टी, ये हो जाएगा। उसके बाद क्या तो कांस्टेंट है एल जो कि लंबाई है, लंबाई एल की विमा, इसका विमा क्या होगा, एम, ये सबको स्क्वायर ब्रैकेट में लिखना है, ठीक है, m to the power zero L T to the power zero, ये होगा। उसके बाद त्वरण, जी गुरुत्वीय त्वरण है और त्वरण मतलब त्वरण ही है, चाहे कोई सा भी त्वरण हो, तो गुरुत्वीय त्वरण की विमा ये, ये हो जाएगा m naught L T to the power minus two, ये होगा ऐसा। तो जब हम इस विमा को लिख लेंगे, तीनों विमाओं को लिख लेंगे, इसके बाद जो हमारा रिलेशन नंबर फर्स्ट है उसमें हम इसको पुटअप कर देंगे, ठीक है। तो therefore from first, from first हम फर्स्ट में यदि सब वैल्यू को पुटअप कर दें तो क्या हो जाएगा, के को आप यहाँ पर छोड़ सकते हो क्योंकि के का यहाँ पर कोई मतलब नहीं है, वो कांस्टेंट है, कांस्टेंट का कोई डायमेंशन फार्मूला होगा नहीं, ठीक है। तो अब टी का हम विमा लिखेंगे तो टी के विमा m naught L naught T, तो लेफ्ट हैंड साइड में हम लिखेंगे m to the power zero, L to the power zero और टी, ये हो जाएगा, ठीक है। किसकी विमा, टी की विमा। अब इसके बाद लिखेंगे एल, तो दैट इक्वल एल का विमा, एल का विमा माने लंबाई है, उसका पावर ए, तो ये हो जाएगा m naught L T to the power zero, इसका पावर ए, ये होगा। उसके बाद गुरुत्वीय त्वरण तो हो जाएगा m naught L T to the power minus two, इसका पावर बी, ऐसा होगा। दैट इंप्लाइज अब इसको सॉल्व करो तो m naught L naught T ये होगा, that equal m to the power zero, ये एल का पावर ए, एल का पावर बी, तो यहाँ पर हो जाएगा एल का पावर ए प्लस बी, दोनों ऐड होने के बाद, और यहाँ पर देखो टी, तो टी का पावर तो यहाँ जीरो और यहाँ पर माइनस टू बी, तो माइनस टू बी, इस तरह से होगा। क्लियर? तो अब देखो दोनों साइड से, अब दोनों साइड से हम क्या करेंगे, ए बी और सी, मतलब m का पावर l का पावर t के पावर का तुलना करेंगे, ठीक है। तो m, l तथा t के घातों की तुलना करने पर मैं नेक्स्ट स्लाइड में लिखता हूं यहाँ पर m, l तथा t के घातों की तुलना। यदि हम इसके घातों की तुलना करें तो घातों की तुलना करेंगे तो यहां से क्या होगा, m तो जीरो है, m तो जीरो है, जीरो तो जीरो के बराबर होगा ही। यहां पर l का घात <coughs> जीरो है, <coughs> यहां पर l का घात a plus B है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा यहां से a plus B equal to zero ये होगा। और यहां पर देखो t का पावर माइनस टू बी है और यहां पर t का पावर कुछ नहीं है, मतलब वन है, तो माइनस टू बी किसके इक्वल हो जाएगा, वन के। तो क्या हो जाएगा यहाँ पर minus two b minus two b equal to one. अब इसको हम सॉल्व करें तो that implies b equal to minus one upon two होगा। ये b का मान निकल गया। इसलिए यदि इस मान को हम यहाँ पर पुटअप कर दें तो a minus one upon two equal to zero, तो a equal to one upon two होगा। इस तरह से a का वैल्यू टू हो जाएगा ये। अब जब इस वैल्यू को हम निकालेंगे तो इस वैल्यू को हम क्या करेंगे, कहीं पर पुटअप कर देंगे। कहाँ पर पुटअप कर देंगे, समीकरण नंबर एक पर। ये समीकरण नंबर एक पर हम पुटअप कर देंगे। यहाँ पर जब इसके वैल्यू को पुटअप करेंगे ए और बी का तो हमको संबंध प्राप्त हो जाएगा, ठीक है। तो इसलिए एक्स से देयरफॉर फ्रॉम फर्स्ट, यदि हम फर्स्ट में इसका वैल्यू पुटअप करें तो क्या हो जाएगा, t equal to के L का घात एक बटे दो और g का घात माइनस एक बटे दो। हमने ये a और b के वैल्यू को वहां पर रख दिया। तो that implies अब इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, t equal to k into L का घात एक बटे दो और अपान g नीचे में चला आएगा पावर को प्लस करने के लिए, तो g का घात वन अपान टू। देयरफॉर इसको हम लिख सकते हैं t equal to के, दोनों को कंबाइन हम रूट के अंदर लगा दें तो अंडर रूट हो जाएगा और L अपान g। तो t बराबर k under root L upon g। ये क्या है, सरल लोलक के दोलन काल का फार्मूला होता है। यह सरल लोलक के दोलन काल का फार्मूला होता है। लेकिन इस फार्मूला में एक आप अधूरापन देख रहे होगे, वो ये है कि यहाँ पर जो k आया है, ये जो k आया है, वास्तव में जब हम सरल लोलक के दोलन काल का सूत्र पढ़ेंगे, अभी इसी क्लास में हमको पढ़ना है दोलन के चैप्टर में, लास्ट में हमारा दोलन का चैप्टर वहां पर पढ़ना है, तो उसका जो फार्मूला होता है टी का, तो टी का जो फार्मूला है टी इक्वल टू ये होता है two pi under root of L upon G, ये फार्मूला होता है वास्तव में। तो यहाँ पर आप देखो ये के है और यहाँ पर क्या है टू पाई है। तो ये क्या है, डायमेंशन फार्मूला का एक लिमिटेशन है। लास्ट में हम उस पर और डिटेल में डिस्कस करेंगे कि विमी सूत्र की अपनी एक सीमा है। सीमा मतलब किस हद तक वो काम करता है। तो इसका काम करने का जो लिमिटेशन है वो ये है कि यह कांस्टेंट का वैल्यू नहीं बता सकता। मतलब जब हम भौतिक राशियों में संबंध स्थापित करते हैं तो भौतिक राशियों में संबंध स्थापित करने के बाद जो फार्मूला आता है तो उस फार्मूला में जो नियतांक आता है उसका वैल्यू ये नहीं बता पाता। देखो इसमें के आया जबकि वास्तव में आना चाहिए टू पाई, तो इसकी सीमा है। कई बार पर कई बार क्या होता है एग्जाम में टीचर्स पूछते हैं कि विमी समीकरण की या विमी सूत्र के सीमाएं लिखो। तो यहाँ पर एक पॉइंट हमको ये लिखना है कि विमी समीकरण की सहायता से जब हम भौतिक राशियों में संबंध स्थापित करते हैं तो हमको कांस्टेंट का जो वैल्यू होता है नियतांक का वो ज्ञात नहीं हो पाता। तो दो एप्लीकेशन हो गए। इस प्रकार से हम और भी इस पर डिस्कस करेंगे आगे अपन इसकी सीमाओं पर। तो ये हो गया भौतिक राशियों में संबंध स्थापित करना, ठीक है। तो ये है दूसरा एप्लीकेशन, ये दूसरा एप्लीकेशन है विभिन्न भौतिक राशियों के मध्य संबंध स्थापित करना। ओके, कोई प्रॉब्लम? टू पाई कांस्टेंट है, बिल्कुल टू पाई यहां पर कांस्टेंट है। चलिए इसके बाद हम पढ़ेंगे इसका तीसरा एप्लीकेशन। चले आगे, फिर स्क्रीनशॉट लेना है तो आप ले सकते हैं और इस स्लाइड का भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ओके, नेक्स्ट नेक्स्ट एप्लीकेशन है एक पद्धति के मात्रकों को दूसरी पद्धति के मात्रों में परिवर्तित करना। इसका मतलब क्या हुआ, हमारे पास जैसे सीजीएस में दिया हुआ है उसको एमकेएस में चेंज करना, या एमकेएस में दिया हुआ है उसको सीजीएस में चेंज करना। मतलब एक सिस्टम को हमको दूसरे सिस्टम में, दूसरे पद्धति में चेंज करना होता है, तो इसकी सहायता से हम इसको चेंज कर सकते हैं। तो उसके लिए जो फार्मूला यूज किया जाता है वो फार्मूला सबसे पहले मैं लिख रहा हूं। इसके लिए जो फार्मूला हम यूज करेंगे चेंज करने के लिए, वो फार्मूला क्या होता है, देखो ये फार्मूला है N two equal N one under bracket L one upon L two का पावर ए, फिर M one upon M two का पावर बी और T one upon T two, T one upon T two का पावर सी। ये इसका एक फार्मूला है। इस फार्मूला का आप याद करोगे और इसके बाद मैं आपको ये बता दूं कि इस फार्मूला में कौन-कौन सा वैल्यू क्या है। तो ध्यान रखना, यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि यहाँ पर इस फार्मूला में यहाँ करके मैं लिख रहा हूँ जितना भी एन वाला वैल्यू है, N one, L one, M one, T one, ये सब क्या है? यह है दिया गया मात्रक, यह है दिया गया मात्रक। दिया गया मात्रक का मतलब क्या हुआ? जो आपको क्वेश्चन में देगा वो मात्रक है, जो आपको क्वेश्चन में दिया जाएगा वो मात्रक है वन। इसके बाद देखो N two, N two, L two, M two, T two, ये कौन सा मात्रक है? यह ज्ञात करने वाला मात्रक है, ज्ञात करने का मात्रक या जिसमें बदलना है उसका मात्रक। ये आप लिख लो पहले। ये चीज यदि आपको याद नहीं रहेगा तो आप एक मात्रक को दूसरे मात्रक में नहीं बदल पाएंगे, ठीक है। तो पहले आपको ये सूत्र याद करना है, ये वाला सूत्र पहले याद करना है। उसके बाद हम एक एग्जाम्पल देखते हैं और एग्जाम्पल के सहायता से हम समझते हैं कि कैसे हम एक मात्रक को दूसरे मात्रक में चेंज करते हैं। चलिए, तो इसके लिए हम एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। एग्जाम्पल में सबसे पहले आप देखो, कुछ मैं एक, एक एग्जाम्पल से आपको सब समझ में आ जाएगा। मान लो हम निकालना चाहते हैं कि एक जूल को अर्ग में परिवर्तित करना है, एक जूल को, एक जूल को अर्ग में परिवर्तित, ऐसा क्वेश्चन है अपने पास, कीजिए। हमको क्वेश्चन ये दिया कि एक जूल को अर्ग में परिवर्तित कीजिए या एक जूल बराबर कितना अर्ग होता है ये हमको निकालना है। मान लो हमारा ये क्वेश्चन है, बहुत फेमस एग्जाम्पल है, जनरली ये एग्जाम्पल स्कूल में पूछे, पूछते हैं टीचर्स और इससे आपको सब समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो एक जूल बराबर कितना अर्ग होता है ये हमको जानना है। तो अब इसको हल कैसे करेंगे, देखो इसको हल करने के लिए सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए, इसको हल करने के लिए सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि ये जो जूल दिया है वह किसका मात्रक है और किस पद्धति में है। तो ये चीज आपको याद नहीं रहेगा तो नहीं बनेगा। इसीलिए मैं आपको स्टार्टिंग से बोल रहा हूं कि मात्रक और विमा आपको याद रहना चाहिए। जब तक आपको भौतिक राशियों का मात्रक याद नहीं रहेगा, विमा याद नहीं रहेगा, जो शुरुआत में मैंने चार्ट में दिया, तो फिर आगे तो उसके एप्लीकेशन का आप बना ही नहीं पाएंगे। इसलिए आपको शुरुआत वहीं से करनी है, ठीक है, जो मैं आपको रेगुलर ये बात आपको बता रहा हूँ। तो सबसे पहले हम देखें कि जूल क्या है, किसका मात्रक है, जूल किसका मात्रक है बताइए।
सुनील राजभर ने तो आंसर भी दे दिया। ओके सुनील, वेरी गुड। किसका मात्रक है? कार्य का या ऊर्जा का। कार्य या ऊर्जा एक ही मतलब है, ठीक है, दोनों एक ही मतलब, कार्य ऊर्जा के बराबर होता है। तो जूल ये है, किसका मात्रक है ये? ऊर्जा का मात्रक। और किस पद्धति में है? यह है एम के एस पद्धति में। जूल ऊर्जा का मात्रक है और एम के एस पद्धति में है, मतलब वो आपको दिया गया है, ठीक है, वो आपको दिया गया है और उसको आपको बदलना है किसमें? अर्ग में बदलना है, जो कि सी जी एस में होता है, ठीक है। तो जूल और अर्ग किसमें है? सी जी एस में है ये। तो आपको ध्यान रखना कि जूल में दिया हुआ है, मतलब एम के एस में दिया है, और अर्ग मतलब सी जी एस में बदलना है। कई बार स्टूडेंट इसको उल्टा कर डालते हैं, मान लो अर्ग को जूल में बदलने के लिए बोलता तो सब गड़बड़ हो जाता है। देखो, किसी चीज का सरल होना इस बात का संकेत नहीं है कि वो आपको हमेशा अच्छे से बन जाएगा। सरल चीजें भी कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर नहीं होने के कारण बड़ी परेशानी में डाल देते हैं, मिस्टेक कर देते हैं। इसलिए बहुत सावधानी से काम करना है कि दिया गया मात्रक को पहले आपको लिखना है। यहाँ मैं ब्रैकेट में लिख दिया हूँ, दिया गया मात्रक है, यह है दिया गया, ये आपको क्वेश्चन में दिया है और ये आपको क्या करना है, ज्ञात करना है। ये आपको समझाने के लिए सब मैं लिख रहा हूं, ज्ञात करना है। अब इसको सॉल्व कैसे करते हैं? सबसे पहले हम उस भौतिक राशि की विमा लिखते हैं जो बदलने के लिए दिया गया है। तो क्या है? ऊर्जा। तो ऊर्जा का विमी सूत्र, ऊर्जा का विमी सूत्र आप सबसे पहले लिखोगे। तो ऊर्जा का विमी सूत्र क्या होता है भाई? ऊर्जा का विमी सूत्र होता है कार्य के बराबर, मतलब M L T to the power minus two, ठीक है। कार्य बराबर बल गुणित बल गुणित त्वरण, कार्य बराबर बल गुणित सॉरी बल गुणित विस्थापन, क्या क्या बोल दिया। ऊर्जा आपको यदि याद ना हो तो कैसे निकाल लोगे आप? कार्य बराबर होता है बल गुणित विस्थापन, और बल का होता है M L T to the power minus two, और विस्थापन का एल, तो M L square T to the power minus two, M L square T to the power minus two, ये इसका विमी सूत्र होता है। इसलिए मैं आपको बोल रहा हूं कि आपको चार्ट में याद रहना चाहिए। जैसे यहाँ पर जो हम चार्ट इसीलिए दिए हैं आपको, देखो यहाँ पर ऊर्जा का आप देख लो, यहाँ पर ये दिया होगा कहीं पर खाली ऊर्जा, ये ऊर्जा कार्य करने की क्षमता M L square T to the power minus two. ये चार्ट इसीलिए तो लर्न करना है ना, या जरूरत पड़ने पर निकाल भी लेना है, दोनों तरीका सही है, या तो आपको निकालना आना चाहिए या तो याद रहना चाहिए। तो सबसे पहले हमने ऊर्जा का विमी सूत्र लिख लिया। अब क्या करेंगे, यहाँ पर देखो m का घात कुछ नहीं है, मतलब वन है, तो ये a का वैल्यू है, ये b का वैल्यू है, यह c का वैल्यू है। तो हम यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, यहाँ, यहाँ a बराबर एक, b बराबर दो और c बराबर माइनस टू, ऋण दो। ये, ये ए बी सी को आपको लिखना है। तो सबसे पहले ए बी सी का वैल्यू डिसाइड करना है। ए बी सी का वैल्यू डिसाइड करने के बाद जो सूत्र अभी मैं बताया, भाई देखो इसको कोई मौखिक लिख देगा कि सर एक जूल बराबर दस की घात सात अर्ग होता है, तो वो तो याद रहता है, लेकिन आपको यहाँ पर चार नंबर का प्रश्न पूछेगा तो ऐसा डिटेल में लिखना पड़ेगा ना, जैसे मैं बता रहा हूँ, इसलिए उसको आपको समझ में भी आना चाहिए कि बदलना कैसे है, ऐसा याद करके काम थोड़ी चलेगा। तो अब इसके लिए हम क्या लिखेंगे, फार्मूला लिखेंगे। हमको इसका सूत्र जो अभी मैं आपको बताया वो याद है, क्या फार्मूला बताया मैं, N two equal to N one under bracket M one upon M two का पावर ए और L one upon L two का पावर बी और T one upon T two का पावर सी। अब इस सूत्र में हम मान भरेंगे, दैट इक्वल इसको एन वन को अभी एन वन रहने दो, एम वन, अब एम वन क्या है देखो, दिया गया मात्रक क्या है, एम के एस है, दिया गया मात्रक एम के एस है, और एम के एस में जो द्रव्यमान का मात्रक है वो किलोग्राम होता है। तो अंश में क्या लिखोगे, वन के जी, एक वन के जी लिखोगे, और बटे टू को मैं क्या बताया, यहाँ फार्मूला में मैं आपको बताया कि वन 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 दिया गया मात्रक होता है और टू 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 क्या होता है, ज्ञात करने वाला मात्रक होता है। तो ज्ञात करने वाले मात्रक को हमेशा हर में लिखेंगे, दिए गए मात्रक को अंश में लिखना है और ज्ञात करने वाले मात्रक को हर में लिखना है, ये बात आप ध्यान रखना। तो ये क्या हो जाएगा, वन ग्राम हो जाएगा, वन ग्राम, क्योंकि सीजीएस में। अब ए, तो ए का मान कितना है यहाँ पर देखो वन, तो इसका पावर में वन लिखेंगे ऐसा। अब लंबाई देखो, तो लंबाई का एम के एस में मात्रा क्या होता है, मीटर, तो ऊपर में हो जाएगा one metre upon one centimetre ये, और बी का पावर कितना दिया हुआ है, दो, तो बी का पावर यहाँ पर टू हो गया। उसके बाद देखो सेकंड, तो ये, ये समय का मात्रक one second upon one second, one second upon one second, और इसका मात्रा कितना हो जाएगा, पावर माइनस टू। इस प्रकार से इसका पावर वन, इसका पावर टू, इसका पावर माइनस टू। अब इसको आगे हम सिंप्लीफाई कर देंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से इस प्रकार से हम क्या करेंगे, इसके वैल्यूज को पुटअप करते जाएंगे। तो जब इसको वैल्यू को पुटअप करेंगे तो क्या करेंगे, देखो that equal ये हो जाएगा N two equal to N two equal N one into. अब यहाँ पर हमको करना क्या है, ध्यान देना, यहाँ पर वन किलोग्राम है और हमको सीजीएस में चेंज करना है, तो किलोग्राम को अपन सीजीएस में चेंज कर देंगे तो एक हज़ार ग्राम हो जाएगा। तब हम इसको क्या लिख सकते हैं, वन थाउजेंड अपान वन और पावर में वन। इसी प्रकार से लंबाई को वन मीटर मतलब हंड्रेड सेंटीमीटर अपान वन, इसका पावर टू, और उसके बाद समय तो वन सेकंड अपान वन सेकंड और पावर माइनस टू। वैसे आप एक चीज़ ध्यान में रखना कि ये वाले टर्म का कोई मतलब नहीं होता, ये बकवास है, ये कोई भाग नहीं लेता मात्रा को चेंज करने में, कभी भाग नहीं लेता। क्यों नहीं लेता? क्योंकि हमेशा एक सेकंड बट एक सेकंड ही आएगा, क्योंकि सेकंड तो हर यूनिट में उसका मात्रा सेकंड है, और एक में एक कट के एक आ जाएगा, और एक का घात दुनिया का कोई सा भी नंबर हो एक ही रहेगा। तो कुल मिला के ये जो लास्ट टर्म है ये कोई काम का नहीं है, ये केवल दिखाने के लिए है। वो मात्रा को चेंज करने पर वो शामिल नहीं होता, उसका कोई रोल ही नहीं है, लेकिन लिखते हैं फॉर्मेलिटी के लिए, ठीक है। चलिए अब आगे इसको हम सॉल्व कर लें, तो that equal to क्या हो जाएगा ये एन वन इंटू, अब यहाँ पर देखो इसको हम लिख सकते हैं ten to the power three, ये ten to the power three हो गया, और यहाँ पर ten to the power two और टू का पावर टू मतलब ten to the power four ये हो जाएगा। That equal हमको कितने को बदलना है, एक को, एक जूल को हमको बदलना है, तो उसका वैल्यू वन पुट कर देंगे। यदि हमको यहाँ पर वैल्यू एक जूल बोला, मान लो पाँच जूल बोला होता तो फाइव लिख देते, तो एन का वैल्यू हम वन और into ten to the power seven और ये हो जाएगा क्या, अर्ग, ये, ये इसका आंसर हो जाएगा। इस प्रकार से हमको पता चल गया कि एक जूल का जो मान होता है, एक जूल का मान जो होता है वह one into ten to the power seven erg के बराबर होता है। इस प्रकार से हम क्या करते हैं, एक मात्रक को दूसरे मात्रक में बदलते हैं। यह हुआ इसका तीसरा एप्लीकेशन। और अगला हमारा एप्लीकेशन है लास्ट एप्लीकेशन, भौतिक राशि का मात्रक ज्ञात करना। तो चौथा एप्लीकेशन भौतिक राशि का मात्रक ज्ञात करना, तो ये तो बहुत आसान काम है, ये उल्टा वर्क है। अरे भाई मात्रक की सहायता से हम विमा सूत्र निकालते हैं, तो विमी सूत्र की सहायता से मात्रक तो बता ही सकते हैं, ठीक है। तो इसकी सहायता से हम मात्रक, जैसे मान लो फॉर एग्जाम्पल, मान लो मेरे को बल का मात्रक चाहिए या किसी का भी मात्रक चाहिए मेरे को, मान लो मेरे को कार्य का मात्रक चाहिए, कार्य का मात्रक मेरे को जानना है, तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, कार्य का विमी सूत्र लिखूंगा।
कार्य की विमा जो अभी हम निकाले हैं, तो कार्य की विमा क्या हो जाएगा, M L square T to the power minus two, ये हो जाएगा। अब इसका हम मात्रक को लिखते जाएंगे। कैसे मात्रक को लिखते जाएंगे, ये द्रव्यमान का केजी होगा, ये हो गया केजी, और इनटू ये क्या हो जाएगा मीटर, मीटर स्क्वायर, और इनटू क्या हो जाएगा ये सेकंड इनवर्स स्क्वायर, ये हो जाएगा। ये इसका मात्रक हो गया। इस प्रकार से कार्य का मात्रक क्या होता है, KG metre square second inverse square, और इसी को हम एक शब्द में जूल कह देते हैं। जूल वैज्ञानिक के नाम पर इसको जूल कह देते हैं। जूल तो उसका रखा हुआ नाम है ना, जूल उसका रखा हुआ नाम है। इस प्रकार से और किसी का भी निकालते हैं, कुछ छोटे भौतिक राशि का निकाल देता हूँ। मान लो, मान लो त्वरण का निकालना है आपको, त्वरण का मात्रक, मान लो आपको त्वरण का मात्रक नहीं पता है लेकिन त्वरण का विमा पता है, तो कैसे करोगे आप त्वरण की विमा, आप लिख लोगे त्वरण की विमा, और जब हम त्वरण की विमा निकालेंगे, लिखेंगे तो ये हो जाएगा M naught L T to the power minus two. ये अब एम नॉट तो एम को तो लिखने की जरूरत नहीं है, एल क्या हो जाएगा मीटर, और ये हो जाएगा सेकंड इनवर्स स्क्वायर। तो मीटर सेकंड इनवर्स स्क्वायर क्या होता है, त्वरण का आ, क्या हो, हो जाएगा, ये मात्रक हो जाएगा, ये इसका मात्रक हो गया। इस प्रकार से यदि हमको किसी भौतिक राशि का, किसी भौतिक राशि की विमा पता हो, यदि हमको किसी भौतिक राशि की विमा पता हो तो भौतिक राशि की विमा की सहायता से हम क्या कर सकते हैं, उसके मात्रक को ज्ञात कर सकते हैं। तो ये चार एप्लीकेशन है और ये चार एप्लीकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। एक बार आप ध्यान से सुनो, एक बार मैं यहाँ पर आपको रिपीट कर देता हूँ। देखो क्या क्या एप्लीकेशन हमने पढ़ा है। हाँ देखो, विभिन्न भौतिक राशियों के मध्य, देखो यहाँ पर पहला एप्लीकेशन भौतिक राशियों की शुद्धता की जांच करना। पहला एप्लीकेशन है कि इसकी सहायता से भौतिक राशियों की शुद्धता की जांच कर सकते हैं। एक हमने समीकरण लिया और इसको चेक करके देखा कि सही है कि नहीं, तो हम पाए कि ये सही है क्योंकि लेफ्ट हैंड साइड के जो विमा था वो राइट हैंड साइड के विमा के बराबर था। दूसरा हमने देखा विभिन्न भौतिक राशियों के मध्य संबंध स्थापित करना। तो हमने देखा कि लोलक का जो दोलन काल है सरल लोलक का, वो उसकी लंबाई और गुरुत्वीय त्वरण पर निर्भर करता है, तो विमी विधि से उसका हमने आवर्तकाल के लिए संबंध स्थापित किया, ठीक है। तो ये हो जाएगा। इसके बाद देखो ये है एक पद्धति के मात्रकों को दूसरी पद्धति के मात्रकों में परिवर्तित करना। अभी हमने देखा कि हमारे पास यदि कोई सीजीएस हो तो एमकेएस में, एमकेएस हो तो सीजीएस में हम इसको बदल सकते हैं। तो ये इसका एप्लीकेशन है। और लास्ट एप्लीकेशन हमने देखा वो है भौतिक राशि का मात्रक ज्ञात करना। मतलब भौतिक राशि के यदि हमको विमा पता हो, जैसे इसका विमा पता था तो हम इसका मात्रक पता कर लिए, इसका विमा पता था तो हम इसका मात्रक पता कर लिए। तो ये चार एप्लीकेशन है, ठीक है।
इसके बाद यहाँ पर देखो विमी विश्लेषण की सीमाएं। जैसे मैंने अभी आपसे डिस्कस किया था कि विमी विश्लेषण की क्या-क्या सीमाएं होती हैं, ये हमको जानना है, मतलब उसके लिमिटेशन। अभी मैंने आपसे चर्चा किया था कि विमी समीकरण की अपनी एक सीमाएं हैं, तो क्या-क्या सीमाएं होती हैं देखो। सबसे महत्वपूर्ण सीमा तो पहली ये है कि नियतांक का मान नहीं निकाला जा सकता, नियतांकों का मान ज्ञात नहीं किया जा सकता। अभी हम भौतिक राशियों में संबंध स्थापित किए, मैं आपको उदाहरण दिया कि हमने t equal to two pi root of L upon G में को स्थापित किया, लेकिन टू पाई नहीं आया, k आया, तो इसकी सहायता से हम नियतांकों का मान ज्ञात नहीं कर सकते। दूसरी बात क्या है, दो या दो से अधिक, दो या दो से अधिक पदों वाली, दो या दो से अधिक पदों वाली, पदों वाले समीकरण, समीकरण की व्युत्पत्ति नहीं की जा सकती। व्युत्पत्ति मतलब प्रूफ, उसका विस्थापन नहीं किया जा सकता। कहने का मतलब क्या हुआ, इसमें केवल ऐसे जैसे अभी हम निकाले t equal to two pi root of L upon G, ध्यान देना t equal to two pi under root L upon G, इसका तो संभव हो गया, लेकिन मान लो आपको बोले कि s equal U T plus one upon two A T square का स्थापना करो, तो ये पॉसिबल नहीं है, यह संभव नहीं है, ये संभव नहीं है। क्यों? मैं आपको क्या बताया कि इसमें दो या दो से अधिक पदों वाले समीकरण का स्थापना नहीं कर सकते, और इसमें दो से अधिक पद है, देखो एक पद है, दूसरा पद है, और इसको क्यों किया जा सका, क्योंकि ये पूरा एक पद है। गुणा या भाग को हम एक पद मानते हैं और जोड़ते घटाते हैं तो पदों की संख्या बढ़ती जाती है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट इसका एक एप्लीकेशन है कि हम इसकी सहायता से दो या दो से अधिक पदों वाले समीकरण की व्युत्पत्ति नहीं कर सकते, केवल एक पद, केवल सिंगल टर्म्स वाले समीकरण की व्युत्पत्ति होती है। क्लियर? और दूसरा बात क्या है कि नियतांकों का मान ज्ञात नहीं किया जा सकता। तो और कुछ छोटे मोटे लिमिटेशन है, बाकी वो उतने इंपॉर्टेंट नहीं है। दो ही महत्वपूर्ण इसका लिमिटेशन है कि ये दो काम विमी सूत्र नहीं कर सकता। तो यहाँ पर हमारा विमी सूत्र का कॉन्सेप्ट कंप्लीट हो जाता है। इसके बाद, इसके बाद हमको क्या करना है, त्रुटियों के बारे में पढ़ना है। नेक्स्ट क्लास में हम एरर्स पढ़ेंगे और जब न्यूमेरिकल्स करेंगे तो इससे संबंधित और बहुत सी बातों को मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, एक विमी समांगता का सिद्धांत होता है, दो मिनट उस पर डिस्कस कर लूं मैं, क्योंकि न्यूमेरिकल्स बनाने में आपको काम आएगा। विमी समांगता का सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी, विमी समांगता का सिद्धांत। ये विमी समांगता का सिद्धांत क्या कहता है, इसमें मैं कुछ पॉइंट्स आपको लिखा रहा हूं, इसको ध्यान में रखना। यदि ये पॉइंट आपको याद नहीं रहेगा तो कुछ न्यूमेरिकल्स आपको समझ में नहीं आएंगे <clears throat> कि वो कैसे बन रहे हैं। तो विमी सीमांगता का पहला सिद्धांत क्या कहता है कि समान, समान विमाओं को, समान विमाओं का ही, समान विमाओं का ही योग या अंतर संभव है, योग या अंतर संभव है। गुणा भाग तो हो सकता है, लेकिन योग या अंतर केवल समान विमाओं का ही होगा। मतलब क्या हुआ इसका कि मान लो अपने पास दो विमा ऐसा है कि यहां पर लिखा है M naught L T square, तो M naught L T square का ही योग होगा। यदि वे विमा दूसरा हो जाए, ये दूसरा हो जाए, तो दोनों का योग संभव नहीं है। मतलब समान विमाओं का योग ही संभव है, या दो चीज यदि आपस में जुड़ रहे हैं वो तभी संभव है जबकि उनकी विमा क्या हो, समान हो। तो ध्यान रखना मैं क्या लिखा हूं यहां पर, समान विमाओं का ही योग, उनका जोड़ना या उनका अंतर, ये संभव है। समान विमाओं का ही योग या अंतर संभव है। समान विमाओं का ही योग या अंतर संभव है, ये पहला प्रॉपर्टी है। और दूसरा प्रॉपर्टी मतलब विमी समांगता का दूसरा सिद्धांत आप यह ध्यान रखना, वो ये है कि लेफ्ट हैंड की विमा, लेफ्ट हैंड साइड की विमा, लेफ्ट हैंड साइड की विमा जो होता है वह हमेशा किसी समीकरण में लेफ्ट हैंड साइड की विमा हमेशा राइट हैंड साइड की विमा के बराबर होता है। ऐसा हो ही नहीं सकता कि हमारे पास कोई समीकरण हो और उसके लेफ्ट हैंड साइड की विमा और राइट हैंड साइड की विमा क्या हो, अलग अलग हो। तो लेफ्ट हैंड साइड की विमा और राइट हैंड साइड की विमा हमेशा समान होता है, ये बात को आप ध्यान रखोगे। तो ये दो महत्वपूर्ण रूल है जो हमको न्यूमेरिकल्स बनाने में काम आएंगे। ये कहलाता है प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी, मतलब विमी समांगता का सिद्धांत। तो इतना आप तैयार कर लोगे। यहाँ पर डायमेंशन फार्मूला का कॉन्सेप्ट कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ेंगे त्रुटियां, एरर्स। इसके बाद जब हम इसके न्यूमेरिकल्स करेंगे तो इसका न्यूमेरिकल बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कॉम्पिटिटिव एग्जाम में डायमेंशन फार्मूला का न्यूमेरिकल्स आता ही आता है। ठीक है, चलिए तो नेक्स्ट क्लास में हम इसको कंप्लीट करेंगे। यहाँ तक आप इसको अच्छे से पढ़ाई कर लेना। और एक बार फिर मैं आपको अंतिम में बोल दूं कि आप भौतिक राशियों के विमाओं को धीरे-धीरे याद करते जाइए। एकाएक एक ही दिन में याद नहीं होता, कुछ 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 याद करते करते धीरे धीरे आपको बहुत सी भौतिक राशियों के विमाओं का याद हो जाएगा और याद रखने से आपका समय बचेगा। वैसे आपको निकालना तो आना ही चाहिए, लेकिन याद रहे, देखो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में हमको टाइम इंपॉर्टेंट होता है।
टाइम सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, और टाइम तब बचेगा जब बहुत सी ऐसी चीज़ें आपको याद भी रहनी चाहिए जिसको हम तुरंत अप्लाई कर सकें, तभी हम वहाँ पर टाइम बचा के दूसरे क्वेश्चन में उसको लगा सकते हैं। ओके, चलिए तो नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। Okay, thank you, thank you so much. सबसे पहले हम देखें कि units and measurement में ये त्रुटियां होती क्या हैं, मापन में त्रुटियां। त्रुटि का सामान्य रूप से आपको अर्थ पता है कि त्रुटि हो जाना मतलब जैसे हम कोई एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, सपोज मेरे को कहीं पर कोई लंबाई का Measurement करना है, कोई लेंथ Measurement करना है, वो मान लो 10 मीटर है और मेरे को उसको Measurement करने के लिए कोई स्केल दिया हुआ है और उस स्केल से मैं उसका Measurement कर रहा हूँ। तो सपोज Measurement करने के बाद मैं उसका रिजल्ट 10 मीटर का 9.9 दे दिया, तो that means मैंने 0.1 मीटर का मिस्टेक कर लिया, या 10.1 दे दिया, ज़्यादा भी दे सकता हूँ। तो इस तरह से होता क्या है, कोई भी एक्सपेरिमेंट हो, ओनली लेंथ Measurement की बात नहीं है, कोई भी हमारे पास यदि एक्सपेरिमेंट हो रहा हो, कोई भी हम रीडिंग ले रहे हैं, कोई Measurement कर रहे हैं, तो वहाँ पर हम जो त्रुटि कर लेते हैं, मतलब उसका जो रियल वैल्यू से हम कुछ अलग वैल्यू मेजर कर लेते हैं, वो नेचुरली त्रुटि कहलाता है। अब यहाँ पर हम उसके बिल्कुल थ्योरेटिकल पोर्शन पर ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे कि त्रुटि कितने प्रकार से हो सकता है, क्या-क्या कारण है। आप एक बार बुक से उसको रीडिंग भी कर लेना आपने। ये सामान्य रूप से मैं उस पर डिस्कस कर रहा हूँ कि त्रुटियों, त्रुटियां किन-किन कारणों से हो सकता है, त्रुटियों का कारण क्या हो सकता है। आप समझ सकते हैं कि इसका कोई गिनती नहीं है, कारण का कोई फिक्स गिनती नहीं, कई प्रकार से त्रुटि हो सकता है। तो जैसे मान लो मानवीय त्रुटि, ह्यूमन एरर्स, या उसको हम यूजर्स एरर कह सकते हैं, जो उसको उपयोग कर रहा है उसके द्वारा किया गया त्रुटि। ठीक है, जैसे मैं मान लो प्रयोग कर रहा हूं और मैं लापरवाही के कारण त्रुटि कर लिया, तो वो क्या यूजर्स एरर कहलाएगा, मतलब उस पर एक्सपेरिमेंट करने वाले की त्रुटि। इंस्ट्रूमेंटल एरर होता है। इंस्ट्रूमेंटल एरर का क्या मतलब क्या होता है, उपकरण का, उपकरण की त्रुटि, कि हमारा उपकरण ही क्या हो, फॉल्टी हो, मतलब उसमें फॉल्ट हो, उसके रीडिंग सही ना दिए हो, उसमें शून्यांक त्रुटि हो, ऐसा कई प्रकार का त्रुटि मशीन में भी हो सकता है। ठीक है, और इसके साथ साथ मान लो हम कई बार एटमॉस्फेयर के कारण भी, वातावरण के कारण भी त्रुटि हो सकता है। सिंपल पेंडुलम का आप एक्सपेरिमेंट कर रहे हो और वहाँ पर हवा चलने लगी, उसके कारण भी त्रुटि हो सकता है। तो कई प्रकार से त्रुटि हो सकते हैं एक्सपेरिमेंट में, रीजन उसके बहुत हैं, उस पर आपको कुछ नोट्स बनाने का, उसको प्रिपेयर करने का जरूरत नहीं है कि त्रुटियों का कारण बहुत है। सबसे महत्वपूर्ण बात जो हमको पढ़ना है वो है त्रुटियों का व्यक्त करने का तरीका।
कि हम त्रुटियों को कितने तरीके से व्यक्त करते हैं, कितने तरीके से उसको हम शो करते हैं, और फिर हम पढ़ेंगे उसका समायोजन कैसे करते हैं। भाई त्रुटि हो जाना तो कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन त्रुटि का फिर हमारे पास एडजस्टमेंट करने का भी रूल सिस्टम होना चाहिए कि भाई त्रुटि हो गया तो उसको हम एडजस्टमेंट कैसे करें, ठीक है। तो इस प्रकार से त्रुटियों का समायोजन हमको पढ़ना है। तो सबसे पहले हम पढ़ें, देखो त्रुटि के बारे में मैं आपको पढ़ाने से पहले ये बता दूं कि ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। त्रुटि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आईआईटी जेई और नीट के एग्जाम में इसमें से जो क्वेश्चन आता है तो इस चैप्टर में तीन क्वेश्चन मैं पैटर्न मान के चलता हूं। पहला तो विमी सूत्र से रिलेटेड क्वेश्चन पूछता है। अभी जब मैं आपको एमसीक्यूज क्वेश्चन या न्यूमेरिकल्स कराऊंगा चैप्टर कंप्लीट होने के बाद तो बताऊंगा कि कैसा क्वेश्चन पूछा जाता है। दूसरा है इससे क्वेश्चन पूछा जाता है त्रुटि से। एक आपको बड़ा सा न्यूमेरिकल्स, अभी मैं सब समझा रहा हूं, लेकिन न्यूमेरिकल का हमारा अलग क्लास होता है आपको मालूम है, तो न्यूमेरिकल के क्लास में उसको हम और अच्छे से कराएंगे। यहाँ तो मैं आपको हर त्रुटि के बाद एक छोटे-छोटे न्यूमेरिकल आपको एग्जाम्पल के रूप में बताऊंगा, वो अलग बात है। और इसके बाद फिर आपको सार्थक अंक, सार्थक अंक से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो त्रुटियों का समायोजन किस प्रकार से करते हैं इसको थोड़ा सा आपको ध्यान में रखना, ओके। चलिए, तो पहला है त्रुटियों के व्यक्त करने के तरीके में निरपेक्ष त्रुटि, एब्सोल्यूट एरर या निरपेक्ष त्रुटि। तो निरपेक्ष त्रुटि क्या होता है, देखो किसी भौतिक राशि के वास्तविक मान और व्यक्तिगत मान के अंतर के परिमाण को निरपेक्ष त्रुटि कहते हैं, एब्सोल्यूट एरर। ये इसका डेफिनेशन है, लेकिन इसको हम किस तरह से काउंट करते हैं देखो। सपोज हमारे पास कुछ रीडिंग है, सपोज हमारे पास कुछ रीडिंग है, वो रीडिंग क्या है, हम सपोज कुछ रीडिंग लिए हुए हैं और वो हमारे रीडिंग है suppose A one, A two, A three and so on. हमने सपोज ए एन रीडिंग लिया हुआ है, मतलब A one, A two, A three, A four, A five, A N reading हमने किसी प्रयोग में लिया। अब इस तरह से इसके रीडिंग लेने के बाद हम क्या करें, इसका मध्यमान निकालें, ठीक है, मतलब ए मीन निकालें। ए मीन, मीन मतलब माध्य, इसका हम क्या निकालें, माध्य निकालें। तो माध्य निकालने का तरीका क्या होता है, जितने रीडिंग होंगे वो सब का योग बटे रीडिंग की संख्या। तो माध्य किस तरह से निकलेगा देखो, माध्य निकालने के लिए हम ये सब का योग कर लेंगे। That means A one plus A two plus A three plus and so on A N और बटे एन, इस तरह से मीन निकालोगे। तो हमेशा हम मीन इस तरह से निकालेंगे और मीन निकालने के बाद जब हम इसका डेल निकालेंगे, ठीक है, डेल ए वन निकालेंगे तो डेल ए वन कैसे निकलेगा देखो, जिसको हम उसका निरपेक्ष त्रुटि कहेंगे, डेल ए वन। देयरफॉर अब हमको निकालना है डेल Mod of del A one, mod of del A one का मतलब क्या होगा, मॉडुलस वैल्यू मतलब क्या होगा, उसका वैल्यू हमेशा पॉजिटिव, मतलब निरपेक्ष त्रुटि को हमको हमेशा पॉजिटिव लेना है। तो डेल ए वन निकालने का फार्मूला है अपने पास, ये हमने ए मीन निकाला, ए मीन मतलब इसमें जो हम मीन निकालेंगे, ठीक है, और उसमें हम क्या करेंगे, इसके ए वन वैल्यू को माइनस कर देंगे। कहने का मतलब क्या हुआ, ये इतने रीडिंग का जो माध्य निकला है, अभी मैं आपको इसके बाद न्यूमेरिकल्स कराऊंगा, मतलब न्यूमेरिकल्स का अलग क्लास लूंगा, उसमें पढ़ाऊंगा आपको। तो जितना भी रीडिंग निकला है उसका मीन निकालने के बाद उसके मीन में, उसके माध्य में उसके व्यक्तिगत रीडिंग को, एक डेफिनेशन में लिखा है, व्यक्तिगत मान को किसी भौतिक राशि के वास्तविक मान में, वास्तविक मतलब उसका मीन वैल्यू में क्या करेंगे, उसके व्यक्तिगत मान को माइनस करेंगे तो उसका जो एवरेज वैल्यू निकलेगा वो क्या निकलेगा, डेल ए वन निकलेगा। इसी प्रकार से मान लो हमको डेल ए टू निकालना है, इसी प्रकार से मान लो अपने को डेल ए टू निकालना है, तो डेल ए टू का वैल्यू कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा ए मीन, मतलब हमेशा मीन में माइनस करेंगे क्या, ए टू। अच्छा, इसके अंदर में माड के वैल्यू में वो चाहे पॉजिटिव आए चाहे निगेटिव आए, घटाने के बाद वह वैल्यू चाहे पॉजिटिव आए चाहे निगेटिव आए, उसके मान को हम हमेशा क्या लिखेंगे, पॉजिटिव लिखेंगे। इसका मान हमेशा क्या आएगा, पॉजिटिव ही आएगा। क्यों? क्योंकि माड के अंदर है। कहने का मतलब डेल ए वन का वैल्यू है या डेल ए टू का वैल्यू हमेशा क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा, ये ध्यान में रखना। अब इसका हमको यदि माध्य निकालना है, ठीक है, डेल ए मीन निकालना है, ये तो हमने ए मीन निकाला है, अब डेल ए मीन निकालना है तो कैसे, किस तरह से निकालना जाएगा, तो देयरफॉर, देयरफॉर ये फार्मूला आप ध्यान में रखना, डेल ए मीन, तो डेल ए मीन को क्या निकालोगे आप, माड में निकालोगे, तो इसका वैल्यू निकालने के लिए जो फार्मूला हम यूज करेंगे वो कैसे करेंगे, डेल ए मीन निकालने का जो फार्मूला यूज करेंगे उसमें जितना भी हमने वैल्यू अभी पर निकाला है, del A one, del A two, तो हमने निकाला है क्या, del A one plus del A two plus and so on del A N, ये और अपान एन, इससे निकलेगा डेल ए मीन। तो किस किस तरह से वैल्यू निकाला जाता है ये फार्मूला का आप ध्यान रखना। शुरू शुरू एक बार ध्यान से देखो, निरपेक्ष त्रुटि हम कैसे निकालते हैं। सबसे हमारे पहले हमको जो रीडिंग दिया रहता है या रीडिंग हम लिए रहते हैं किसी एक्सपेरिमेंट में, उस रीडिंग का सबसे पहले हम माध्य निकालते हैं, मीन निकालते हैं, सबको जोड़ के उसके नंबर ऑफ रीडिंग का भाग दे देते हैं। उसके बाद जब हमको निरपेक्ष मान निकालना होता है तो यह निरपेक्ष मान है, ये जो सेकंड नंबर में लिखा हुआ है वह निरपेक्ष है, तो निरपेक्ष वैल्यू निकालने के लिए del A one equal to mean में उसके व्यक्तिगत वैल्यू को माइनस करके उसका माड लेते हैं, माड लेते हैं that means उसको पॉजिटिव वैल्यू में लेते हैं इस तरह से। और इसके बाद फिर क्या होता है, इसका यदि हमको मीन निकालना है पूरे रीडिंग का, तो हमको निरपेक्ष त्रुटि का मीन निकालने के लिए, माध्य निकालने के लिए सभी निरपेक्ष त्रुटियों का, सभी निरपेक्ष मानों का योग करते हैं और उसके बाद एन का भाग देते हैं। तो निरपेक्ष मान आपको निकालना आना चाहिए, इस प्रकार से आप इसके निरपेक्ष मान निकाल सकते हैं। क्लियर? तो ये आप नोट करो। इसके बाद हम देखते हैं, देखो नेक्स्ट हमारा टॉपिक है वो है आपेक्षिक त्रुटि, रिलेटिव एरर्स। आपेक्षिक त्रुटि का मतलब क्या होता है? देखो आपेक्षिक का मतलब होता है कंपेरेटिव, मतलब रिलेटिव, किसी के साथ में तुलना करके जो त्रुटि निकाली जाती है आपेक्षिक त्रुटि कहलाता है। यहाँ पर मैंने डेफिनेशन भी लिख दिया है, मापन की माध्य निरपेक्ष त्रुटि और उस भौतिक राशि के माध्य मान के अनुपात को आपेक्षिक त्रुटि कहते हैं। ठीक है, मतलब माध्य निरपेक्ष त्रुटि, माध्य निरपेक्ष त्रुटि यदि हम इसको फार्मूला के रूप में लिखें तो इस प्रकार से लिख सकते हैं, that is, यदि हम इसको परिभाषा के रूप में लिखें इस प्रकार से, तो आपेक्षिक त्रुटि बराबर आपेक्षिक त्रुटि, आपेक्षिक त्रुटि बराबर, ये सब फार्मूला आपको याद रहना चाहिए तभी फिर आप क्वेश्चन में अप्लाई कर पाओगे, अदरवाइज फिर प्रॉब्लम होगा। ठीक है, तो क्या बोला है, माध्य निरपेक्ष त्रुटि, तो माध्य निरपेक्ष त्रुटि बटे उसका क्या, माध्य मान। ठीक है, माध्य निरपेक्ष, माध्य निरपेक्ष त्रुटि, माध्य निरपेक्ष त्रुटि बटे माध्य मान, ये क्या कहलाता है, आपेक्षिक त्रुटि कहलाता है। ठीक है, ये आपेक्षिक त्रुटि कहलाता है, मतलब del A mean upon A mean, del A mean जो पीछे निकालना बताया मैं आपको, और अपान ए मीन, ये कहलाता है आपेक्षिक त्रुटि। क्लियर यहां तक? ये कहलाता है आपेक्षिक त्रुटि। तो आपेक्षिक त्रुटि का फार्मूला है। देखो कंप्लीटली मैं हर चीज आपको पढ़ा रहा हूं, बहुत ध्यान से इसको समझो, ठीक है, और इसका बराबर नोट्स बना के आप रिवीजन करो। यह कहलाता है आपेक्षिक त्रुटि। चलिए नेक्स्ट देखो, अगला टॉपिक देखो, प्रतिशत त्रुटि।
प्रतिशत त्रुटि मतलब ये वही है, उसको परसेंटेज में निकालेंगे तो प्रतिशत त्रुटि कहलाता है। मैंने यहाँ पर फार्मूला लिख दिया है। प्रतिशत त्रुटि बराबर होता है माध्य निरपेक्ष त्रुटि और बटे माध्य मान और इंटू हंड्रेड। जब उसमें हंड्रेड का मल्टीप्लाई कर देते हैं, मतलब ये जो पीछे हम पढ़े हैं इसमें यदि हम हंड्रेड मल्टीप्लाई कर दें तो परसेंटेज में चेंज हो जाता है, ठीक है। इस प्रकार से क्या कहलाता है वो माध्य प्रतिशत त्रुटि कहलाता है। अब सबसे महत्वपूर्ण बात है त्रुटियों का संयोजन। अब थोड़ा ध्यान से मेरी बात समझना, ये त्रुटियों का जो संयोजन है इसी में से क्वेश्चन आता है और इसमें भी आपको क्वेश्चन आने का जो सबसे ज़्यादा चांस है वो किसमें से है, आगे गुण और भाग से। ये योग और अंतर तो बहुत सामान्य सा क्वेश्चन होता है, लेकिन आपको जानना सब है। देखो यहाँ पर लिखा है राशियों के योग में त्रुटि। राशियों के योग में त्रुटि का मतलब क्या होता है, पहले आप चीज़ों को समझो तभी आपको पता चलेगा कि त्रुटि होता कैसे है और योग में उसको हम किस तरह से एडजस्ट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एक फार्मूला हमने यहाँ पर पहले से लिख दिया है। देखो ये फार्मूला को तो आप याद रखोगे ही, del Z equal to del A plus del B. मतलब होता क्या है, इसका अर्थ समझ लो पहले। जैसे मान लो मैंने कुछ एक्सपेरिमेंट किया, सपोज मेरे को इस लंबाई को मापने का काम दिया गया कि भाई आप इसको लंबाई को माप के बताओ। अब जब मैं इसको मापना शुरू किया तो जैसे भी मैं आपको एग्जांपल दिया था, मान लो इसकी लंबाई, मान लो इसकी लंबाई 20 सेंटीमीटर है, मान लो, मान लो इसकी लंबाई 20 सेंटीमीटर है, और मेरे को जब इसको मेजरमेंट करने के लिए दिया गया तो मेरे पास स्केल छोटा है तो इसको मैं दो बार तीन बार में इसको, मान लो दो बार में इसको मैं माप पाया। तो पहले मैं यहाँ तक 10 सेंटीमीटर, मेरे पास मान लो 10 सेंटीमीटर के स्केल है, तो यहाँ से यहाँ तक का मेजरमेंट मैं एक बार लिया और उसको मैंने सपोज 10 सेंटीमीटर को 9.9 सेंटीमीटर ले लिया, तो एक त्रुटि मैं यहाँ कर दिया। कितनी त्रुटि कर दिया यहाँ पर मैं, 0.1 की त्रुटि कर दिया। और आगे मैं इसको मेजरमेंट करने में 9.8 ले लिया आगे को। क्लियर? इस प्रकार से देखो यदि हम दोनों को जोड़ें, ठीक है, तो कितना हो जाएगा ये 19.7। कुल मिला के मैं इसको 19.7 मेजरमेंट कर दिया, 19.7 कर दिया। तो यहाँ पर मैं मेजरमेंट में एरर कितना कर दिया था, 0.1 कर दिया था, और यहाँ पर मैं मेजरमेंट में 0.3 कर दिया था। तो यहाँ पर आप 20 में 19.7 को आप माइनस करके देखो, यहाँ पर 2 का कर दिया, यहाँ पर 2 का एरर कर दिया, कुल मिला के मैं 0.3 का एरर कर दिया। ये 0.1 का एरर इतना मेजरमेंट में और 0.2 का एरर इतने मेजरमेंट में, और कुल मिला के मैं देखो 0.3 का मेजरमेंट कर एरर कर लिया, वो योग में त्रुटि कहलाता है। इस प्रकार से मान लो मेरे को किसी लंबाई को मापना था वहाँ पर मैंने क्या कर दिया, मापन में <clears throat> त्रुटि कर दिया। तो मापन में त्रुटि इस तरह से हो जाता है, उसको हम योग के द्वारा प्रदर्शित करते हैं। और डेल जेड, डेल जेड मतलब क्या हो, त्रुटि है। और डेल ए क्या है, डेल ए यहाँ पर पहले एक्सपेरिमेंट में त्रुटि है और डेल बी क्या है, दूसरे एक्सपेरिमेंट में। मतलब ये जो 0.1 निकाला था वह डेल ए है और ये 0.2 निकाला वह क्या है, डेल बी है। तो दोनों को योग कर देते हैं, तो दोनों को योग करने से 0.3 कुल एरर आ गया। तो योग वाला तो बहुत आसान है, ठीक है। अब इसका हम देखते हैं एक छोटा सा न्यूमेरिकल्स, साथ में मैं कुछ न्यूमेरिकल्स आपको बताते जा रहा हूं ताकि आपको उसका प्रॉपर नॉलेज हो जाए कि प्रश्नों को हम इसका किस तरह से बनाएंगे। यहाँ पर क्वेश्चन को आप ध्यान से पढ़ो। यहाँ पर आपको क्वेश्चन में बताया गया है कि दो प्रतिरोधों आर वन बराबर 50 प्लस माइनस टू ओम, आपने टेंथ क्लास में पढ़ा है प्रतिरोध और प्रतिरोधों का समूहन भी पढ़ा है, श्रेणी समूहन और समांतर समूहन। तो ये एक प्रतिरोध जिसका जो रीडिंग है 50 प्लस माइनस टू, 50 प्लस माइनस टू का मतलब क्या है, 50 उसका रीडिंग है लेकिन प्लस माइनस टू उसमें हमने क्या कर लिया, एरर कर लिया। क्योंकि एरर पॉजिटिव भी हो सकता है, निगेटिव भी हो सकता है। पॉजिटिव मतलब हमने ज़्यादा उसको मेजरमेंट कर लिया, निगेटिव मतलब उसको हमने कम कर लिया। और दूसरा प्रतिरोध R two equal to hundred plus minus three ohm को श्रेणी क्रम में जोड़ा गया है। यहाँ पर ध्यान रखना, श्रेणी क्रम में जोड़ा गया है। और हम जानते हैं कि जब प्रतिरोधों को श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है तो उसका जो तुल्य प्रतिरोध होता है आर, वह दोनों के योगफल के बराबर होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो उसका तुल्य प्रतिरोध होगा, that mean उसका जो आर का वैल्यू होगा वो R equal to R one plus R two होगा, R equal to R one plus R two होगा। इस प्रकार से आर वन के मान को यहाँ पर हम भरें तो that equal यहाँ पर इसका वैल्यू हो जाएगा 50 प्लस माइनस टू और ये प्लस ये हो जाएगा 100 प्लस माइनस थ्री, ये होगा that equal. अब यहाँ पर ध्यान रखना, इसका जो रियल वैल्यू है ये इसका शुद्ध मान है, शुद्ध मान शुद्ध मान के साथ में जुड़ेगा और ये जो त्रुटि वाला है वह त्रुटि के साथ में जुड़ेगा, त्रुटि त्रुटि के साथ में जुड़ेगा, ये ध्यान में रखना, ठीक है। तो आगे अगले लाइन में क्या हो जाएगा, ये अगले लाइन में 50 100 के साथ में जुड़ के 150 हो जाएगा और प्लस माइनस ये 2 3 के साथ में ऐड होगा और कितना हो जाएगा 5। तो ये इसका आंसर आएगा। That means यहाँ पर हमने 5 का त्रुटि कर लिया। तो योग वाला तो बहुत आसान है, ऐसे छोटे छोटे न्यूमेरिकल्स इसमें योग वाले क्वेश्चन में बनेंगे। क्लियर? इस क्वेश्चन का आप स्क्रीनशॉट ले लो। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, राशियों के अंतर में त्रुटि। भाई कई बार हमको ऐसा कैलकुलेशन करना पड़ेगा जहां पर हमको योग नहीं, योग नहीं हमको क्या करना पड़ेगा, अंतर करना पड़ेगा। तो जब हम अंतर करेंगे, मान लो हम किसी एक्सपेरिमेंट में अंतर करेंगे तो अंतर में त्रुटियों का समायोजन हम कैसे करेंगे, तो अंतर में भी त्रुटियों का समायोजन को योग ही कहा जा, किया जाता है। ये बहुत महत्वपूर्ण बात है, ध्यान रखना कि ऐसा नहीं कि अंतर में त्रुटियों को घटा दिया जाए।
त्रुटि को घटाया नहीं जाता, त्रुटि हमेशा ऐड ही होगा, चाहे योग में करो या अंतर में करो। देखो सामान्य रूप से सोचने वाली बात है कि अंतर में त्रुटि करेंगे तो दोनों माइनस होके जीरो हो जाएगा, इसका मतलब हमने त्रुटि किया नहीं, तो, तो बड़ा गड़बड़ है। पहले प्रयोग में भी त्रुटि किया, दूसरे में भी त्रुटि किया, और त्रुटि को त्रुटि से घटा देंगे तो कहीं जीरो आ गया या निगेटिव में आ गया, तो त्रुटि निगेटिव में आ गया, इसका मतलब हमने और बहुत अच्छा एक्सपेरिमेंट कर दिया <laughs> है ना। माने अजीब लग रहा होगा आपको सोच के। तो वो निगेटिव नहीं हो सकता, वो निगेटिव नहीं हो सकता, उसको हमको ऐड ही करना पड़ता है, ये महत्वपूर्ण बात है। तो अंतर में भी त्रुटियों का योग ही होता है, अंतर में भी त्रुटियों का योग ही होता है, ध्यान रखना। तो यहाँ पर त्रुटि क्या होंगे, जुड़ेंगे, आपस में जुड़ेंगे। तो यहाँ पर मेथड तो आपको समझ में आ गया। यहाँ पर हम एक क्वेश्चन इसमें भी बताते हैं आपको, इस क्वेश्चन से आपको ये प्रॉपर समझ में आ जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से यहाँ पर देखो इस क्वेश्चन को, तो यहाँ देखो, यहाँ क्वेश्चन में क्या दिया है, पढ़ो ध्यान से। किसी तापमापी द्वारा मापे गए दो पिंडों का तापक्रम T1 one equal to twenty degree Celsius plus minus zero point five degree Celsius है। 20 degree Celsius plus minus zero point five degree Celsius है। इसके बाद T2 temperature 50 degree Celsius plus minus zero point five degree Celsius है। इन पिंडों का तापांतर और उनमें आई हुई त्रुटि की गणना कीजिए। तापांतर निकालना है, तापांतर मतलब दोनों रीडिंग के ताप में अंतर निकालना है। तो नेचुरली आप समझ सकते हो कि जब इसमें तापांतर हमको निकालना है तो माइनस करना पड़ेगा, तो माइनस करना पड़ेगा तो बाद के ताप में पहले के ताप को निकालना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा। तो देयरफॉर यहाँ पर डेल टी, डेल टी मतलब तापांतर बराबर क्या हो जाएगा, T two minus T one. यहाँ पर T two minus T one होगा। अब इसके वैल्यू को हम पुटअप कर दे तो दैट इक्वल टी टू का वैल्यू क्या है अपने पास, देखो ये 50 degree Celsius plus minus zero point five ये होगा। इसके बाद माइनस टी वन, तो टी वन क्या है 20 डिग्री सेल्सियस, ये हो जाएगा 20 degree Celsius plus minus zero point five ये होगा। तो इस तरह से हमने क्या किया, डिग्री सेल्सियस को अब यहाँ पर मैं नहीं लिख रहा हूँ, चलो इसको हटा दिया, ये ऐसा हो जाएगा। अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात यह है, वो बहुत ध्यान से समझना, 20 तो 50 तो 20 के साथ माइनस होगा, ये माइनस होगा, रियल रीडिंग ऐड नहीं होंगे, रियल रीडिंग योग में योग होंगे और अंतर में अंतर होंगे, रियल रीडिंग। बट जो एरर है वो योग में भी योग होंगे और अंतर में भी योग होंगे, दोनों में योग होंगे। कहने का मतलब यहाँ पर मैं सिंबॉलिक आपको बता रहा हूँ एरो लगा के, ये 0.5 0.5 के साथ में जुड़ेगा, ये बहुत महत्वपूर्ण बात है। ये सब छोटे छोटे मिस्टेक तो होते हैं, मेरे को मालूम है। इन चीज़ों को देखो, एक चीज़ हमेशा ध्यान रखना, सरल होने का ये मतलब नहीं होता कि वो आपसे बन ही जाएगा।
ये आप हमेशा ध्यान रखना, कभी किसी कंसेप्ट को, कभी किसी क्वेश्चन को अंडर एस्टिमेट मत करना। ये तो आसान है, जोड़ने में क्या है, ये मिस्टेक होते हैं, ये मिस्टेक होते हैं कि पता चल रहा है यहाँ पर हम इसको फाइव को पॉइंट फाइव को पॉइंट फाइव से घटा दिए और त्रुटि को जीरो बता दिए, जैसा मैंने अभी आपको बताया। तो एरर जीरो नहीं हो सकता, एरर हुआ हो चुका, एरर जीरो, एरर जीरो होना मतलब हमने एरर किया ही नहीं, लेकिन दो बार एरर कर लिया हमने और उसके बाद एडजस्टमेंट के बाद उसका एरर जीरो नहीं हो सकता। तो यहाँ पर क्या होगा, पॉइंट फाइव पॉइंट फाइव के साथ में ऐड होगा। ये जो मैं एरो लगा के रखा हूँ उसको स्पेशली केयर करना, ठीक है। तो that equal, अब इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, फिफ्टी में ट्वेंटी को माइनस करेंगे तो थर्टी हो जाएगा, ठीक है। फिफ्टी में ट्वेंटी को माइनस करेंगे तो थर्टी हो जाएगा और plus minus, plus minus point five में पॉइंट फाइव जुड़ेगा तो हो जाएगा वन। ये इसका आंसर होगा, वन डिग्री सेल्सियस, ये इधर होगा इसका। तो बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ध्यान से समझना। इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले लो, प्रॉपर स्क्रीनशॉट ले लो आप इसके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अब है राशियों के गुणन में त्रुटि। राशियों के गुणन में परिमाण में अपेक्षित त्रुटि मापी गई राशियों के अपेक्षित त्रुटि के योग के बराबर होता है। यहां पर जो फार्मूला मैं लिखा हूं ये इसका फाइनल इक्वेशन है, लेकिन अभी मैं इसको आपको डिराइव करके बताता हूं कि किस प्रकार से हम इसका कैलकुलेशन करते हैं, ठीक है। इसका कैलकुलेशन, इसकी गणना। तो राशियों के गुणन में त्रुटि, राशियों के गुणन में त्रुटि बहुत इंपॉर्टेंट है और इस त्रुटि को आपको ध्यान से समझना है। यहाँ से बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। और सबसे पहले तो हम इस फार्मूला को डिराइव करेंगे कि ये फार्मूला आया कैसे, ये फार्मूला कैसे आया, इसको सबसे पहले हम डिराइव करेंगे कि राशियों के गुणन में त्रुटि किस प्रकार से कैलकुलेट किया जाता है, ठीक है। देखिए तो सबसे पहले यहाँ पर देखो, मान लो हमारे पास शुद्ध मान इस तरह से z equal to A into B है, z equal to A into B है, ये रिलेशन नंबर फर्स्ट है। मतलब ये कहाँ पर काम आएगा, मान लो मेरे को किसी आयत का क्षेत्रफल निकालना है। यहाँ पर मैं आपको एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ कि मान लो मेरे पास ये आयत है ये, और इस आयत का लंबाई ए है, मान लो इस आयत का लंबाई ए है और चौड़ाई बी है, और जब मेरे को इसका क्षेत्रफल निकालना होगा, जब इसका मेरे को क्षेत्रफल निकालना होगा तो एरिया निकालने के लिए क्या करूंगा मैं, लंबाई गुणी चौड़ाई करूंगा। तो जब एरिया निकालने के लिए लंबाई गुणी चौड़ाई करूंगा तो मैं लंबाई निकालने में कुछ त्रुटि कर लिया और चौड़ाई निकालने में कुछ त्रुटि कर लिया। एक बात मैं आपको बता रहा हूं, बीच में पढ़ाना बंद करके, त्रुटि एक ऐसा टॉपिक है ना, इलेवेंथ क्लास का त्रुटि ऐसा टॉपिक है जिसमें मेरे इतने साल के एक्सपीरियंस है, मेरे को मालूम है, मैक्सिमम स्टूडेंट्स इसको छोड़ देते हैं, मैक्सिमम।
इवन स्कूल में टीचर्स भी इजी गोइंग में, त्रुटि में कुछ नहीं है, ये पढ़ लेना क्या है, त्रुटि ऐसा ऐसा होता है, हो गया, त्रुटि खत्म। त्रुटि का समायोजन ये जो मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूं या पढ़ा रहा हूं, ये यदि आपने स्किप कर दिया तो मान के चलो आप हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में मापन के एक दो क्वेश्चन छोड़ने के लिए तैयार रहो आप, हंड्रेड परसेंट ये डिक्लेयर्ड बात है। तो इलेवेंथ क्लास में उतनी गंभीरता नहीं रहती, इलेवेंथ क्लास में उतनी गंभीरता नहीं रहती, बहुत से स्टूडेंट उसको ऐसी हल्के में ले लेते हैं। आप कम से कम मेरे कांटेक्ट में हो, आप ऐसा बिल्कुल नहीं करना। आप त्रुटि पर हंड्रेड परसेंट कमांड करो, एक दिन आप मुझे याद करोगे कि सर ने सही कहा था, क्योंकि जब आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम में त्रुटि के क्वेश्चन मिलेंगे तो पता चलेगा, और यदि आप अच्छे से समझे हो तो नो डाउट आपको एरर का क्वेश्चन बहुत अच्छे से बनेगा। तो थोड़ा ध्यान से आप उसको समझो, ठीक है। उसको आप हल्के में मत लेना, चाहे कोई भी बोले ऐसी है, सुनने का नहीं है, ये त्रुटि बहुत इंपॉर्टेंट है। तो बात आ गई समझ में। मान लो मेरे को एरिया मेजरमेंट करना है, अभी तो हम प्रतिरोध को जोड़े तो सीधा जोड़ लिए, लेकिन एरिया निकालेंगे तो लंबाई और चौड़ाई को जोड़ेंगे थोड़ी, लंबाई चौड़ाई का गुणा करेंगे। तो जब लंबाई और चौड़ाई का गुणा करेंगे तो उसके वास्तविक मान का तो गुणा होगा, तो त्रुटियों का भाई क्या होगा, तो त्रुटियों का समायोजन, ये जो फार्मूला लिखा हूं ऐसा होगा, और ऐसा कैसे होगा इसको हम अभी हम प्रूफ करते हैं, ठीक है। चलिए, तो ये हो गया z equal to A into B, therefore ये प्योर वैल्यू है। प्योर वैल्यू के बाद अब हम देखते हैं इसका त्रुटि वाला वैल्यू। तो देयरफॉर इसका त्रुटि वाला वैल्यू मान लो z प्लस डेल z है, ये प्लस माइनस डेल z है। जनरली हम प्लस माइनस का साइन एक साथ ही से लगाते हैं, क्योंकि मैं आपको बताया कि त्रुटि पॉजिटिव भी हो सकता है और निगेटिव भी हो सकता है, ठीक है। तो ये हो जाएगा z प्लस माइनस z ये, और इक्वल a का वैल्यू क्या हो जाएगा, a plus minus del A. Plus minus del A का मतलब क्या होगा, हमने ये लंबाई मेजरमेंट करने में डेल ए का मिस्टेक कर लिया, त्रुटि कर लिया, और चौड़ाई मेजरमेंट में हमने डेल बी का कर लिया, दोनों में हमने त्रुटि कर लिया। तो ए के जगह में ये पुटअप करेंगे और इनटू यहां पर हो जाएगा b plus minus del B, ऐसा होगा। दैट इंप्लाइज, अब इसको हम सॉल्व करें आगे तो हो जाएगा z plus minus del z, z plus minus del z equal A का ए के साथ गुणा होगा तो क्या हो जाएगा ए बी। अब इसके बाद डेल ए का इसके साथ में गुणा करें तो क्या हो जाएगा plus minus del A into B. अब हम क्या करें, ए का इसके साथ में गुणा करें तो हो जाएगा plus minus A into del B, और डेल ए का डेल बी के साथ में गुणा होगा तो plus minus del A into del B. ये हमको स्टेप मिलेगा।
अब आगे बहुत ध्यान से सुनना, यहाँ पर ये जो वैल्यू है del A into del B, ये जो वैल्यू है वो क्या है, बहुत छोटी राशि है, क्योंकि डेल ए त्रुटि तो बहुत छोटी होगी। अब त्रुटि तो ऐसा होगा नहीं कि मेरे को पाँच सेंटीमीटर मापने के लिए बोला गया है और त्रुटि मैं सात सेंटीमीटर कर लूँ, तो ये त्रुटि थोड़ी हुआ, ये तो फिर अब क्या हो जाएगा <laughs> फिर मेरे को आता ही नहीं समझो। वो मिस्टेक मतलब बहुत छोटा पार्ट होता है। मिस्टेक का मतलब ऐसा नहीं होता कि भाई पाँच सेंटीमीटर मापने का दिया गया है, बोला कि इसको दस सेंटीमीटर माप के ला दिया, ऐसा थोड़ी होगा। पाँच मापने गया है तो पाँच दशमलव एक होगा, पाँच दशमलव दो होगा। त्रुटि बहुत छोटा वैल्यू होता है, तो दो छोटा वैल्यू मल्टीप्लाई होने के बाद और बहुत छोटे हो जाएंगे, तो दोनों का मल्टीप्लाई होने के बाद जब वो बहुत छोटे हो जाएंगे तो ये वाले वैल्यू को हम क्या करेंगे, नेग्लिजिबल मान लेंगे, मतलब हम नगण्य मान लेंगे। इसके बाद यहाँ पर देखो ये z जो है ए बी के बराबर है, तो ये जो z है वो ए बी के साथ में कैंसिल आउट हो जाएगा, क्योंकि z भी ए बी ही है, z ए बी के बराबर है, तो दोनों आपस में कट जाएंगे। अब यहाँ से बटेगा z del z और राइट साइड से डेल ए इंटू बी। चलो इसको नेक्स्ट स्लाइड में लिखें हम, that implies, that implies del z equal to del A into B plus minus और क्या हो जाएगा डेल बी इंटू क्या है, नेक्स्ट पार्ट क्या है भाई, ये बचेगा A into del B, A into del B है, ठीक है, ए इंटू डेल बी ये बचेगा। अब हम क्या करते हैं, दोनों साइड में, दोनों साइड में हम क्या करते हैं, जेड को डिवाइड कर देते हैं, तो del Z upon Z equal, यहाँ भी जेड डिवाइड करेंगे तो डेल ए इंटू बी और जेड का वैल्यू है ए बी, तो यहाँ पर हम ए बी लिख देंगे क्योंकि Z A B, A into B के बराबर है, तो यहाँ पर ए इंटू बी हो जाएगा और ये हो जाएगा plus minus A into A into del B upon A B, ये होगा। That implies, अब आगे यहाँ पर देखो तो ये होगा del Z upon Z, del Z upon upon Z equal to, यहाँ से बी बी के साथ में कट जाएगा तो मिलेगा डेल ए अपान ए और प्लस, यहाँ पर हमको अधिकतम त्रुटि लेना होता है तो माइनस को हम छोड़ देंगे तो प्लस ले लेंगे, और इस प्रकार से क्या हो जाएगा ये del B upon B, del B upon B, और ये हमारा फाइनल इक्वेशन हो जाएगा। इस प्रकार से देखो ये हमारा फाइनल इक्वेशन होगा, del Z upon Z equal to del A upon A into del B upon B. और यही फार्मूला हमने यहाँ पर स्टार्टिंग में आपको बताया है, ये फार्मूला में बताया है, ठीक है, कि वो del Z upon Z equal to del A upon A plus del B upon B, ये फार्मूला को हमने डिराइव किया है। तो यहाँ पर हमको फार्मूला भी डिराइव करना है, हमको पता रहना चाहिए कि ये फार्मूला आया कैसे, हमको ये पता रहना चाहिए कि फार्मूला आया कैसे, और स्कूल में कभी कोई टीचर इसको प्रूफ करने बोल दे, एग्जाम में दे दे, तो आप इसको प्रूफ भी कर सकते हो, ठीक है। चलिए तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो आप एक बार। चलिए अब हम नेक्स्ट देखें, इस पर एक क्वेश्चन देखें हम, इस पर एक बहुत बेस्ट क्वेश्चन देखें। किसी घनाभ के आयतन मापने में लंबाई में दो प्रतिशत, चौड़ाई मापने में तीन प्रतिशत तथा ऊंचाई मापने में पाँच प्रतिशत की त्रुटि होती है, तो उसके आयतन मापने में कितने प्रतिशत की त्रुटि होगी। हर कंसेप्ट के बाद मैं आपको एक क्वेश्चन करा रहा हूं ताकि आपका कंसेप्ट प्रॉपर क्लियर हो जाए, ठीक है। हर कंसेप्ट के बाद एक क्वेश्चन की प्रैक्टिस मैं आपको जरूर करा रहा हूं ताकि वो उसको आपको प्रॉपर प्रैक्टिस हो जाए। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन घनाभ, अब घनाभ का जब हम आयतन निकालेंगे तो घनाभ का आयतन क्या होता है, लंबाई गुणित चौड़ाई गुणित ऊंचाई। तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, इसका आयतन का फार्मूला। हमको उस भौतिक राशि का फार्मूला पता होना चाहिए जो हमको कैलकुलेशन करने के लिए दिया हुआ है। तो चूंकि हमको पता है, चूंकि आयतन भी बराबर लंबाई गुणित चौड़ाई और गुणित ऊंचाई, L into B into H, L into B into H, लंबाई गुणित चौड़ाई गुणित ऊंचाई उसका आयतन होता है। अब इसको हम एरर के फॉर्म में लिखें तो देयरफॉर इसको एरर के फॉर्म में क्या लिखेंगे, del V upon V, del V upon V equal, अब ये अभी मैं बोला कि गुणा में फार्मूला कैसे बनता है, योग के रूप में बनता है। तो एल को हम क्या लिख सकते हैं, एल को लिख सकते हैं डेल एल अपान एल और प्लस ये हो जाएगा डेल बी अपान बी और प्लस ये होगा डेल एच अपान एच, ये होगा। बाकी कुछ भी नहीं रखा हुआ है, कितना आसान क्वेश्चन है, सबका वैल्यू को पुट कर दो, टू परसेंट, थ्री परसेंट और फाइव परसेंट। तो इसके मापन में टू परसेंट प्लस इसके मापन में थ्री परसेंट और प्लस इसके मापन में फाइव परसेंट, और तीनों को हम ऐड कर दें तो हो गया टेन परसेंट। इस प्रकार से इसके मापन में टेन परसेंट की त्रुटि हो जाएगी। अभी मैं आप लोग को बहुत इजी फॉर्मेट वाला क्वेश्चन करा रहा हूँ, बहुत सरल प्रश्न अभी आपको करा रहा हूँ ताकि इजी क्वेश्चन से आपको कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाए। इसके बाद जब मैं आपको इसके न्यूमेरिकल्स कराऊंगा तो न्यूमेरिकल में हम थोड़ा सा और स्टैंडर्ड के क्वेश्चन की आपको प्रैक्टिस कराएंगे, ठीक है। चलिए इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप। अब है राशियों के विभाजन में त्रुटि। राशियों के विभाजन में त्रुटि मतलब जब हम उसको भाग देते हैं तो त्रुटि। तो यहाँ पर महत्वपूर्ण बात यह है कि विभाजन में भी त्रुटि का जो समायोजन होता है वो इस फार्मूला से होता है, del Z upon Z equal del A upon A plus del B upon B. इसी फार्मूला से, मतलब चाहे गुणा हो चाहे भाग हो, दोनों में फार्मूला एक जैसा अप्लाई होता है, दोनों में फार्मूला बिल्कुल एक जैसा अप्लाई होता है। तो यहाँ पर देखो कि किस प्रकार से इसको हम कैलकुलेट करते हैं, तो इसकी गणना कर लेते हैं हम यहाँ पर भी भाग वाले का।
इसकी हम गणना करेंगे तो मान लो यहाँ पर हम जो एडजस्टमेंट कर रहे हैं, z जो प्योर वैल्यू है वो a अपान बी में है। मान लो हमको कोई ऐसा, जैसे density equal to mass upon volume, हमको मालूम है कि डेंसिटी इक्वल टू होता है मास अपान वॉल्यूम। अब मान लो हमको घनत्व निकालने में त्रुटि निकालना है, तो घनत्व में त्रुटि निकालना है तो मास में त्रुटि और वॉल्यूम में त्रुटि, द्रव्यमान में त्रुटि और आयतन में त्रुटि, तो यहाँ पर तो हमको भाग करना पड़ेगा। मेरी बात आपको समझ में आ रही है ना कि जैसा फार्मूला, जैसे आयतन निकालने के लिए, क्षेत्रफल निकालने के लिए हमको गुणा करना पड़ता है, तो गुणा में त्रुटि कैसे निकालते हैं हमने सीख लिया। अब कई भौतिक राशियों में भाग करके सूत्र बनता है, जैसे घनत्व बराबर द्रव्य द्रव्यमान बटे आयतन। अब यहाँ पर मान लो हमको त्रुटि निकालना है तो भाई फिर यहाँ पर पता होना चाहिए अपने को कि भाग में कैसे त्रुटि निकालेंगे। इस तरह से आपको हर कंडीशन में त्रुटि का समायोजन को समझना है और उसी प्रकार से आपको उसके न्यूमेरिकल्स बनाने हैं। इसके न्यूमेरिकल्स बहुत इंपॉर्टेंट है। तो z equal to A upon B होगा, दैट इंप्लाइज, आगे हम इसको सॉल्व करें तो z plus minus del z, del z equal to A का वैल्यू हो जाएगा A plus minus del A, मतलब इसमें हमने डेल ए की त्रुटि कर लिया, और upon B plus minus del B, ये हो जाएगा। ठीक है, अब आगे इसको हम सॉल्व करें, that implies z plus minus del z equal, यहाँ पर देखो, यहाँ पर ध्यान देना, अब हम क्या करते हैं, अंश से ए को और हर से बी को कॉमन कर लेते हैं। तो अंश से ए को हर से बी को कॉमन करेंगे तो ऊपर क्या बचेगा यहाँ पर one plus minus del A upon A, क्योंकि किसी भी राशि को कॉमन करने पर उसका भाग दिया जाता है, तो one plus minus del A upon A होगा और नीचे में हो जाएगा one plus minus del B upon B, ये होगा। अब आगे सिंप्लीफाई करें तो z plus minus del z, z plus minus del z equal to, यहाँ पर देखो ये a अपान बी, इसका पावर ऊपर जाके माइनस हो जाएगा, द्विपद प्रमेय फिर लगा देंगे, इसका घात धन एक है, ऊपर जाके ऋण एक हो जाएगा, तो a अपान बी और ये हो जाएगा one plus minus del A upon A और ये हो जाएगा into one plus minus del B upon B और इसका होल पावर माइनस वन, तो इसका होल पावर माइनस वन हो जाएगा। दैट इंप्लाइज, आगे इसको सॉल्व किया जाए तो z plus minus del z equal A upon B और ये हो गया one plus minus del A upon A. अब क्या होगा, ये माइनस वन सामने आके मल्टीप्लाई हो जाएगा। मैंने आपको द्विपद प्रमेय में पढ़ाया है कि कभी भी इस तरह का कंडीशन हो कि पहला पद एक हो और पावर में कुछ नंबर हो, वो सामने आके गुणा हो जाता है। इसके लिए आप गणितीय अवधारणा वाला टॉपिक को पढ़ लीजिए। तो हो जाएगा वन, ये माइनस प्लस हो जाएगा, माइनस मल्टीप्लाई होने से डेल बी अपान बी। वैसे उसको हम प्लस माइनस भी रखें तो कोई फर्क नहीं पड़ना है। अब देखो दैट इंप्लाइज, अब हम आगे क्या करते हैं, दोनों इक्वेशन में हम जेड को डिवाइड कर देते हैं। दोनों इक्वेशन में जेड को डिवाइड कर दें तो जेड को डिवाइड करने से यहाँ पर हो जाएगा वन और प्लस माइनस ये हो जाएगा डेल जेड अपान जेड, और यहाँ पर जब हम जेड को डिवाइड करेंगे तो जेड ए अपान बी के बराबर है, तो ए अपान बी कट जाएगा और नेक्स्ट अपने को मिल जाएगा, ये तो कट गया, तो one plus minus del A upon A और इनटू हो जाएगा one minus plus del B upon B. इसको प्लस माइनस लिख सकते हैं, डबल साइन तो दोनों प्लस या दोनों माइनस नहीं आएगा, वो प्लस माइनस ही आएगा। क्लियर? अब आगे हम इसको सिंप्लीफाई करें तो दोनों ब्रैकेट को आपस में मल्टीप्लाई करेंगे, तो पहले वन का दोनों के साथ मल्टीप्लाई कर लें तो वही आएगा, दैट इंप्लाइज ये हो जाएगा one plus minus del Z upon Z equal, हम मल्टीप्लाई करें किसका, देखो वन का, तो इसके साथ multi one plus minus del B upon B, one plus minus del B upon B, और फिर जब हम इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो उसके साथ में del A upon A plus minus del A upon A और फिर प्लस माइनस ये हो जाएगा del A upon A into del B upon B, ऐसा होगा। दैट इंप्लाइज, अब आगे इसको सॉल्व किया जाए तो वन वन के साथ कैंसिल होगा दोनों साइड से, ये जो वन है वह इस वन के साथ <coughs> कैंसिल आउट हो जाएगा और हमको क्या मिलेगा, अब मैं डायरेक्ट लिखता हूँ यहाँ पर, ये मिलेगा डेल जेड अपान जेड, और ये नेग्लिजिबल क्वांटिटी है तो इसको हम छोड़ सकते हैं। अभी मैंने आपको बताया del A into del B multiply होकर छोटा हो जाएगा, उसमें भी ए बी का भाग होगा तब तो फिर और गया खत्म वो, तो उसको हम छोड़ सकते हैं। तो del del Z upon Z equal, ये वाले टर्म को मैं पहले लिख लेता हूँ, तो ये हो जाएगा डेल ए अपान ए, इसके बाद इसको तो plus minus del B upon B ये होगा, और ये इसका फाइनल इक्वेशन होगा जो मैं आपको स्टार्टिंग में बताया। मैं बताया था कि ये वाला फार्मूला आएगा del Z upon Z equal to del A upon A plus del B upon B. यहाँ पर जब हमको मैक्सिमम एरर निकालना होता है तो हम माइनस को हटा सकते हैं, ये मैक्सिमम एरर है। ओके, चलिए अब हम इस पर एक क्वेश्चन करते हैं। एक चालक तार के सिरों के मध्य विभवांतर मापने में पाँच प्रतिशत तथा धारा मापने में दो प्रतिशत की त्रुटि होती है, तो प्रतिरोध मापने में कितने प्रतिशत की त्रुटि होगी? अभी आप जिस क्वेश्चन की बात कर रहे थे उसी उसी तरह का क्वेश्चन मैं आपको करा देता, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये।
तो ये किस तरह से बनेगा देखो, अभी मैं इतना सिस्टमेटिक इस क्लास को ले रहा हूं कि आपको त्रुटि में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। हर कंसेप्ट के बाद उससे रिलेटेड एक क्वेश्चन मैं आपको करा रहा हूं, हर कंसेप्ट के बाद उससे रिलेटेड एक क्वेश्चन करा रहा हूं। इतना आप कर लिए तो त्रुटि में आपको 100% कमांड हो जाएगा, ठीक है। तो कैसे बनेगा, अब हमको मालूम है ओम के नियम से कि V equal to I into R होता है। That means चूंकि हमको पता है ओम के नियम से R equal to होता है क्या, V अपान I, ये हम जानते हैं ओम के नियम से। तो प्रतिरोध मापने में कितने प्रतिशत की त्रुटि होगी, तो देयरफॉर इस फार्मूला को यदि हम त्रुटि के लिए सॉल्व कर लें तो del R upon R equal V कितना हो जाएगा, डेल V अपान V और प्लस माइनस आई का कितना हो जाएगा, डेल I अपान आई। इस प्रकार से हम त्रुटि में लिखेंगे, क्योंकि अभी हमने भाग वाला फार्मूला देखा है कि भाग वाले में फार्मूला इस तरह से बनता है, ठीक है। अब कुछ नहीं करना है, आप मान को भर दो। अब क्या रखा है इसमें, that equal del V upon V, तो विभवांतर मापने में 5% का, तो ये हो जाएगा 5% और plus minus del I upon I, इसको मापने में कितने परसेंट का, 2% का। इस प्रकार से कितना हो जाएगा ये 7%, तो 7% इसका आंसर हो जाएगा। ये इतना आसान क्वेश्चन है। चलिए अगला हमारा टॉपिक है वो है घाती फलनों में त्रुटि का समायोजन। जैसे यहाँ पर लिखा है del Z upon Z equal to P into del A upon A. घाती फलनों में त्रुटियों का समायोजन का फार्मूला यह होता है। अब हम इसकी गणना करें कि यह कैसे आया, इसकी हम गणना करें ये कैसे आया, तो देखो del Z upon Z equal to P, तो यहाँ पर जो हमारा मेन फार्मूला है वह Z equal to A to the power P के फॉर्म में है, क्योंकि हमको घाती फलनों में निकालना है। कहने का मतलब हम जो मान निकालने वाले हैं वह घात के रूप में है, इस प्रकार से। तो देयरफॉर अब इसको हम आगे सॉल्व करें तो ये लिख सकते हैं Z plus minus del Z, Z plus minus del Z equal to क्या होगा, ए को लिख सकते हैं A plus minus del A, A plus minus del A का होल पावर पी, इस तरह से लिखेंगे। That implies आगे इसको सॉल्व किया जाए तो Z plus minus del Z equal, अब यहाँ से हम ए को कॉमन कर लेते हैं तो ए अपने पावर के साथ कॉमन हो जाएगा A to the power P, और अंदर ए का दोनों में डिवीजन हो जाएगा, तो हो जाएगा one plus minus del A upon A whole to the power P, ऐसा होगा। फिर यहाँ पर देखो दोनों साइड में हम क्या करते हैं, जेड को डिवाइड कर देते हैं, तो दोनों साइड में जेड को डिवाइड करेंगे तो ये वन हो जाएगा और प्लस माइनस ये होगा डेल जेड अपान जेड, और यहाँ पर जेड को डिवाइड करेंगे तो A to the power P यहाँ से कैंसिल आउट हो जाएगा और ये होगा वन प्लस माइनस ये पी सामने आके मल्टीप्लाई हो जाएगा तो P into del A upon A ऐसा होगा, ठीक है। अब यहाँ देखो अब यहाँ पर हम दोनों साइड से वन वन को कैंसिल आउट करा सकते हैं। आप समझ सकते हो कि यहाँ से ये जो वन है ये वन के साथ कैंसिल आउट होगा तो क्या मिल जाएगा अपने को नेक्स्ट स्टेप में, del Z upon Z, therefore del Z upon Z equal यहाँ पर P into P into del A upon A, और यही फार्मूला मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है, देखो उस फार्मूला को हमने डिराइव कर लिया, ये फार्मूला कैसे आया इस तरह से। तो ये क्या है, त्रुटियों का पावर के रूप में समायोजन है, ये आप लिख लो। यहाँ पर डेल का ही प्रयोग इसलिए करते हैं विक्रम कि डेल का प्रयोग करने का मतलब क्या होता है, स्मॉल पार्ट, डिफरेंशिएट पार्ट। किसी भी भौतिक राशि के छोटे पार्ट को हम डेल से रिप्रेजेंट करते हैं। डेल का मतलब होता है डिफरेंशिएट पार्ट उसका। तो अभी मैंने आपको बताया कि त्रुटि उसका, जैसे मान लो मैं 10 सेंटीमीटर को माप रहा हूं तो उसका कोई छोटा पार्ट त्रुटि के रूप में होगा, इसीलिए उसको डेल से रिप्रेजेंट करते हैं। ओके, अब देखो ये तो मैं एक पावर के बारे में बताया। अब यहाँ पर आप नोट करके रखो कि मान लो बहुत से पावर हों तो उसको किस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे मान लो कहीं पर लिखा हुआ हो z equal to P to the power A, Q to the power B और R to the power C, मान लो इस रूप में लिखा हो, ठीक है। या इसको मैं थोड़ा सा कैपिटल स्मॉल ऐसा लिख दूं, चलो ऐसा लिखूं, A to the power P, B to the power Q और C to the power R, इस फॉर्म में लिखा हो। मान लो फार्मूला इस फॉर्म में लिखा हो तो इसको त्रुटि के फॉर्म में जब हमको लिखना होगा इस फार्मूला को तो कैसे लिखेंगे, ध्यान समझना, इसी का सबसे ज़्यादा यूज होगा। तो that implies ये हो जाएगा del Z upon Z, del Z upon Z equal, यहाँ पर ए का पावर पी है वो सामने आ जाएगा तो हो जाएगा ये P into del A upon A और प्लस ये क्यू पावर सामने आ जाएगा तो हो जाएगा Q into del B upon B और प्लस यहाँ पर आर भी पावर सामने आ जाएगा और डेल सी अपॉन सी। इस प्रकार से हम इसके फार्मूला को लिख सकते हैं और यह एक बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला, बहुत इंपॉर्टेंट पैटर्न है, इसको आपको ध्यान से समझना है। ये फार्मूला आप नोट कर लेना। इस तरह से इस पेज को भी आप स्क्रीनशॉट ले लो और इस पर भी हम एक क्वेश्चन कर लेंगे तो आपकी पूरी प्रैक्टिस हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, पावर को सामने मल्टीप्लाई करके लिख लेते हैं। चलिए अब इस पर एक क्वेश्चन, ये मैं आपको एक क्वेश्चन करा दूं। देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट और कई एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। ये जो क्वेश्चन है ये कई एग्जाम में आया हुआ है और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
देखो इसका सॉल्यूशन, किसी प्रयोग में चार राशियां ए, बी तथा सी, डी क्रमशः one percent, two percent, three percent और फोर परसेंट की त्रुटि के साथ मापी जाती है। तो यहाँ पर लिखा है P equal to A cube B square upon C D में प्रतिशत त्रुटि होगी। तो सबसे पहले आप उस फार्मूला को लिखो, P equal to क्या दिया हुआ है, A का पावर थ्री, B का square upon C into D. अब इसको हम क्या करें, त्रुटि के रूप में यदि हम लिखें तो देयरफॉर ये हो जाएगा del P upon P equal, ये तीन को सामने मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री इंटू क्या हो जाएगा del A upon A plus two सामने मल्टीप्लाई हो जाएगा तो two del B upon B होगा प्लस सी का कितना हो जाएगा डेल सी अपान सी और plus del D upon D. तो सबसे पहले आपको इस रूप में फार्मूला को लिखना है जैसा मैं आपको बताया हूं। क्लियर। अब इसके मान को हम भरें तो जो क्वेश्चन में इसका वैल्यू हमको दिया हुआ है three into del A upon A, तो ए में वैल्यू वन परसेंट है तो वन हो जाएगा ये इतना percent plus two into del B upon B two percent, ये टू परसेंट हो गया, plus del C upon C का वैल्यू दिया हुआ है फोर परसेंट, ये फोर परसेंट, और डेल डी अपान डी का वैल्यू दिया हुआ है कितना, one two three four, one two इसमें थ्री है, सॉरी ये थ्री परसेंट है और लास्ट में फोर परसेंट। आगे इसको सॉल्व करो तो ये हो गया three, three percent, three percent plus four percent plus four percent, sorry three percent plus four percent, कितना हो गया देखो तो फोर प्लस थ्री चार तीन सात तीन दस और चार चौदह, fourteen, that equal fourteen percent, ये इसका आंसर होगा, फोर्टीन परसेंट इसका आंसर हो जाएगा। क्लियर। तो ये है, ये है त्रुटियों का समायोजन। तो आप समझ सकते हैं कि इस तरह से हम त्रुटियों के समायोजन को कर सकते हैं। तो ये मैंने आपको कंप्लीट आज एरर पढ़ा दिया, त्रुटि किसे कहते हैं, त्रुटि कितने प्रकार का होता है, त्रुटि को हम किस प्रकार से प्रदर्शित करते हैं, फिर त्रुटियों का समायोजन कैसे करते हैं, और सब समायोजन पर मैंने आपको एक न्यूमेरिकल्स भी करा दिया। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट <clears throat> है, त्रुटि, त्रुटि का हमारा जो क्लास है बहुत इंपॉर्टेंट है। इतना आप अच्छे से कर लेते हो तो आपको कभी ना तो स्कूल एग्जाम में ना तो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अब हम इस पर एक क्लास और करेंगे इस चैप्टर पर, वो है सार्थक अंक, सिग्निफिकेंट फिगर। सार्थक अंक पर एक क्लास और करेंगे, उसके बाद फिर हम इसके न्यूमेरिकल्स और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन करेंगे, फिर ये चैप्टर हमारा कंप्लीट हो जाएगा। ओके।
सार्थक अंक होता क्या है, यहाँ पर मैंने प्रॉपर सबका डेफिनेशन भी मेंशन कर दिया है कि कौन सा डेफिनेशन क्या है, ये मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। सार्थक अंक का मतलब होता है भौतिक राशि को यथार्थता पूर्वक व्यक्त करने के लिए। यथार्थता पूर्वक मतलब पूरे कंप्लीट उसके वैल्यू को प्योर, परफेक्ट, यथार्थ, यथार्थ मतलब बिल्कुल सही वैल्यू लाने के लिए उपयोग में लाए गए जितना अंक हम उपयोग में लाते गए लाते हैं उसके लाए गए अंकों की संख्या को हम सार्थक अंक कहते हैं। प्रॉपर डेफिनेशन वगैरह सब मैं लिख दिया हूं क्योंकि ये थ्योरेटिकल टॉपिक है, बहुत से बुक्स में अलग अलग टाइप का डेफिनेशन सार्थक अंक का दिया रहता है, लेकिन यहाँ पर आप उसको टू दी पॉइंट बिल्कुल सही लैंग्वेज में कैसे लिखोगे, इसलिए मैंने आपको बिल्कुल टू दी पॉइंट बता दिया है कि किसी भौतिक राशि को यथार्थता पूर्वक व्यक्त करने के लिए उपयोग में लाए गए अंकों की संख्या को सार्थक अंक कहते हैं। अब यहाँ पर देखो, निश्चित तथा अनिश्चित, निश्चित तथा अनिश्चित फिगर क्या होते हैं? सिग्निफिकेंट फिगर के बाद निश्चित तथा अनिश्चित। तो जब हमारे पास कोई नंबर होता है, जब कोई कैलकुलेशन हम निकालते हैं, तो कैलकुलेशन में सामान्यतः माप से प्राप्त सार्थक अंक में अंतिम एक अंक अनिश्चित, अंतिम का जो एक अंक होता है उसको हम अनिश्चित तथा शेष अंक को निश्चित कहते हैं। डेसिमल के बाद जो लास्ट नंबर होगा, लास्ट डिजिट होगा, वो अनिश्चित कहलाता है क्योंकि उसकी वैल्यू की निश्चितता नहीं होती, और उसको छोड़ के बाकी क्या कहलाते हैं, निश्चित कहलाते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर हमने एक एग्जाम्पल दिया है, उदाहरण यहाँ पर देखो 318.2 ग्राम। मान लो हमने कहीं कोई कैलकुलेशन किया, उसमें तीन सौ अट्ठारह दशमलव दो, तीन सौ अठारह दशमलव दो ग्राम हमको कोई वैल्यू मिला, तो यहाँ पर सार्थक अंक कितने हैं, चार हैं। अभी मैं आपको सार्थक अंक काउंट करना सिखाऊंगा। सार्थक अंक ज्ञात करने के जितने भी रूल्स हैं, पूरे रूल्स अभी हम यहाँ पर समझेंगे। तो 318.2 ग्राम में चार सार्थक अंक हैं, जिनमें 3, 1 व 8, यहाँ पर ये 3, 1 और 8 ये क्या कहलाएंगे, निश्चित अंक कहलाएंगे। और ये जो दो, ये जो लो दो देख रहे हो दशमलव के बाद लास्ट में, वो क्या कहलाएगा, अनिश्चित। क्योंकि हमने क्या बताया, बताया सार्थक अंक में अंतिम एक अंक, ये जो लास्ट का एक अंक होता है उसको हम अनिश्चित कहते हैं, और उसके पहले के सारे अंक को निश्चित अंक कहते हैं। ठीक है, इस प्रकार से। जैसे मान लो यहाँ पर मैं एक और एग्जाम्पल लिखूं, सपोज यहाँ पर मैं एक एग्जाम्पल लिखता हूँ, ये लिख दिया मान लो मैं two one point five three one, ये लिख दिया two one point five three one. तो यहाँ पर सिर्फ अनिश्चित अंक यही है, ये वन जो है यह अनिश्चित अंक है और बाकी सब निश्चित है।
इसको डाउटफुल फिगर कहा जाता है। अनिश्चित मतलब होता है डाउटफुल फिगर। तो ये जो लास्ट लास्ट नंबर होता है उसको डाउटफुल फिगर कहते हैं, अनिश्चित, और बाकी उसको छोड़ के सब ठीक है वो निश्चित अंक कहलाता है। तो यह है सार्थक अंक, उसका इंट्रोडक्शन। अब हम यहाँ पर पढ़ेंगे सार्थक अंक निकालने के नियम। ठीक है, इसको हम निकालने के रूल्स पढ़ते हैं। चलिए तो देखें हम आगे, गणना में दिए गए मापी राशि के सार्थक अंक प्राप्त करने के नियम। गणना में जब हमको मापी गई राशि का सार्थक अंक निकालना होता है तो हम किस तरह से निकालते हैं, ये हमको यहाँ पर पढ़ना है। तो हमको एक एक करके एक एक रूल को समझते जाना है। सभी रूल्स मैंने यहाँ पर लिख दिया है और उसके नीचे मैं आपको एक एक एग्जाम्पल देके सब समझाते जाऊंगा। तो पूरा नियम आपको ध्यान से समझना है और इसका बहुत ज़्यादा यूजफुल है, बहुत ज़्यादा यूज है ये, तो इसको आपको ध्यान से समझना है। देखिए, सबसे पहले सभी अशून्य अंक सार्थक होते हैं। जितने भी नॉन जीरो नंबर्स हैं, अशून्य का मतलब जो शून्य नहीं है, जितने भी नॉन जीरो नंबर्स हैं जो कि शून्य नहीं है उसको हम सार्थक अंक कहते हैं। जैसे मान लो, मान लो कहीं पर मैं एक एग्जांपल आपको शो करता हूं। सपोज कहीं पर लिखा हुआ है एग्जाम्पल 231.54 ऐसा लिखा है, तो यहां पर सार्थक अंकों की संख्या कितनी हो जाएगी, 1 2 3 4 5। यहां पर सार्थक अंकों की संख्या 5 हो जाएगी, क्योंकि सभी अशून्य अंक, जितने भी यहां पर अशून्य अंक आपको दिख रहे हैं वो सब के सब क्या कहलाएंगे, सार्थक अंक कहलाएंगे। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर दूसरा एग्जाम्पल लिखूं मैं, यहाँ पर मैं सेकंड नंबर का एग्जाम्पल लिखता हूँ। कहीं पर लिखा हुआ है 3500, तो 3500 में जो सार्थक अंक हैं वो सार्थक अंक क्या होंगे, सिर्फ अशून्य संख्या, मतलब ये 3 और 5, ये 3 और 5 ही यहाँ पर सार्थक अंक होंगे, मतलब यहाँ पर सार्थक अंकों की संख्या कितनी होगी, 2 होगी। तो जितने भी अशून्य मतलब शून्य को छोड़ के जितने भी नंबर्स होंगे वो सार्थक अंक कहलाते हैं। ठीक है, क्लियर यहां तक। लेकिन अब यहां देखो, इसके भी आगे कुछ रूल्स है। <clears throat> अब ये शून्य के पोजीशन पर डिपेंड करता है कि शून्य कहां पर है। तो शून्य के पोजीशन पर कैसे डिपेंड करता है, आगे का रूल क्या कहता है, सेकंड रूल, कि सभी अशून्य, सभी शून्य, सभी शून्य जो अशून्य अंकों के बीच हो सार्थक अंक होते हैं। देखो अब यहां पर थोड़ा सा रूल हमारा चेंज हो रहा है, बोलता है कि भाई अशून्य संख्या ही सार्थक अंक होता है, शून्य को सार्थक अंक में काउंट नहीं करते। लेकिन आगे कहता है कि यदि शून्य, यदि शून्य जो है वह अशून्य संख्या के बीच में आ जाए, नॉन जीरो नंबर्स के, तब वो सार्थक अंक में काउंट किया जाएगा। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर हम इसी एग्जाम्पल को देखते हैं। देखो मैं इसी एग्जाम्पल को यहाँ पर रिपीट करता हूँ। अब यदि इसको मैं लिख दिया थ्री डबल जीरो फाइव, ऐसा लिख दिया, देखो थ्री फाइव डबल जीरो है तो इसमें सार्थक अंक दो हैं, लेकिन अब यहाँ पर दो दोनों जीरो हैं, जो दो जीरो हैं वो दो अशून्य संख्या के बीच में आ गए। तो जब ऐसा हो जाता है तो इस कंडीशन में क्या हो जाता है, देखो इसमें सार्थक अंकों की संख्या ये चारों शामिल हो जाएंगे, मतलब इसमें सार्थक अंक चार हो जाएंगे। तो दो नियम क्लियर आप लोग को, ठीक है, आगे बात समझ में। अब देखो नेक्स्ट, सभी शून्य जो दशमलव के दाईं ओर तथा अशून्य के बाईं ओर हो, सभी शून्य जो दशमलव के दाईं ओर तथा अशून्य के बाईं ओर हो सार्थक अंक नहीं होते। कैसे, एग्जाम्पल से देखो। सपोज मैंने लिखा है कहीं पर फॉर एग्जाम्पल zero point zero zero three five, मान लो ऐसा लिखा है, तो क्या बोला है, सभी शून्य जो दशमलव के दाईं ओर, तो ये दोनों शून्य दशमलव के दाईं ओर है तथा अशून्य के बाईं ओर, ये अशून्य है उसके बाईं ओर हो, वो सार्थक अंक नहीं होते। मतलब यहाँ पर सार्थक अंकों की संख्या कितनी हो जाएगी, यहाँ पर सार्थक अंकों की संख्या ये सिर्फ दो, तो ये दो ही क्या होंगे यहाँ पर सार्थक अंक होंगे। मतलब दशमलव के दाईं ओर और नॉन जीरो के बाईं ओर के जो शून्य है वो सार्थक अंक में काउंट नहीं होते। नेक्स्ट रूल, नेक्स्ट रूल आप देखो, मैंने इतना डिटेल इसका आपको कंटेंट्स प्रोवाइड करा कराया है कि आप लोग को कहीं प्रॉब्लम नहीं होगा, एक बार आप समझ गए तो। सभी शून्य जो अंतिम अशून्य अंक के दाईं ओर हो सार्थक नहीं होते। सभी शून्य जो अंतिम अशून्य अंक के दाईं ओर हो सार्थक नहीं होते। दूसरी तरफ सभी शून्य जो अंतिम अशून्य अंक के दाईं ओर हो सार्थक होंगे यदि वे मापन में हो। देखो कितना महत्वपूर्ण बात है, सभी शून्य जो अंतिम अशून्य अंक के दाईं ओर हो सार्थक नहीं होते। जैसे यहाँ दो एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल से आप समझोगे, मैं एग्जाम्पल आपको सिमिलर टाइप का दे रहा हूँ ताकि आपको कंपेरेटिवली उसको समझ सको। अभी आपको मैंने बताया थ्री फाइव डबल जीरो, वही मैं पुनः लेता हूँ और फिर मैंने लिख दिया थ्री फाइव डबल जीरो मीटर, ये लिख दिया। तो यहाँ पर रूल क्या कहता है कि यहाँ पर अशून्य के दाईं ओर ये जो दो शून्य हैं ये दोनों को यहाँ पर सार्थक अंक में नहीं लिया जाएगा और यहाँ पर सार्थक अंकों की संख्या दो होगी। लेकिन यहीं पर मैं मीटर लगा दिया, इसमें मतलब यूनिट लगा दिया, ऊपर वाले डिजिट में कोई यूनिट नहीं है, सिर्फ वह एक सामान्य डिजिट है, लेकिन नीचे वाले में आप देख रहे हो उसमें मीटर लगा हुआ है। तो जब इसमें मीटर लगा दिया तो ये चारों के चारों, ये चारों के चारों सार्थक अंक में काउंट होंगे, मतलब इसमें सार्थक अंक कितने हो जाएंगे, चार हो जाएंगे। ये चौथा नियम यही कहता है। नेक्स्ट रूल, नेक्स्ट रूल देखो आप, अगला रूल क्या है, 10 के घात को सार्थक अंकों में शामिल नहीं करते। 10 के घात को सार्थक अंक में शामिल नहीं करते। यहाँ पर हमने एग्जाम्पल ही मेंशन किया है 2.5 point five into ten to the power minus twenty nine. तो ten to the power minus twenty nine को सार्थक अंक में काउंट नहीं करेंगे, केवल 2.5 बस होगा, इसलिए इसमें कितने सार्थक अंक हो जाएंगे, 2। जैसे प्रकाश का वेग, मान लो लाइट का वेग वेलोसिटी 3 into ten to the power eight होता है, ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, सार्थक अंकों की संख्या 3 हो जाएगा। तो जैसे मान लो कहीं पर लिखा है three into ten to the power eight, तो यहाँ पर सार्थक अंकों की संख्या ये होगा केवल 1, ये काउंट नहीं होगा। ओके, नीचे देखो, मात्रक बदल जाने से सार्थक अंकों की संख्या में कोई प्रभाव नहीं पड़ता, मात्रक बदलने से। ये महत्वपूर्ण रूल है, इस रूल को आप ध्यान से देखो। ये रूल क्या कहता है कि जैसे मान लो कहीं पर लिखा हुआ है पंद्रह मीटर, मान लो कहीं पर लिखा है पंद्रह मीटर, अब इसमें सार्थक अंकों की संख्या हमको कोई पूछे तो हम बोलेंगे टू, पंद्रह मीटर में सार्थक अंकों की संख्या टू है। लेकिन आगे इसको हम सॉल्व करके इसको मान लो हम सेंटीमीटर में चेंज करते हैं तो one five double zero centimetre हो गया। तो अब यहाँ पर one five double zero centimetre हो जाएगा, तब भी इसमें सार्थक अंकों की संख्या को दो ही माना जाएगा, क्योंकि एक बार जो सार्थक अंक निकल जाता है उसमें मात्रक चेंज करने पर सार्थक अंकों की संख्या में कोई प्रभाव नहीं पड़ता। ये रूल कहता है कि मात्रक बदल जाने पर सार्थक अंकों की संख्या में कोई प्रभाव नहीं पड़ता, सार्थक अंकों की संख्या में कोई प्रभाव नहीं पड़ता। इस तरह से आप क्या कर सकते हो कि कोई भी जो सिग्निफिकेंट फिगर है उसका मात्रक को यदि हम बदल दें तो सिग्निफिकेंट फिगर को नहीं बदलना होता है, ठीक है, ये इसका रूल है। तो इसका रूल्स बहुत इंपॉर्टेंट है, सभी रूल को आपको ध्यान में रखना है और आगे एक एक करके मैं सभी रूल आपको विथ एग्जाम्पल बताते जा रहा हूं। तो इसको आप नोट करो, समझो या स्क्रीनशॉट भी ले लो तो आपके, आपके पास प्रॉपर इसका नोट्स रहे। ओके, कुछ लोग का पर्सनल इशू होगा इसलिए ऐसा हो रहा है। चलिए अब हम देखते हैं संख्याओं का निकटन, राउंडिंग ऑफ करना। राउंडिंग ऑफ आप लोग को पता है, आजकल कभी भी हम क्या करते हैं, कुछ बाजार से कुछ सामान खरीदते हैं और कंप्यूटराइज्ड बिलिंग होता है या बार कोड से बिलिंग होता है, तो आपने देखा होगा कि फाइनल अमाउंट हमारा जो होता है बिल का, उसके नीचे फिर राउंडिंग ऑफ करके उसका एक अलग फिगर आता है और वही हम पे करते हैं। तो राउंडिंग ऑफ का क्या रूल होता है, राउंडिंग ऑफ करने का क्या रूल होता है, तो राउंडिंग ऑफ करने के दो रूल हैं। देखो दो कंडीशन में इसको अपने को समझना है। सबसे पहले देखो इसको एग्जांपल से मैं समझा रहा हूं, इसलिए मैं कोई कंटेंट्स नहीं लिखा इसमें। जैसे कहीं पर लिखा है छब्बीस दशमलव दो सात पाँच नौ, ऐसा लिखा है मान लो।
अब इसको हमको दशमलव के बाद, दशमलव के बाद दो अंकों तक हमको रखना है, राउंडिंग ऑफ करना है। मतलब हमको डेसिमल के बाद ओनली टू प्लेस तक इसका वैल्यू लिखना है यहाँ तक। तो इसका रूल क्या होता है, ये दो प्लेस तक अपने को रखना है, तो हम इसके बाद को डिजिट को देखते हैं, तो उसका बाद का जो डिजिट है वह पाँच या पाँच से अधिक होता है, इंक्लूडिंग फाइव ना, पाँच भी हो सकता है। तो जब वह नंबर पाँच या पाँच से अधिक होता है और पाँच या पाँच से अधिक होने के बाद, माने इस नंबर को पाँच या अधिक, पाँच या अधिक होना चाहिए, और उसके बाद का जो नंबर है ये जो कि सेवन है, वह क्या हो, विषम संख्या हो, वह विषम संख्या हो। ध्यान से सुनना, ध्यान से नियम को समझना। यदि जिस नंबर तक हमको राउंडिंग ऑफ करना है उसके बाद का नंबर पाँच या उससे अधिक हो और उसके पूर्व का जो नंबर है वह विषम हो, तो उस कंडीशन में एक वृद्धि करते हैं, तो एक की वृद्धि करते हैं। इस तरह से ये राउंडिंग ऑफ होने के बाद ये नंबर क्या हो जाएगा, दैट इक्वल 26.28 ऐसा हो जाएगा। ऐसा ये इसका पहला रूल है। समझ लो ध्यान से, नहीं तो सार्थक अंक बनाने में इतना आसान होने के बाद भी बहुत लोग बहुत परेशानी महसूस करते हैं। अब देखो इसी का दूसरा एग्जाम्पल, मान लो इसी को मैं ऐसा ले लूं, इसी नंबर को ऐसा ले लेता 26.2659 ऐसा ले लूं मान लो। यदि मैं उसी नंबर को, ये सेवन था उसके जगह मैं सिक्स ले लिया, तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि ये जो नंबर है, यह जो नंबर है सिक्स, ये कैसा है, सम संख्या, यह सम है, तो नो चेंज, तो उसमें कोई चेंज नहीं होगा, उसमें नो चेंज, उसमें कोई चेंज नहीं होगा। दैट मीन्स इस कंडीशन में इसको क्या लिखा जाएगा, दैट इक्वल 26.26 से ही लिखा जाएगा। तो दोनों में आप क्या मतलब समझे, पाँच या पाँच से अधिक हो ये नंबर तो उसके पहले का संख्या यदि विषम संख्या हो, यदि संख्या विषम संख्या हो तो उसमें एक की वृद्धि कर देते हैं। देखो सात को आठ कर दिया, और जब उसके नंबर, उसके पहले का नंबर सम संख्या हो तो कोई परिवर्तन नहीं करते। यह है राउंडिंग ऑफ करने का रूल, यह है राउंडिंग ऑफ करने का रूल। तो दोनों रूल को आप ध्यान रखना, सम और विषम के कंडीशन में हम क्या करते हैं। ओके, ये राउंडिंग ऑफ करना होता है। ट्वेल्थ का क्लास अभी होगा एट पी एम में, आठ बजे से होता है।
नेक्स्ट, अब देखो गणना में सार्थक अंक जोड़ना और घटाना। गणना में सार्थक अंक सबसे पहले जोड़ना और घटाना। गणना में हम किस प्रकार से सार्थक अंक यूज करते हैं, ये और बहुत इंपॉर्टेंट प्रोसेस है, ये आपको बहुत ध्यान से समझना है। गणना में सार्थक अंक, significant figure in calculation. Calculation में हम क्या करते हैं और उसमें भी सबसे पहले हम सोच देखते हैं जोड़ना या घटाना। ये नियम मैं एग्जाम्पल की हेल्प से आपको समझा रहा हूं, तो नियम को ध्यान से समझना। यहाँ पर कुछ डिजिट को जोड़े गए हैं, मैंने यहाँ पर डिजिट को जोड़ के आपको दिखाया है। तो यहाँ पर कुछ डिजिट को जोड़ा गया है, देखो ये चार सौ पंद्रह दशमलव दो पाँच और ये इसको जोड़ा गया है और फाइनल हमने यहाँ पर इसका रिजल्ट भी लिख दिया है, ये इसका रिजल्ट लिखा हुआ है। अब यहाँ पर हमको क्या करना है, इसका फाइनल रिजल्ट अपने को सार्थक अंक के साथ में लिखना है। इसका फाइनल रिजल्ट को इसमें सार्थक अंक बनाना है, सार्थक अंक बताना है, या तो उसको हमको कैलकुलेट करके बताना है उसके वैल्यू को। तो क्या करते हैं, ध्यान से सुनो। ये जितने डिजिट जोड़े गए हैं इसमें सबसे कम सार्थक अंक वाला नंबर कौन सा है, इसको हम सबसे पहले देखते हैं। सबसे कम सार्थक अंक वाला नंबर कौन सा है, तो निश्चित रूप से यह 8.5, यह 8.5 सबसे कम सार्थक अंक वाला नंबर है, सबसे कम सार्थक अंक। तो क्या छांटना है अपने को, इसका नियम को लिखूंगा तो एक पेज का हो जाएगा, तो नियम लिखने की जरूरत नहीं है, पूरा नियम पर ऐसे बनाने की जरूरत नहीं है, आप एक एग्जाम्पल से पूरे नियम को समझ लो। तो सबसे पहले ये देखते हैं कि सबसे कम सार्थक अंक वाला नंबर कौन है, तो 8.5 है। अब आप 8.5 में देखो, 8.5 में दशमलव के बाद कितने डिजिट हैं, तो सबसे पहले कम सार्थक अंक वाला नंबर ले लेना है, फिर देखना है कि उसमें दशमलव के बाद कितना डिजिट है, तो दशमलव के बाद एक संख्या तक है बस। तो यहाँ पर जब इसको राउंडिंग अपन लिखेंगे सार्थक अंक में, तो four six four four point दशमलव के बाद एक ही नंबर लिखना है जो कि 5 है, तो यहाँ पर हम 5 ही लिखेंगे। और ये जो बाद का नंबर है 2, वह 5 से छोटा है, तो उसमें कुछ वृद्धि करने का जरूरत नहीं है। यदि वो 5 से बड़ा होता तो ये 5 को हम 6 लिखते, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो four six four four point five होगा, ये इसका रूल है, ये इसका आंसर हो जाएगा। तो क्या रूल बताया मैं, सबसे पहले हम सबसे कम सार्थक अंक वाले नंबर को देखते हैं, फिर उस सबसे कम सार्थक अंक वाले नंबर में दशमलव के बाद जितना डिजिट तक होता है वो लेते हैं और वहां तक उसको लिख देते हैं। ठीक है, तो ये जो मैं उदाहरण दिया हूँ यह यो-, ये जोड़ने पर है, योग पर है। अब हम एक एग्जाम्पल देते हैं आपको अंतर पर। बहुत सिस्टमेटिक कलेक्शन है हमारे कंटेंट्स का, ये यदि आप ढंग से कर लेते हैं तो आपको कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। नेक्स्ट देखो, सार्थक अंकों के दृष्टिकोण से गुणनफल ज्ञात करना। ठीक है, एक गुणनफल नहीं है, सॉरी, ये अंतर, गुणा और भाग आगे है, ये अंतर है। हम्म, ये देखो, तो यहाँ पर घटाया गया है और यहाँ पर भी रूल वैसी लागू होगा। कैसा रूल लागू होगा? सबसे छोटा, तो साफ साफ दिख रहा है सबसे कम सार्थक अंक किसका है, और इसमें दशमलव के बाद दो पोजीशन तक डेसिमल लगा हुआ है। तो जब इसका वैल्यू हम लिखेंगे तो ये हो जाएगा 304.6। अब देखो 6 के बाद 8, 6 के बाद 8, 8 के बाद का नंबर 5 है या 5 से अधिक है, लेकिन 8 यहाँ पर सम संख्या है, 8 यहाँ पर सम संख्या है, तो सम संख्या के कंडीशन में कोई चेंज नहीं करते, तो 304.68 ये इसका आंसर होगा। 304.68 ये इसका आंसर हो जाएगा। क्लियर? नेक्स्ट देखो गुणा और भाग। अगला हमारा जो टॉपिक है वह है गुणा और भाग पर। गुणा और भाग पर हमको सार्थक अंक को समझना है। तो यहाँ पर देखो सबसे पहला उदाहरण हमारा सार्थक अंकों के दृष्टिकोण से गुणनफल ज्ञात कीजिए। ये गुणा बहुत आसान है, सब, सब रूल लगभग एक जैसा समझ लो। 1.05 को 0.051 से गुणा किए तो इतना आया, ये हमने गुणा करके यहाँ पर शो कर दिया है। यहाँ आप देखो ये इसका सबसे छोटा सार्थक, इसमें 1 2 3 सार्थक अंक है, ये छोटा ये है, ये कम सार्थक अंक वाला ये है। तो डेसिमल के बाद 1 2 3 प्लेस, तो इसका जो वैल्यू होगा 0.123, तो 0 5, अब यहाँ पर देखो 3, तो ये 4 हो जाएगा, ये 4 हो जाएगा क्योंकि ये विषम है और इसके बाद का नंबर 5 या 5 से बड़ा है, तो ये इसका आंसर होगा 0.054। ओके, चलिए ठीक है। नेक्स्ट देखो ये है भाग। सार्थक अंक पर हम देखते हैं किस पर भाग, तो भाग पर सार्थक अंक किस प्रकार से प्रदर्शित किया जाता है। सपोज हमको इसमें इसको भाग देना है तो भाग देने से ये आया। <coughs> यहां पर भी रूल वही देखेंगे कि सबसे कम कितने हैं, 0.41, इसमें सार्थक अंकों की संख्या कम है, इसमें सार्थक अंक की संख्या क्या है, ये कम है। तो पॉइंट के बाद 2 प्लेस तक लेना है, तो पॉइंट के बाद 2 प्लेस तक लेना है, तो 0.10, 0.10, अब ये 4 है तो 4 तो 5 से कम है, तो वृद्धि का कोई सवाल ही नहीं उठता, तो ये इसका आंसर हो जाएगा इस प्रकार से। तो ये हैं पूरे सार्थक अंक ज्ञात करने के <coughs> तरीके। इतने तरीके से हम क्या है सार्थक अंक ज्ञात कर सकते हैं। तो ये हमारा मापन का लास्ट टॉपिक कंप्लीट हो गया, इसलिए मैंने सार्थक अंक को आप लोगों को त्रुटियों के साथ में नहीं समझाया, ताकि एक दिन के क्लास में मैं बिल्कुल सेपरेट आपको सार्थक अंक समझा सकूं। ठीक है, तो कोई प्रॉब्लम किसी को?
अब हम लोग इसके न्यूमेरिकल्स करेंगे और न्यूमेरिकल्स प्रॉब्लम सॉल्व करने के बाद हम इसके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन का भी क्लास लेंगे। तो नेक्स्ट क्लास हमारा पूरे Measurement पर, मात्रक तथा मापन पर न्यूमेरिकल्स पर बेस्ड होगा। यहाँ पर तीन टॉपिक आपको बहुत स्पेशली फोकस करना है। सबसे पहले विमी सूत्र निकालना और विमी सूत्र से संबंधित क्वेश्चन, दूसरा त्रुटि और त्रुटियों से संबंधित क्वेश्चन, और तीसरा सार्थक अंक और सार्थक अंक से रिलेटेड क्वेश्चन। तो कल हम तीनों टाइप के टॉपिक पर न्यूमेरिकल्स करेंगे, मतलब नेक्स्ट क्लास हमारा न्यूमेरिकल्स पर होगा और इस न्यूमेरिकल्स के क्लास में हम सब तरह के क्वेश्चन को कवर करेंगे। और नेक्स्ट क्लास को जब हम इसके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे तो वहां पर भी हम पूरे क्वेश्चन को कवर करेंगे। अभी हमारा कंप्लीट 23-24 सेशन के लिए जो फोकस है वो हमारा आपका कॉम्पिटिटिव एग्जाम को साथ में लेके चलने का है, इसीलिए हम हर चैप्टर के एंड में स्पेशली आपको न्यूमेरिकल्स क्लास प्रोवाइड करा रहे हैं और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की भी प्रैक्टिस करा रहे हैं, क्योंकि अभी बहुत से बोर्ड में इंक्लूडिंग cbse बोर्ड, बहुत से बोर्ड में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बहुविकल्पी प्रश्न पूछे जाते हैं, तो उसकी प्रैक्टिस आपको अभी से हो जानी चाहिए। तो एक चीज़ आपको जरूर करके आना चाहिए न्यूमेरिकल्स के क्लास में और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन बहुविकल्पी प्रश्न के क्लास में एक काम आपको जरूर करके आना चाहिए और वो है पूरे चैप्टर का रिवीजन, पूरे चैप्टर का रिवीजन। एक और इंपॉर्टेंट बात, अभी हम एक चैप्टर के लिए जितने वीडियो बनाते हैं, जितना आपका लाइव क्लास हम लेते हैं, पूरे के पूरे वीडियो को हम एक सिंगल क्लास में फुल चैप्टर आपको वीडियो प्रोवाइड करा रहे हैं, ताकि आप पूरे चैप्टर को सिंगल सिटिंग में पढ़ सकें, या कभी भी आपको स्कूल वगैरह में एग्जाम देने हैं तो आपको वीडियो इधर उधर से सर्च ना करना पड़े और आपको पूरा चैप्टर एक ही पार्ट में मिल जाए। ये हम आपको प्रोवाइड कराएंगे। ये बहुत जल्दी यहाँ तक का आपको मिल जाएगा, तो आप वहाँ से भी रिवीजन कर सकते हैं। इससे आपके रिवीजन में आपको थोड़ी सुविधा मिलेगी। तो अभी हमारा पूरा कोशिश है कि हम आपको इस तरह से कंटेंट्स प्रोवाइड कराएं कि आपको सब चीज़ एक जगह प्रॉपर मिल जाए। ओके, तो यहाँ तक आप अच्छे से तैयार कर लो। सार्थक अंक हमको यहीं तक पढ़ना है। सार्थक अंक का पूरा प्रोसेस बता दिया, पूरा रूल बता दिया, और ये जितने रूल्स मैं आपको बताया ये पूरे रूल्स को आप अपने नोट्स में नोट डाउन करके रखो। इसीलिए मैंने पूरा यहाँ पर आपको पीडीएफ दे दिया। तो ये पूरा रूल्स, ये पूरे रूल्स सबका फिर मैंने आपको एग्जाम्पल एक्सप्लेन कर दिया, ये पूरे रूल्स। उसके बाद संख्याओं का निकटन राउंडिंग ऑफ कैसे करते हैं, उसके बाद देखो गणना में सार्थक अंक हम कैसे यूज़ करते हैं, ये फिर यहाँ पर गुणा भाग में जोड़ने घटाने में सबका एग्जाम्पल मैंने आपको बता दिया। ओके, तो आज का क्लास हम यहीं पर ओवर करते हैं। और okay okay thank you, thank you so much.